और ऐसी बेहतरीन वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यह वीडियो सभी एग्जाम के लिए यूजफुल है, तो वीडियो एंड तक आप लोग जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम भूगोल शब्द का प्रयोग इरेटोस्थनीज एक ग्रीक विद्वान ने किया था। यह शब्द ग्रीक भाषा के दो मूल जियो जिसका अर्थ होता है पृथ्वी, ग्राफोस जिसका अर्थ होता है वर्णन से प्राप्त किया गया है। दोनों को एक साथ रखने पर इसका अर्थ बनता है पृथ्वी का वर्णन। भूगोल के नामकरण एवं इस विषय को प्राथमिक स्तर पर व्यवस्थित रूप प्रदान करने का श्रेय यूनान के निवासियों को जाता है। हिकेटियस हिकेटियस ने अपनी पुस्तक जस पीरियोडस अर्थात पृथ्वी का वर्णन में सर्वप्रथम भौगोलिक तत्वों का क्रमबद्ध समावेश किया। अध्ययन के लिए स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल को 19वीं शताब्दी में ही मान्यता मिली। 20वीं शताब्दी के आरंभ में भूगोल मनुष्य और पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन के रूप में विकसित हुआ। इसकी दो विचारधाराएं थीं। पहला था संभववाद। इस संभववाद के अनुसार मनुष्य अपने पर्यावरण में परिवर्तन करने में समर्थ है तथा वह प्रकृति प्रदत्त अनेक संभावनाओं को अपनी इच्छा के अनुसार उपयोग कर सकता है। इस विचारधारा के समर्थक रहे हैं भूगोलवेत्ता वाइडल डी ला ब्लाश और फैब्रे रहे हैं। दूसरा है दोस्तों निश्चयवाद। इसके अनुसार मनुष्य के सारे काम पर्यावरण द्वारा निर्धारित होते हैं, अतः मनुष्य को स्वेच्छापूर्वक कुछ करने की स्वतंत्रता कम है। इस विचारधारा के प्रमुख समर्थक रहे हैं भूगोलवेत्ता रिटर और रेटजेल, जो कि नवीन निश्चयवाद के संस्थापक रहे हैं। एलेन और सैम्पुल और हैटिंगटन भी इस विचारधारा के प्रमुख समर्थक रहे हैं। चलिए दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स देख लेते हैं। भूगोल का जनक, भूगोल का जनक दोस्तों हिकेटियस को कहते हैं। वर्तमान भूगोल का जनक अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को कहते हैं। व्यवस्थित भूगोल का जनक इरेटोस्थनीज को कहते हैं। भौतिक भूगोल का जनक पोलोडोनियम को कहते हैं। भौतिक भूगोल का जनक पोलोडोनियम को कहते हैं। सांस्कृतिक भूगोल का जनक कहते हैं कार्ल ओसावर को। गणितीय भूगोल के संस्थापक थेल्स व एनेक्सिमेंडर थे। थेल्स व एनेक्सिमेंडर गणितीय भूगोल के संस्थापक थे। विश्व भूगोल का निर्माता विश्व सॉरी विश्व ग्लोब का निर्माता मार्टिन बैहम थे। विश्व मानचित्र के निर्माणकर्ता अनेक्जिमेंडर थे। भौगोलिक विश्वकोश का रचनाकार स्ट्राबो हैं। चलिए दोस्तों भूगोल की कुछ परिभाषाएं देखते हैं। भूगोल एक ऐसा स्वतंत्र विषय है जिसका उद्देश्य लोगों को विश्व, आकाशीय पिंडों, स्थल, महासागरों, जीव जंतुओं, वनस्पति, फलों तथा भूधरातल के क्षेत्रों में देखी जा जाने वाली प्रत्येक अन्य वस्तु का ज्ञान प्राप्त कराना है। यह यह परिभाषा दोस्तों है स्ट्रैबो की। स्ट्रैबो ने यह परिभाषा दिया था। दूसरी परिभाषा है भूगोल पृथ्वी की झलक को स्वर्ग में देखने वाला आभामय विज्ञान है। यह कैलेडियस और टॉलमी की परिभाषा है। तीसरा है दोस्तों भूगोल वह विज्ञान है जिसमें पृथ्वी को स्वतंत्र ग्रह के रूप में मान्यता देते हुए उसके समस्त लक्षणों, घटनाओं एवं उसके अंतः संबंध का अध्ययन किया जाता है। यह परिभाषा कार्ल रिटर की है। भूगोल में पृथ्वी के उस भाग का अध्ययन किया जाता है जो मानव के रहने का स्थान है। यह परिभाषा आर्थर होम्स की है।
चलिए दोस्तों, ब्रह्मांड से सारे महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। अस्तित्वमान द्रव्य एवं ऊर्जा के सम्मिलित रूप को ब्रह्मांड कहते हैं। दूसरे शब्दों में सूक्ष्मतम अणुओं से लेकर महाकाय आकाशगंगाओं तक के सम्मिलित स्वरूप को ब्रह्मांड कहा जाता है। ब्रह्मांड की उत्पत्ति के सम, से संबंधित प्रमुख सिद्धांत निम्न में से हैं। महाविस्फोट सिद्धांत, बिग बैंग थ्योरी, एब जॉर्ज लेमेंटर ने दिया था। सामान्य अवस्था या सतत सृष्टि सिद्धांत या फिर स्थिर अवस्था संकल्पना, स्टेडी स्टेट थ्योरी, यह दोस्तों दिया था थॉमस गोल्ड एवं हरमन बॉडी ने। दोलन सिद्धांत, pulsating universe theory, doctor Alan Sandage ने दिया था। स्फीति सिद्धांत, इन्फ्लेशनरी थ्योरी, एलन गुथ ने दिया था। ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में महाविस्फोट सिद्धांत, बिग बैंग थ्योरी, सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है। इसका प्रतिपादन बेल्जियम के खगोलज्ञ एवं पादरी एब जॉर्ज लेमेंतेयर ने किया था। बाद में रॉबर्ट वैगोनर ने इस सिद्धांत की व्याख्या की। महाविस्फोट सिद्धांत के अनुसार आरंभ में वे सभी पदार्थ जिनसे ब्रह्मांड बना है अति छोटे गोलक के रूप में एक ही स्थान पर स्थित था, जिनका आयतन अत्यधिक सूक्ष्म एवं तापमान तथा घनत्व अनंत था। अत्यधिक संकेंद्रण के कारण बिंदु का आकस्मिक विस्फोट हुआ, जिसे महाविस्फोट ब्रह्मांडीय विस्फोट कहा गया। इस अचानक विस्फोट से पदार्थों का बिखराव हुआ, जिससे सामान्य पदार्थ निर्मित हुए। इसके अलगाव के कारण काले पदार्थ बने, जिनके समूहन से अनेक ब्रह्मांडीय पिंडों का सृजन हुआ। वैज्ञानिक का विश्वास है कि महाविस्फोट बिग बैंग की घटना आज से तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले हुई थी। महाविस्फोट के लगभग दस दशमलव पाँच अरब वर्ष पश्चात यानी आज से चार दशमलव पाँच अरब वर्ष पूर्व सौर मंडल का विकास हुआ, जिसमें ग्रहों तथा उपग्रहों का निर्माण हुआ। इस प्रकार बिग बैंग परिघटना से ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई और तभी से उसमें निरंतर विस्तार जारी है। इसके साक्ष्य के रूप में आकाशगंगाओं के बीच बढ़ती दूरी का साक्ष्य दिया जाता है। नासा ने दो हज़ार एक में मैप मैप जिसका अर्थ है माइक्रोवेव एनिसोट्रॉपी प्रोब नामक अनुसंधान में इसकी पुष्टि की थी। ब्रह्मांड के निरंतर विस्तारण के साक्ष्य जुटाने में एडविन हब्बल का योगदान उल्लेखनीय है। ब्रह्मांड के निरंतर विस्तारण के साक्ष्य के रूप में अंतरिक्ष में सूक्ष्म तरंगों की उपस्थिति का पता चलना, अंतरिक्ष में रेडशिफ्ट परिघटना का अवलोकन तथा आधुनिक अध्ययनों में सुपरनोवा का अंतरिक्ष में विस्फोट होना भी ब्रह्मांड के विस्तार के साक्ष्य के रूप में माना जा रहा है। चलिए नोट देखते हैं। नोट दिया हुआ है मासा। चलिए नोट देखते हैं। नासा नासा द्वारा 30 जून 2001 को डेविड विल्किंसन के नेतृत्व में बिग बैंग की पुष्टि हेतु मैप परियोजना microwave and anisotropy probe MAP का शुभारंभ किया गया। मैप एक खोजी उपग्रह है। इससे प्राप्त चित्रों से बिग बैंग की पुष्टि होती है। 11 फरवरी 2013 को इस आधार पर नासा ने ब्रह्मांड की आयु 13.7 अरब वर्ष निर्धारित करने की घोषणा की।
डेविड विल्किंसन की सितंबर 2002 ईस्वी के निधन के पश्चात उनके सम्मान में मैप उपग्रह का नाम 11 फरवरी 2003 को W MAP Wilkinson microwave anisotropy probe रखा गया। ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने के लिए 30 मार्च 2010 को European centre for nuclear research ने जिनेवा में पृथ्वी की सतह से 50 से 175 मीटर नीचे 27.36 किलोमीटर लंबे सुरंग में लार्ज हैड्रन कोलाइजर नामक महाप्रयोग सफलतापूर्वक किया गया। इसमें प्रोटॉन बीमों का लगभग प्रकाश की गति से टकराया गया तथा हिग्स बोसॉन के निर्माण का प्रयास किया गया। माना जाता है कि गॉड पार्टिकल के नाम से जाना जाने वाला हिग्स बोसॉन में ही ब्रह्मांड के रहस्य छिपे हैं, क्योंकि यह सबसे बेसिक यूनिट माना जाता है। C E R N centre for nuclear research ने 4 जुलाई 2012 को हिग्स बोसॉन ने से मिलता जुलता सब एटॉमिक पार्टिकल की खोज करने में सफलता हासिल की और इससे ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने में मदद मिलेगी। नोट है दोस्तों, ब्रिटिश वैज्ञानिक हिग्स ने उन्नीस ईस्वी को कॉस्मोलॉजी समझने हेतु गॉड पार्टिकल परमाणविक अवधारणा को पेश किया था, जो भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्रनाथ बोस के बोसन थ्योरी पर आधारित थी। ब्रह्मांड का व्यास दस पर पावर आठ प्रकाश वर्ष है। ब्रह्मांड में अनुमानतः सौ अरब मंदाकिनी गैलेक्सीज हैं। प्रत्येक मंदाकिनी में अनुमानतः सौ अरब तारे होते हैं। मंदाकिनी, चलिए मंदाकिनी देखते हैं। तारों का ऐसा समूह जो धुंधला सा दिखाई पड़ता है तथा जो तारों तारा निर्माण प्रक्रिया की शुरुआत का गैस पुंज है, मंदाकिनी गैलेक्सी कहलाता है। हमारी पृथ्वी की अपनी एक मंदाकिनी है जिसे दुग्ध मेखला या आकाशगंगा कहते हैं। अब तक ज्ञात इस मंदाकिनी का 80 प्रतिशत भाग सर्पीला है। इस मंदाकिनी का सबसे सबसे पहले गैलीलियो ने देखा था। आकाशगंगा की सबसे नज़दीक मंदाकिनी को देवयानी एंड्रोमेडा नाम से नाम दिया गया। नवीनतम ज्ञात मंदाकिनी ड्वार्फ मंदाकिनी है। चलिए निहारिका जानते हैं, नेबुला देखते हैं क्या होता है। यह एक ब्रह्मांडीय नर्सरी है जहां तारों का जन्म होता है। निहारिका में धूल और गैसों का बादल होता है। सभी तारों का जन्म निहारिका में होता है, सिर्फ कुछ दुर्लभ अवसरों को छोड़कर जिसमें दो न्यूट्रॉन तारे एक श्याम विवर बनाते हैं। वैसे भी न्यूट्रॉन तारे और श्याम विवर मृत तारे माने जाते हैं। यहाँ पाए जाने वाले गैसों में हाइड्रोजन गैस, हीलियम गैस एवं अन्य आयनीकृत प्लाज्मा हो गैसें होती हैं। निहारिका दो अलग अलग कारणों से बनती हैं। पहला ब्रह्मांड की उत्पत्ति और दूसरा किसी विस्फोटक तारे से बने सुपरनोवा से। ब्रह्मांड के जन्म के बाद परमाणुओं का जन्म हुआ और इन परमाणुओं से धूल और गैस के बादलों का निर्माण हुआ। सुपरनोवा से जो पदार्थ उत्सर्जित होता है इससे भी निहारिका का जन्म होता है। इसके उदाहरण हैं वेल और कर्क। निहारिका की उत्पत्ति ब्रह्मांड के जन्म और सुपरनोवा के मिश्रण से भी हो सकता है। निहारिका के कुछ प्रकार हैं। पहला है उत्सर्जन निहारिकाएं। यह सबसे सुंदर और रंग बिरंगी होती हैं। ये बन रहे तारों से प्रकाशित होती हैं। उदाहरण चील एवं झील निहारिका।
परावर्तन निहारिकाएं, यह तारों से प्रकाश को परावर्तित करती हैं। ये तारे या निहा तो निहारिका के अंदर होते हैं या पास में होते हैं। उदाहरण प्लेइडेस निहारिका। श्याम निहारिकाएं, ये पी अपने पीछे से आने वाली प्रकाश को एक दीवार की तरह रोक देती हैं। यही कारण है कि हम अपनी आकाशगंगा में बहुत दूर तक नहीं देख सकते हैं। चौथा है दोस्तों ग्रही निहारिकाएं। इसका निर्माण उस वक्त होता है जब एक सामान्य तारा एक लाल दानव तारे में बदलकर अपनी बाहरी तहों पर अपनी बाहरी तहों को उत्सर्जित कर देता है। इसी वजह से इनका आकार गोल होता है। और यह नेबुला, यह हमारी आकाशगंगा के सबसे शीतल और चमकीले तारों का समूह है। तारों के बारे में विस्तृत जानकारी के लिए भौतिक का अध्ययन ब्रह्मांड देखें। चलिए दोस्तों सौर मंडल से संपूर्ण तथ्य देखते हैं। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों, क्षुद्र ग्रहों, धूमकेतुओं, उल्काओं तथा अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को सौरमंडल कहते हैं। सौरमंडल में सूर्य का प्रभुत्व है क्योंकि सौरमंडल निकाय के द्रव्य का लगभग निन्यानबे दशमलव नौ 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 द्रव्य सूर्य में निहित है। सौरमंडल के समस्त ऊर्जा का स्रोत भी सूर्य ही है। प्लेनमस सौरमंडल से बाहर बिल्कुल एक जैसे दिखने वाले जुड़वा पिंडों का एक समूह है। सूर्य सौरमंडल का प्रधान है। यह हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला के केंद्र में केंद्र से लगभग तीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक कोने में स्थित है। यह दुग्ध मेखला मंदाकिनी के केंद्र के चारों ओर 250 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से परिक्रमा कर रहा है। इसका परिक्रमण काल दुग्ध मेखला के केंद्र के चारों ओर एक बार घूमने में लगा समय 25 करोड़ 25 करोड़ वर्ष है, जिसे ब्रह्मांड वर्ष कहते हैं, कॉस्मोस ईयर भी कहते हैं। सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। इसका मध्य भाग 25 दिनों में व ध्रुवीय भाग 35 दिनों में एक घूर्णन करता है। सूर्य एक गैसीय गोला है जिसमें हाइड्रोजन इकहत्तर प्रतिशत, हीलियम छब्बीस दशमलव पाँच प्रतिशत, अन्य तत्व ढाई प्रतिशत होता है। सूर्य का केंद्रीय भाग क्रोड कहलाता है, जिसका ताप एक दशमलव पाँच गुणे दस पर पावर सात डिग्री सेल्सियस होता है तथा सूर्य का बाहरी सतह का ताप छः हजार डिग्री सेल्सियस है। हैंस बेथ हैंस बेथ ने बताया कि 10 पर पावर सात डिग्री सेल्सियस ताप पर सूर्य के केंद्र पर चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करता है, अर्थात सूर्य के केंद्र पर नाभिकीय संलयन होता है, जो सूर्य की ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य की दीप्तिमान सतह को प्रकाश मंडल कहते हैं। प्रकाश मंडल के किनारे प्रकाशमान नहीं होते क्योंकि सूर्य का वायुमंडल प्रकाश का अवशोषण कर लेता है। इसे वर्णमंडल क्रोमोस्फेयर कहते हैं। यह लाल रंग का होता है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य के दिखाई देने वाले भाग को सूर्य किरीट या फिर कोरोना कहते हैं। सूर्य यह सूर्य का बाह्यतम परत है। सूर्य किरीट एक्सरे उत्सर्जित करता है, इसे सूर्य का मुकुट कहा जाता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय सूर्य किरीट से प्रकाश की प्राप्ति होती है।
सूर्य की उम्र लगभग है पाँच बिलियन वर्ष की। ब्रह्मांड के बारे में हमारा बदलता दृष्टिकोण क्या है, चलिए जानते हैं। प्रारंभ में पृथ्वी को संपूर्ण ब्रह्मांड का केंद्र माना जाता था, जिसकी परिक्रमा सभी आकाशीय पिंड विभिन्न कक्षाओं में करते थे। इसे भूकेंद्रीय सिद्धांत कहा गया। इसका प्रतिपादन मिस्र यूनानी खगोल शास्त्री क्लाडियस टॉलमी ने 140 ईस्वी में किया था। इसके बाद पोलैंड के खगोल शास्त्री निकोलस कॉपरनिकस ने यह दर्शाया कि सूर्य ब्रह्मांड के केंद्र पर है तथा इसकी परिक्रमा इसकी तथा ये ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। अतः सूर्य विश्व का ब्रह्मांड का केंद्र बन गया। इसे सूर्य केंद्रीय सिद्धांत हीलियोसेंट्रिक थ्योरी कहा गया। सोलहवीं शताब्दी में टाइको ब्रेह के सहायक जोहानेस केपलर ने ग्रही कक्षाओं के नियमों की खोज की, परंतु इसमें भी सूर्य को ब्रह्मांड का केंद्र माना गया। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में जाकर हमारी मंदाकिनी दुग्ध मेखला की तस्वीर स्पष्ट हुई। सूर्य को इस मंदाकिनी के एक सिरे पर अवस्थित पाया गया। इस प्रकार इस इस प्रकार सूर्य को ब्रह्मांड के केंद्र पर होने का गौरव समाप्त हो गया। केपलर ने सिद्ध किया कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घवृत्ताकार है। भविष्य में भविष्य में सूर्य द्वारा ऊर्जा देते रहने का समय दस पर पावर ग्यारह वर्ष है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में आठ मिनट सोलह दशमलव छः सेकंड का समय लगता है। सौर्य सौर ज्वाला को उत्तरी ध्रुव पर ऑरोरा बोरियालिस और दक्षिणी ध्रुव पर ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। सूर्य के धब्बे चलते हुए गैसों के खोल का तापमान आसपास के तापमान से 1500 डिग्री सेल्सियस कम होता है। सूर्य के धब्बों का एक पूरा चक्र 22 वर्षों का होता है। पहले 11 वर्षों तक यह धब्बा बढ़ता है और बाद में 11 वर्षों तक यह धब्बा घटता है। जब सूर्य की जब सूर्य की सतह पर यह धब्बा दिखाई पड़ता है, उस समय पृथ्वी पर चुंबकीय झंझावात मैग्नेटिक स्टॉर्म उत्पन्न होते हैं। इससे चुंबकीय सुई की दिशा बदल जाती है एवं रेडियो, टेलीविज़न, बिजली चलित मशीनें आदि में गड़बड़ी उत्पन्न हो जाती हैं। सूर्य का व्यास तेरह लाख बानबे हज़ार किलोमीटर है, जो पृथ्वी के व्यास का लगभग एक सौ दस एक सौ दस गुना है। सूर्य हमारी पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है और पृथ्वी को सूर्य ताप का 200 अरबवां भाग मिलता है। नोट है कि मध्यरात्रि सूर्य सूर्य का अर्थ है सूर्य का ध्रुवीय वृत्त में देर तक चमकना। मध्यरात्रि का सूर्य आर्कटिक क्षेत्र में दिखाई देता है। चलिए सौर मंडल के पिंड देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय खगोल शास्त्री संघ इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन IAU की प्राग सम्मेलन 2006 के अनुसार सौरमंडल में मौजूद पिंडों को निम्नलिखित तीन श्रेणियों में बांटा गया। पहला है परंपरागत ग्रह, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, यह सब परंपरागत ग्रह हैं। बौने ग्रह हैं प्लूटो, चेरॉन, सेरस 2003 यूबी 313 हैं। लघु सौरमंडलीय पिंड हैं धूमकेतु, उपग्रह एवं अन्य छोटे खगोलीय पिंड।
चलिए ग्रह देखते हैं। ग्रह वे खगोलीय पिंड हैं जो निम्न शर्तों को पूरा करते हैं। पहला शर्त है जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। दूसरा कि उसमें पर्याप्त गुरुत्वाकर्षण बल हो जिससे वह गोल स्वरूप ग्रहण कर सके। तीसरा है उसके आसपास का क्षेत्र साफ हो, यानी उसके आसपास अन्य खगोलीय पिंडों की भीड़ भाड़ ना हो। ग्रहों की उपयुक्त परिभाषा I N U की प्राग सम्मेलन अगस्त 2006 में तय की गई। ग्रह की इस परिभाषा के आधार पर यम प्लूटो को ग्रह के श्रेणी से निकाल दिया गया। फलस्वरूप परंपरागत ग्रहों की संख्या 9 से घटकर 8 हो गई। यम को बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया। ग्रहों को दो भागों में विभाजित किया गया। पहला है पार्थिव या पार्थिव या फिर आंतरिक ग्रह, टेरेस्ट्रियल और इनर प्लेनेट। बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल को पार्थिव ग्रह कहा जाता है क्योंकि ये पृथ्वी के सदृश होते हैं। ये सूर्य और क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के बीच स्थित हैं, इसलिए इसे आंतरिक या भीतरी ग्रह भी कहते हैं। ये सूर्य से बहुत निकट हैं, ये चट्टानों से बने हुए हैं। बृहस्पति या फिर या फिर बाह्य ग्रह, जोवियन और आउटर प्लेनेट। बृहस्पति, शनि, अरुण व वरुण बृहस्पति ग्रह कहा जाता है, आउटर प्लेनेट कहते हैं। ये सूर्य से बहुत दूर हैं तथा बहुत बड़े आकार के हैं। ये गैस और तरल पदार्थों से बने होते हैं। मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र एवं शनि, इन पांच ग्रहों को नंगी आंखों से देखा जा सकता है। आकार के अनुसार ग्रहों का क्रम घटते क्रम में है। बृहस्पति है, फिर शनि है, फिर अरुण है, फिर वरुण, फिर पृथ्वी, शुक्र, मंगल एवं बुध, अर्थात सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति और सबसे छोटा ग्रह बुध है। घनत्व के अनुसार ग्रहों का क्रम बढ़ते क्रम में है। शनि है, अरुण है, बृहस्पति है, नेपच्यून है, फिर मंगल और फिर उसके बाद शुक्र है। सूर्य से दूरी के अनुसार ग्रहों का क्रम, तो ग्रहों का क्रम है सूर्य से दूरी के अनुसार बुध है, शुक्र है, पृथ्वी, फिर मंगल, बृहस्पति, शनि, फिर अरुण, यूरेनस जिसको बोलते हैं, वरुण, नेपच्यून जिसको बोलते हैं। यानी सूर्य के सबसे निकट का ग्रह बुध है और सबसे दूर का ग्रह वरुण है। द्रव्यमान के अनुसार ग्रहों का क्रम है बढ़ते क्रम में दोस्तों, बुध है, मंगल, फिर शुक्र, पृथ्वी, अरुण, वरुण, शनि एवं बृहस्पति, यानी न्यूनतम द्रव्यमान वाला ग्रह बुध है एवं अधिकतम द्रव्यमान वाला ग्रह बृहस्पति है। परिक्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम है बढ़ते क्रम में, तो बुध ग्रह है, फिर शुक्र है, पृथ्वी है, मंगल है, बृहस्पति है, शनि है, अरुण और फिर वरुण ग्रह है। परिभ्रमण काल के अनुसार ग्रहों का क्रम है बढ़ते क्रम में बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, मंगल, बुध एवं शुक्र है। अपने अक्ष पर झुकाव के आधार पर ग्रहों का क्रम है दोस्तों बढ़ते क्रम में शुक्र, बृहस्पति, बुध, पृथ्वी, मंगल, शनि, वरुण और फिर वरुण है, वरुण और फिर अरुण है। शुक्र एवं अरुण को छोड़कर अन्य सभी ग्रहों का घूर्णन एवं परिक्रमण की दिशा एक ही है। शुक्र एवं अरुण के घूर्णन की दिशा पूर्व से पश्चिम क्लॉकवाइज है, जबकि अन्य सभी ग्रहों के घूर्णन की दिशा पश्चिम से पूर्व एंटी क्लॉकवाइज है।
चलिए पहला ग्रह देखते हैं, मरकरी, बुध ग्रह देखते हैं। यह सूर्य का सबसे नज़दीक ग्रह है जो सूर्य से निकलने के दो घंटे पहले दिखाई पड़ता है। यह सबसे छोटा व सबसे हल्का ग्रह है। इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। इसका सबसे विशिष्ट गुण है कि इसमें चुंबकीय क्षेत्र का होना। यह सूर्य की परिक्रमा सबसे कम समय में पूरी करता है, अर्थात यह सौर मंडल का सर्वाधिक कक्षीय गति वाला ग्रह है। यहाँ दिन अति गर्म व रातें बर्फीली होती हैं। इसका तापांतर सभी ग्रहों में सबसे अधिक 600 डिग्री सेल्सियस है। इसका तापमान रात में माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस व दिन में चार सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस हो जाता है। शुक्र ग्रह देखते हैं। यह पृथ्वी का निकटतम सबसे चमकीला एवं सबसे गर्म ग्रह है। इसे सांझ का तारा, भोर का तारा भी कहा जाता है, क्योंकि यह शाम में पश्चिम दिशा में तथा सुबह में पूरब की दिशा में आकाश में दिखाई पड़ता है। यह अन्य ग्रहों के विपरीत दक्षिणावर्त क्लॉकवाइज चक्रण करता है। इसे पृथ्वी का भागनी ग्रह कहते हैं। यह घनत्व, आकार एवं व्यास में पृथ्वी के समान है। यह पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह है। इसके पास कोई उपग्रह नहीं है। चलिए बृहस्पति ग्रह ग्रह देखते हैं। यह सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। इसे अपनी धुरी पर चक्कर लगाने में दस घंटे सबसे कम और सूर्य की परिक्रमा करने में बारह वर्ष लगते हैं। बृहस्पति का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान का लगभग एक सौ एक, एक हज़ार एकवां भाग है। इसके उपग्रह ज्ञामी ज्ञानीमीड पीले रंग का है, सभी उपग्रहों में सबसे बड़ा है। चलिए मंगल ग्रह मार्स देखते हैं। इसे लाल ग्रह कहते हैं। इसका रंग लाल आयरन ऑक्साइड के कारण है। यहाँ पृथ्वी के समान दो ध्रुव हैं तथा इसकी कक्षा तली 25 डिग्री के कोण पर झुका हुआ है, जिसके कारण यहाँ पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन होता है। इसके दिन का मान एवं अक्ष का झुकाव पृथ्वी के समान है। यह अपनी धुरी पर 24 घंटे में एक बार पूरा कर चक्कर लगाता है। इसके दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। सूर्य की परिक्रमा करने में इसे छः सौ सत्तासी दिन लगते हैं। शनि सैटर्न ग्रह चलिए देखते हैं। यह आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसकी विशेषता है इसके तल के चारों ओर वलय का होना, मोटी प्रकाश वाली कुंडली का होना। वलय की संख्या सात है। यह आकाश में पीले तारे के समान दिखाई पड़ता है। इसका घनत्व तो सभी ग्रहों एवं जल में से भी कम है, यानी इसे जल में रखने पर तैरने लगेगा। शनि का सबसे बड़ा उपग्रह टाइटन है, जो सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। यह आकार में बुध के बराबर है। टाइटन की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में डेनमार्क के खगोल शास्त्री क्रिश्चियन हाइजोन ने की थी। यह एकमात्र ऐसा उपग्रह है जिसका पृथ्वी जैसा स्वयं का सघन वायुमंडल है। फोबे फोबे नामक शनि का उपग्रह इसकी कक्षा में घूमने की विपरीत दिशा में परिक्रमा करता है। अरुण ग्रह, चलिए अरुण ग्रह देखते हैं, यूरेनस। यह आकार में तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसका तापमान लगभग 215 डिग्री सेल्सियस है। इसकी खोज सत्रह सौ इक्यासी में विलियम हर्शेल द्वारा की गई थी।
इसके चारों ओर नौ वलयों में पांच वलय का नाम अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा एवं इस्पिलॉन है, सॉरी इप्सिलॉन है। यह अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है, जबकि अन्य ग्रह पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं। यहाँ सूर्योदय पश्चिम की ओर और सूर्यास्त पूर्व की ओर होता है। इसके सभी उपग्रह भी पृथ्वी की विपरीत दिशा में परिभ्रमण करते हैं। यह अपनी धुरी पर सूर्य की ओर इतना झुका हुआ है कि लेटा हुआ सा दिखलाई पड़ता है, इसलिए इसे लेटा हुआ ग्रह कहा जाता है। इसका सबसे बड़ा उपग्रह टाइटेनिया है। चलिए वरुण नेपच्यून ग्रह से देखते हैं कुछ। चलिए नेपच्यून ग्रह देखते हैं। इसकी खोज 1846 में जर्मन खगोलज्ञ जहान गाले ने की है। नई खगोलीय व्यवस्था में यह सूर्य से सबसे दूर स्थित है। इसके चारों ओर अति शीतल मीथेन का बादल छाया हुआ है। इसके उपग्रहों में ट्राइटन प्रमुख है। चलिए दोस्तों पृथ्वी अर्थ देखते हैं। पृथ्वी आकार में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। पृथ्वी का अक्ष उसके कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है। दूसरे शब्दों में पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी की कक्ष तल से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है। यह सौरमंडल का एकमात्र ग्रह है जिस पर जीवन है। इसका एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। इसका विषुवतीय व्यास बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर है और ध्रुवीय व्यास बारह हज़ार सात सौ तेरह दशमलव छः किलोमीटर है। दोनों व्यासों का अंतर तिरालीस किलोमीटर का है। पृथ्वी का औसत व्यास बारह हज़ार सात सौ बयालीस किलोमीटर। इसकी गणना सर्वप्रथम इरेटोस्थनीज ने की थी। सूर्य से पृथ्वी की दूरी एक सौ उनचास दशमलव छः मिलियन किलोमीटर है। यह अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व 1610 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 23 घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड में पूरा चक्कर लगाती है। पृथ्वी की इस गति को घूर्णन या फिर दैनिक गति कहते हैं। इस गति से दिन रात होते हैं। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड, लगभग तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे का समय लगता है। इस समय अवधि के दौरान पृथ्वी सॉरी परिक्रमा पूरी करने में पृथ्वी का माध्य वेग लगभग 30 किलोमीटर पर सेकंड होता है। सूर्य के चतुर्दिक पृथ्वी के इस परिक्रमा को पृथ्वी की वार्षिक गति अथवा परिक्रमण कहते हैं। पृथ्वी को किसी पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगे समय को सौर वर्ष कहा जाता है। प्रत्येक सौर वर्ष कैलेंडर वर्ष से लगभग छः घंटा बढ़ जाता है, जिसे हर चौथे वर्ष में लीप वर्ष बनाकर समायोजित किया जाता है। लीप वर्ष तीन सौ छियासठ दिन का होता है, जिसके कारण फरवरी माह में अट्ठाईस के स्थान पर उनतीस दिन होते हैं। पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन इसकी अक्ष पर झुके होने के कारण व सूर्य के सापेक्ष इसकी स्थिति में परिवर्तन यानी वार्षिक गति के कारण होती है। वार्षिक गति के कारण ही पृथ्वी पर दिन व रात छोटा बड़ा होता है।
आकार एवं बनावट की दृष्टि से पृथ्वी शुक्र के समान है। जल की उपस्थिति के कारण इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे निकट तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, जो आ, अल्फा सेंचुरी समूह का एक तारा है। यह पृथ्वी के यह पृथ्वी से चार दशमलव दो दो प्रकाश वर्ष दूर है। नोट दिया है दोस्तों, 24 अगस्त 2006 को अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञानी संघ आई ए यू आई ए यू की प्राग चेक गणराज्य बैठक में खगोल विज्ञानियों ने प्लूटो का ग्रह होने का दर्जा खत्म कर दिया, क्योंकि इसके कक्षा वृत्ताकार नहीं है और यह वरुण ग्रह की कक्षा से होकर गुजरती है। और नई खगोलीय व्यवस्था में प्लूटो को बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया। यह सूर्य का भी निकटतम तारा है। साइरस या फिर डॉग स्टार पृथ्वी से नौ प्रकाश वर्ष दूर स्थित है एवं सूर्य से दोगुने द्रव्यमान वाला तारा है। यह रात्रि में दिखाई पड़ने वाला सर्वाधिक चमकीला तारा है। चंद्रमा, चलिए मून से देखते हैं दोस्तों। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान सोलेनोलॉजी कहलाता है। चंद्रमा पर धूल से धूल के मैदान को शांति महासागर कहते हैं। यह चंद्रमा का पिछला भाग है जो अंधकारमय होता है।
चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर स्थित लीबनिट्ज़ पर्वत पैंतीस हजार फीट दस हजार छः सौ अड़सठ मीटर चंद्रमा का उच्चतम पर्वत है। चंद्रमा को जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग 27 दिन 8 घंटे में पूरी करता है और इतने ही समय में अपने अक्ष पर एक घूर्णन करता है। यही कारण है कि चंद्रमा का सदैव एक ही भाग दिखाई पड़ता है। पृथ्वी से चंद्रमा का सत्तावन प्रतिशत भाग देखा देख सकते हैं या फिर देखा जा सकता है। चंद्रमा का अक्ष तल पर पृथ्वी के अक्ष के साथ अट्ठावन दशमलव चार आठ डिग्री का अक्ष कोण बनाता है। चंद्रमा पृथ्वी के अक्ष के लगभग समानांतर है। इसका परिक्रमण पथ भी दीर्घवृत्ताकार है। चंद्रमा का व्यास 3480 किलोमीटर तथा द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का लगभग एक बटा इक्यासी है। नोट दिया है, चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच की औसतन दूरी तीन लाख चौरासी हजार तीन सौ पैंसठ किलोमीटर है। सूर्य के संदर्भ में चंद्रमा की परिक्रमा की अवधि उनतीस दशमलव पाँच तीन दिन उनतीस दिन बारह घंटे चौवालीस मिनट और दो दशमलव आठ सेकंड होती है। इस समय को एक चंद्रमा या साइनोडिक साइनोडिक मास कहते हैं। नक्षत्र समय के दृष्टिकोण से चंद्रमा लगभग साढ़े सत्ताईस दिन में पुनः उसी स्थिति में होता है। साढ़े सत्ताईस दिन, सत्ताईस दिन सात घंटे तिरालीस मिनट और ग्यारह दशमलव छः सेकंड की यह अवधि एक नक्षत्र मास कहलाती है। ज्वार उठने के लिए अपेक्षित सौर एवं चंद्रमा की शक्तियों का अनुपात ग्यारह दशमलव ग्यारह अनुपात पाँच है।
अपोलो के अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा लाए गए चट्टानों से पता चला कि चंद्रमा भी उतना ही पुराना है जितना पृथ्वी, चार सौ साठ, चार सौ साठ करोड़ वर्ष पुराना। इन्हीं चट्टानों में टाइटेनियम अधिक पाया जाता है। सुपरमून, जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे निकट होता है तो उस स्थिति को सुपरमून कहते हैं। इसे पेरिजी फुल मून भी कहते हैं। इसमें चांद चौदह प्रतिशत ज़्यादा बड़ा तथा तीस प्रतिशत अधिक चमकीला दिखाई पड़ता है। ब्लू मून, एक कैलेंडर माह में दो पूर्णिमाएं हों तो दूसरी पूर्णिमा का चांद ब्लू मून कहलाता है। इसका मुख्य कारण दो पूर्णिमाओं के बीच अंतराल इकतीस दिनों से कम होना है। ऐसा दो तीन साल पर होता है। अगस्त दो हज़ार बारह में दो पूर्णिमा दो व इकतीस अगस्त देखे गए। इनमें से इकतीस अगस्त के पूर्णिमा को ब्लू मून कहा गया। जब किसी वर्ष विशेष में दो या दो से अधिक माह ब्लू मून देख ब्लू मून के होते हैं तो मून ईयर कहा जाता है। वर्ष दो हज़ार अठारह को ब्लू ब्लू मून ईयर कहा गया था। वर्ष दो हज़ार अठारह में पहला ब्लू मून इकतीस जनवरी, दूसरा ब्लू मून इकतीस मार्च को हुआ था। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी चंद्रमा पर वह स्थान है जहां अमेरिका का अंतरिक्ष यान अपोलो ग्यारह उतरा था। बौने ग्रह चलिए देखते हैं। यम प्लूटो आई ए यू ने इसका नया नाम एक लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ चालीस रखा है। क्लाड टाम्बो ने उन्नीस सौ तीस में इसकी खोज की। अगस्त दो हज़ार छः में अगस्त दो हज़ार छः ईस्वी की आई ए यू की प्राग सम्मेलन में ग्रह कहलाने के मापदंड पर खरे नहीं उतरने के कारण यम को ग्रह की श्रेणी से अलग कर बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया। यम को ग्रह की श्रेणी से निकालने जा निकाले जाने का कारण आकार में चंद्रमा से छोटा होना, इसकी कक्षा का वृत्ताकार नहीं होना, वरुण की कक्षा को काटना। सेरस, इसकी खोज इटली के खगोलिक शास्त्री पियाजी पियाजी ने किया था। आई ए यू की नई परिभाषा के अनुसार इस बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया। इसे संख्या एक से जाना जाएगा। इसका व्यास बुध के व्यास का एक बटा पाँच भाग है। अन्य बौने ग्रह चेरॉन और दो हज़ार तीन यू बी तीन सौ तेरह ईरिस है। लघु सौरमंडलीय पिंड क्षुद्र ग्रह मंगल एवं बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच कुछ छोटे छोटे आकाशीय पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, उसे क्षुद्र ग्रह कहते हैं। खगोल शास्त्रियों के अनुसार ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप टूटे टुकड़ों से क्षुद्र ग्रह का निर्माण हुआ है। क्षुद्र ग्रह जब पृथ्वी से टकराया है तो पृथ्वी के पृष्ठ पर विशाल गर्त लोनार झील महाराष्ट्र बनता है। फोर वेस्टा एकमात्र क्षुद्र ग्रह है जिसे नंगी आंखों से देखा जा सकता है। धूमकेतु कॉमेट सौरमंडल के छोर पर बहुत ही छोटे छोटे अरबों पिंड विद्यमान हैं जो धूमकेतु या पुच्छल तारे कहलाते हैं। यह गैस एवं धूल का संग्रह है जो आकाश में लंबी चमकदार पूंछ सहित प्रकाश के चमकीले गोले के रूप में दिखाई देते हैं। धूमकेतु केवल तभी दिखाई पड़ता है जब वह सूर्य की ओर अग्रसर होता है, क्योंकि सूर्य किरणें इसकी गैस को चमकीला बना देती हैं। धूमकेतु की पूंछ हमेशा सूर्य से दूर होती होता दिखाई देता है।
हैले हैले नामक धूमकेतु का परिक्रमण काल छिहत्तर वर्ष है। यह अंतिम बार उन्नीस सौ छियासी में दिखाई दिया था। अगली बार यह दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। धूमकेतु हमेशा के लिए टिकाऊ नहीं होते, फिर भी प्रत्येक धूमकेतु को लौटने का समय निश्चित होता है। उल्का मेटियोर्स उल्काएं प्रकाश की चमकीली धारी के रूप में देखते हैं जो आकाश में क्षण भर के लिए चम दमकती हैं और लुप्त हो जाती हैं। उल्काएं क्षुद्र ग्रहों के टुकड़े व धूमकेतुओं द्वारा पीछे छोड़े गए धूल के कण होते हैं। चलिए दोस्तों, पृथ्वी और उसका सौरिक्य संबंध देखते हैं। प्रकाश चक्र, सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन, वैसी काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी के प्रकाशित और अप्रकाशित भाग को बांटती है। पृथ्वी की गतियाँ, पृथ्वी की दो गतियाँ हैं। पहली है घूर्णन या फिर दैनिक गति। पृथ्वी सदैव अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व घूमती रहती है, जिसे पृथ्वी का घूर्णन या परिभ्रमण कहते हैं। इसके कारण दिन व रात होते हैं, अतः इस गति को दैनिक गति भी कहते हैं। परिक्रमण, रिवोल्यूशन या फिर वार्षिक गति। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमने के साथ साथ सूर्य के चारों ओर एक दीर्घवृत्तीय मार्ग पर परिक्रमा करती है, जिसे परिक्रमण या फिर वार्षिक गति कहते हैं। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरा करने में तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे का समय लगता है। नक्षत्र दिवस, एक मध्याह्न रेखा के ऊपर किसी निश्चित नक्षत्र के उत्तरोत्तर दो बार गुजरने के बीच की अवधि को नक्षत्र दिवस कहते हैं। यह तेईस घंटे छप्पन मिनट की अवधि का होता है। सौर दिवस, सोलर डे, जब सूर्य को गतिहीन मानकर पृथ्वी द्वारा उसके परिक्रमण की गणना दिवसों के रूप में की जाती है तब सौर दिवस ज्ञात होता है। इसकी अवधि पूरे चौबीस घंटे होती है। नोट दिया है, अपने परिक्रमा पथ पर पृथ्वी सूर्य के चारों ओर उनतीस दशमलव आठ किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से चक्कर लगाती है। उपसौर, पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा दीर्घवृत्तीय कक्षा में करती है, जिसके एक को फो, कोकस पर सूर्य होता है, जिस जिसके एक फोकस पर सूर्य होता है। जब पृथ्वी सूर्य के अत्यधिक पास होती है तो उसे उपसौर कहते हैं। ऐसी स्थिति तीन जनवरी को होती है, यानी तीन जनवरी को पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है। ऐसी स्थिति में पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर की होती है। अपसौर, अपसौर दोस्तों पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो उसे अपसौर कहते हैं। ऐसी स्थिति चार जुलाई को होती है। ऐसी स्थिति में पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर की होती है। एपसाइड रेखा, अपसौर, उपसौरिक और अपसौरिक को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा सूर्य के केंद्र से गुजरती है, इसे एपसाइड रेखा कहते हैं। एक, एक डिग्री बराबर दोस्तों होता है साठ मिनट और एक मिनट बराबर साठ सेकेंड होता है। अक्षांश, विषुवत वृत्त से उत्तर या दक्षिण दिशा में स्थित किसी स्थान की कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं। यह कोण पृथ्वी के केंद्र पर बनता है। इसे विषुवत वृत्त से दोनों ओर अंशों में मापा जाता है। विषुवत वृत्त जीरो जीरो डिग्री के अक्षांश को प्रदर्शित करता है। विषुवत वृत्त की उत्तरी एवं दक्षिणी दिशा में एक डिग्री के अंतराल से खींचे जाने पर नब्बे नब्बे अक्षांश वृत्त होते हैं, यानी किसी भी स्थान का अक्षांश नब्बे डिग्री से अधिक नहीं हो सकता। विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। अक्षांश समानांतर काल्पनिक रेखाओं का एक ऐसा समूह जो पृथ्वी के चारों ओर पूर्व से पश्चिम दिशा में विषुवत रेखा के समानांतर खींचा जाता है, अक्षांश रेखा कहलाता है। अथवा भूमध्य रेखा से एक समान कोणीय दूरी वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को अक्षांश रेखा कहते हैं। भूमध्य रेखा जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है, अतः इस पर स्थित सभी स्थानों का अक्षांश जीरो डिग्री होगा। भूमध्य रेखा के उत्तर में स्थित अक्षांशों अक्षांश रेखाओं को उत्तरी अक्षांश रेखाएं तथा इसके दक्षिण में स्थित अक्षांश रेखाओं को दक्षिण अक्षांश रेखाएं कहते हैं। दो अक्षांश रेखाओं के मध्य की दूरी 111 किलोमीटर की होती है। यदि अक्षांश समानांतरों को एक डिग्री के अंतराल पर खींचते हैं तो उत्तरी एवं दक्षिणी दोनों गोलार्ध में नवासी अक्षांश समानांतर होंगे। इस प्रकार विषुवत वृत्त को लेकर अक्षांश समानांतरों की कुल संख्या एक सौ उन्यासी होगी। भूमध्य रेखा के उत्तर साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को कर्क रेखा और दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री अक्षांश को मकर रेखा कहते हैं। भूमध्य रेखा के उत्तर में साढ़े छाछठ डिग्री अक्षांश को आर्कटिक वृत्त और दक्षिण में साढ़े छाछठ डिग्री अक्षांश को अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं। कर्क रेखा निम्न देशों से होकर गुजरती है: ताइवान, चीन, म्यांमार, बांग्लादेश, भारत, ओमान, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, मिस्र, Libya, Niger, Algeria, Mali, Mauritania, Sahara और बहामास एवं मैक्सिको से कर्क रेखा गुजरती है। मकर रेखा निम्न देशों से होकर गुजरती है तो Chile, Argentina, Paraguay, Brazil, Namibia, Botswana, दक्षिण अफ्रीका, मोजाम्बिक, मेडागास्कर, ऑस्ट्रेलिया से मकर रेखा गुजरती है। विषुवत रेखा निम्न देशों से होकर गुजरती है तो विषुवत रेखा गुजरती है Ecuador, Colombia, Brazil, Gabon, Congo गणराज्य, लोकतांत्रिक कांगो गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया, मालदीव, इंडोनेशिया तथा किरीबाती से होकर गुजरती है विषुवत रेखा। देशांतर देशांतर लॉन्गिट्यूड ग्रीनविच रेखा से किसी स्थान की कोणात्मक दूरी को उस स्थान का देशांतर कहते हैं अथवा उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को देशांतर रेखा कहते हैं। देशांतर रेखाओं की लंबाई बराबर होती है। ये रेखाएं समानांतर नहीं होती हैं। ये रेखाएं उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव पर एक बिंदु पर मिल जाती हैं।
ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर बढ़ने पर देशांतरों के बीच की दूरी बढ़ती जाती है तथा विषुवत रेखा पर इसके बीच की दूरी अधिकतम 111.32 किलोमीटर होती है। देशांतर रेखाओं को एक समान होने के कारण इसकी गणना में कठिनाई थी, इसीलिए सभी देशों ने सर्वसम्मति से यह निश्चित किया कि ग्रीनविच वेधशाला से गुजरने वाली देशांतर रेखा से गणना शुरू की जानी चाहिए। अतः इसे हम प्रधान मध्याह्न रेखा कहते हैं। इस देशांतर का मान जीरो डिग्री है। इससे हम 180 डिग्री पूर्व तथा 180 डिग्री पश्चिम देशांतर की गणना करते हैं। प्रधान मध्याह्न रेखा की बाईं ओर की रेखाएं पश्चिमी देशांतर और दाहिनी ओर की रेखाएं पूर्वी देशांतर कहलाती हैं। ये क्रमशः पश्चिमी गोलार्ध एवं पूर्वी गोलार्ध कहलाते हैं। 180 डिग्री पूर्व तथा 180 डिग्री पश्चिम देशांतर की एक ही रेखा है। गोलाकार होने के कारण पृथ्वी 24 घंटे 24 घंटे में 360 डिग्री घूम जाती है। अतः एक डिग्री देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को चार मिनट का समय लगता है। देशांतर के आधार पर ही किसी स्थान का समय ज्ञात किया जाता है। दो देशांतरों रेखाओं के बीच की दूरी गोरे नाम से जानी जाती है। शून्य अक्ष अंश अक्षांश एवं शून्य अंश देशांतर अटलांटिक महासागर में काटती है। मानचित्र एवं ग्लोब पर पाई जाने वाली प्रतिच्छेद रेखाओं को भौगोलिक रेखा जाल कहते हैं। संक्रांति सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन का दक्षिणायन के सीमा को संक्रांति कहते हैं। कर्क संक्रांति 21 जून को सूर्य रेखा सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है, इसे कर्क संक्रांति कहते हैं। इस दिन उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। नोट, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य 21 जून को दिखाई पड़ता है। मकर संक्रांति 22 दिसंबर को सूर्य मकर रेखा पर लंबवत होता है, इसे मकर संक्रांति कहते हैं। इस दिन दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। विषुव यह पृथ्वी का वह स्थिति है जब सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत पड़ती हैं और सर्वत्र दिन एवं रात बराबर होते हैं। तेईस सितंबर एवं 21 मार्च को संपूर्ण पृथ्वी पर दिन व रात बराबर होते हैं। इसे क्रमशः शरद विषुव, ऑटमनल इक्विनॉक्स एवं वसंत विषुव वर्नल इक्विनॉक्स कहते हैं। 21 मार्च से 23 सितंबर की अवधि में उत्तरी गोलार्ध सूर्य का प्रकाश 12 घंटे या अधिक समय तक प्राप्त करता है। अतः यहाँ दिन बड़े व रातें छोटी होती हैं। जैसे जैसे उत्तरी ध्रुव की ओर बढ़ते जाते हैं दिन की अवधि भी बढ़ती जाती है। उत्तरी ध्रुव पर तो दिन की अवधि छः महीने की होती है। तेईस सितंबर से इक्कीस मार्च तक सूर्य का प्रकाश दक्षिणी गोलार्ध में बारह घंटे या अधिक समय तक प्राप्त होता है। जैसे जैसे ध्रुव की ओर बढ़ते हैं दिन की अवधि भी बढ़ती है। दक्षिणी ध्रुव पर इसी कारण छः महीने तक दिन रहता है। इस प्रकार उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव दोनों पर ही छः महीने तक दिन व छः महीने तक रात्रि हो रहती है। पृथ्वी को अपने अक्ष पर झुकी होने के कारण दिन एवं रात छोटा बड़ा होता है।
सूर्य ग्रहण सोलर एक्लिप्स, जब कभी दिन के समय सूर्य एवं पृथ्वी के बीच में चंद्रमा के आ जाने से सूर्य की चमकती सतह चंद्रमा के कारण दिखाई नहीं पड़ने लगती है तो इस स्थिति को सूर्य ग्रहण करते हैं कहते हैं। जब सूर्य का एक भाग छिप जाता है तो उसे आंशिक सूर्य ग्रहण, जब पूर, पूरा सूर्य कुछ क्षणों के लिए छिप जाता है तो उसे पूर्ण सूर्य ग्रहण करते हैं। पूर्ण सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या न्यू मून को ही होता है। चंद्र ग्रहण, जब जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो सूर्य की पूरी रोशनी चंद्रमा पर नहीं पड़ती, इसे चंद्र ग्रहण करते हैं। चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा की रात्रि में ही होता है। प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं होता है क्योंकि चंद्रमा और पृथ्वी के कक्षा पथ में पाँच डिग्री का अंतर होता है, जिसके कारण चंद्रमा कभी पृथ्वी के ऊपर से या नीचे से गुजर जाता है। एक वर्ष में अधिकतम तीन बार पृथ्वी के उपछाया के क्षेत्र से चंद्रमा गुजरता है, तभी चंद्र ग्रहण लगता है। सूर्य ग्रहण के समान चंद्र ग्रहण भी आंशिक अथवा पूर्ण हो सकता है। समय का निर्धारण, एक देशांतर का अंतर होने पर समय में चार मिनट का अंतर होता है। चूँकि पृथ्वी से पूरब की ओर घूमती है, फलतः ग्रीनविच से पूरब की ओर बढ़ने पर प्रत्येक देशांतर पर समय चार मिनट बढ़ता जाता है और पश्चिम जाने पर प्रत्येक देशांतर पर समय चार मिनट घटता जाता है। वॉशिंगटन डीसी में 22 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी को हुई एक अंतर्राष्ट्रीय गोष्ठी में लंदन के पूर्व ग्रीनविच नामक स्थान पर स्थित रॉयल वेधशाला से गुजरने वाली देशांतर रेखा को प्रधान मध्याह्न रेखा माना गया है और इसे ग्रीनविच मध्याह्न का नाम दिया गया। इस समय ग्रीनविच मध्याह्न को शून्य मानकर बाकी देशांतरों की गणना की जाती है। समय का निर्धारण इसी को आधार मानकर किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है क्योंकि इस रेखा के दोनों ओर तिथियों में एक दिन का अंतर होता है। ग्रीनविच देशांतर 180 डिग्री के देशांतर के बीच 24 घंटे का अंतर होता है। जीरो से 180 डिग्री पूर्व की ओर जाने पर 12 घंटे की अवधि लगती है और यह ग्रीनविच समय से 12 घंटे आगे होता है। इसी प्रकार जीरो डिग्री से 180 डिग्री पश्चिम की ओर जाने पर ग्रीनविच समय 12 घंटे पीछे का समय मिलता है। यही कारण है कि 180 डिग्री पूर्व एवं पश्चिम देशांतर में कुल 24 घंटे अर्थात एक दिन रात का अंतर होता है। उदाहरण के लिए यदि ग्रीनविच पर बृहस्पतिवार है 24 सितंबर 2003 को दोपहर के 12 बजे हो तो 180 डिग्री पूर्वी देशांतर पर 25 दिसंबर 2003 को मध्यरात्रि होगी, जबकि 180 डिग्री पश्चिम देशांतर पर 24 सितंबर 2003 की मध्यरात्रि होगी। इसका अर्थ यह है कि 180 डिग्री देशांतरों के दोनों ओर अलग दो अलग-अलग तिथियां पाई जाती हैं। जब यह रेखा को पूर्व की ओर लांघते हैं तो एक दिन दोहराया जाता है।
समय जोन व मानक समय विश्व के 24 समय जोनों में विभाजित किया गया है। इन समय जोनों को ग्रीनविच मीन टाइम व मानक समय में एक घंटे के अंतराल के आधार पर विभाजित किया गया, अर्थात प्रत्येक जोन 15 डिग्री के बराबर होता है। ग्रीनविच याम्योत्तर जीरो डिग्री देशांतर पर है, जो कि ग्रीनविच ग्रीनलैंड व नॉर्वेजियन सागर व Britain, Spain, Algeria, France, Mali, Burkina Faso, Ghana व दक्षिण अटलांटिक समुद्र से गुजरता है। प्रत्येक देश का मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से आधा घंटे के गुणक के अंतर पर निर्धारित किया जाता है। मानक समय स्वेच्छा से चयनित याम्योत्तर का स्थानीय समय होता है, जो एक विशिष्ट क्षेत्र या देश के लिए मानक समय निर्धारित करता है। भारत में साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, जो इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरती है, के समय को मानक समय माना गया। यह समय ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटे आगे है। अतः जब ग्रीनविच में दोपहर के बारह बजे हों तो उस समय भारत के भारत में शाम साढ़े पाँच बजे होंगे। ग्रीनविच यूनाइटेड किंगडम में है। मानक मानक समय साढ़े सात डिग्री के गुणक में लिया जाता है। कुछ देशों में अत्यधिक देशांतरीय विस्तार के कारण एक से अधिक मानक समय की व्यवस्था की गई है। संयुक्त राज्य अमेरिका में नौ समय जोन, रूस में ग्यारह समय जोन तथा ऑस्ट्रेलिया में तीन समय जोन की व्यवस्था की गई है। विषुवत रेखा इक्वेटर पृथ्वी पर मध्य सतह से होकर जाने वाली वह अक्षांश रेखा है, उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव से बराबर दूरी पर होती है। यह शून्य अक्ष अंश की अक्षांश रेखा है। विषुवत रेखा के उत्तरी भाग को उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। कटिबंध प्रत्येक गोलार्ध को ताप के आधार पर कई भागों में बांटा गया है। इन भागों को कटिबंध कहते हैं और ये निम्न हैं। उष्ण कटिबंध ट्रॉपिकल जोन विषुवत रेखा से 30 डिग्री उत्तर एवं 30 डिग्री दक्षिण का भाग, यहाँ वर्ष में दो बार सूर्य शीर्ष पर चमकता है। इस भाग का मौसम सदैव गर्म रहता है। उपोष्ण कटिबंध सब ट्रॉपिकल जोन 30 डिग्री से 45 डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के बीच स्थित क्षेत्र, जहाँ कुछ महीने ताप अधिक और कुछ महीने ताप कम रहता है। शीतोष्ण कटिबंध टेम्परेट जोन 45 डिग्री से छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षा उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के बीच का क्षेत्र, यहाँ सूर्य सिर के ऊपर कभी नहीं चमकता बल्कि उसकी किरणें तिरछी होती हैं, अतः यहाँ ताप हमेशा कम रहता है। ध्रुवीय कटिबंध पोलर जोन साढ़े छा सॉरी छाछठ से नब्बे डिग्री के मध्य स्थित क्षेत्र, जहाँ ताप अत्यंत ही कम रहता है, जिसके फलस्वरूप यहाँ हमेशा बर्फ जमी रहती है। अक्ष उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा जिस पर पृथ्वी घूमा करती है उसे अक्ष कहते हैं। ध्रुव पृथ्वी पर वे दो बिंदु जिनसे होकर काल्पनिक अक्ष गुजरता है। अक्षांश किसी स्थान की विषुवत वृत्त से उत्तर या दक्षिण की कोणीय दूरी है। अक्षांश वृत्त विषुवत वृत्त के समांतर खींचे हुए काल्पनिक वृत्त है। देशांतर किसी स्थान की प्रधान मध्याह्न रेखा से पूर्व या पश्चिम की कोणीय दूरी है।
देशांतर रेखाएं एक ध्रुव को दूसरे ध्रुव से मिलाने वाले काल्पनिक अर्धवृत्त हैं। स्थानीय समय किसी स्थान के मध्याह्न सूर्य से निर्धारित किया गया समय है, यानी किसी स्थान पर जब सूर्य आकाश में सबसे अधिक ऊंचाई पर होता है तो दिन के बारह बजते हैं। इस समय को वहाँ का स्थानीय समय कहते हैं। मानक समय किसी देश का मानक मध्याह्न रेखा पर का स्थानीय समय है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में वैज्ञानिकों में मतभेद है। भूगर्भ में पाई जाने वाली परतों की मोटाई, घनत्व, तापमान, भार एवं वहां पाए जाने वाले पदार्थों की प्रकृति पर अभी पूर्ण सहमति नहीं हो पाई है। फिर भी तापमान, दबाव, घनत्व, उल्काओं एवं भूकंपीय तरंगों पर आधारित प्रमाणों को एकत्रित करके पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में जानकारी प्राप्त करने के प्रयास किए गए हैं। पृथ्वी के अंदर के हिस्से को तीन भागों में बांटा गया। पहला भूपर्पटी, तीसरा दूसरा आवरण और तीसरा केंद्रीय भाग। क्रस्ट, मेंटल और कोर में बांटा गया है। भूपर्पटी क्रस्ट। पृथ्वी के ऊपरी भाग को भूपर्पटी कहते हैं। यह अंदर की तरफ चौंतीस किलोमीटर तक का क्षेत्र है। यह मुख्यतः बेसाल्ट चट्टानों से बना है। इसके दो भाग, पहला सियाल, दूसरा सीमा। सियाल क्षेत्र में सिलिकॉन और एलुमिना तथा सीमा क्षेत्र में सिलिकॉन तथा मैग्नीशियम की बहुलता होती है। क्रस्ट भाग का औसत घनत्व दो दशमलव सात ग्राम सात ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। यह पृथ्वी के कुछ आयतन का जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत भाग घेरे हुए है। भूपटल की रचना सामग्री वजन के अनुसार सबसे अधिक ऑक्सीजन छियालीस दशमलव छः जीरो प्रतिशत, दूसरे स्थान पर सिलिकॉन सत्ताईस दशमलव सात दो प्रतिशत, तीसरे स्थान पर एल्यूमिनियम आठ दशमलव एक तीन प्रतिशत, चौथे स्थान पर लोहा पाँच प्रतिशत, पाँचवें स्थान पर कैल्शियम तीन दशमलव छः तीन प्रतिशत, छठवें स्थान पर सोडियम दो दशमलव आठ तीन प्रतिशत, सातवें स्थान पर पोटेशियम दो दशमलव पाँच नौ प्रतिशत एवं आठवें स्थान पर मैग्नीशियम दो दशमलव जीरो नौ प्रतिशत है। यानी पृथ्वी के संपूर्ण प्रॉपर्टी का लगभग अंठानवे प्रतिशत भाग ऊपर दिए गए आठ तत्वों से मिलकर ही बना है। भाग शेष भाग titanium, hydrogen, phosphorus, manganese, sulphur, carbon, nickel एवं अन्य पदार्थ से मिलकर बना है। मेंटल। मेंटल दोस्तों 2900 किलोमीटर मोटा यह क्षेत्र मुख्यतः बेसाल्ट पत्थरों की समूह के चट्टान से बना है। मेंटल के इस हिस्से में मैग्मा चैम्बर पाए जाते हैं। इसका औसत घनत्व तीन दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से पाँच दशमलव सॉरी इसका औसत घनत्व तीन दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से पाँच दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। यह पृथ्वी के कुल आयतन का तिरासी प्रतिशत भाग घेरे हुए है। कोनराड असंबद्धता। कोनराड असंबद्धता ऊपरी क्रस्ट एवं निचले क्रस्ट के बीच के सीमा क्षेत्र को कोनराड असंबद्धता कहते हैं। मोहविसिक डिसकंटिन्यूटी क्रस्ट एवं मेंटल के बीच के सीमा क्षेत्र को मोहविसिक डिसकंटिन्यूटी कहते हैं।
रेपेटी असंबद्धता, ऊपरी मेंटल एवं निचले के बीच के सीमा क्षेत्र को रेपेटी असंबद्धता कहते हैं। गुटेनबर्ग विशार्ट असंबद्धता, निचले मेंटल तथा ऊपरी क्रोड के सीमा क्षेत्र को गुटेनबर्ग विशार्ट असंबद्धता कहते हैं। लेहमैन असंबद्धता, बाह्य क्रोड तथा आंतरिक क्रोड के सीमा क्षेत्र को लेहमैन असंबद्धता कहते हैं। केंद्रीय भाग, पृथ्वी का केंद्रीय भाग निकेल व फेरस का बना है। इसका औसत घनत्व तेरह ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है। पृथ्वी का केंद्रीय भाग संभवतः द्रव अथवा प्लास्टिक अवस्था में है। यह पृथ्वी का कुल आयतन का सोलह प्रतिशत भाग घेरे हुए है। पृथ्वी का औसत घनत्व पाँच दशमलव पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब एवं औसत त्रिज्या लगभग छः हज़ार तीन सौ सत्तर किलोमीटर है। पृथ्वी के नीचे जाने पर प्रति बत्तीस मीटर की गहराई पर तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ता जाता है। पृथ्वी के स्थलीय क्षेत्र पर सबसे नीचा क्षेत्र जॉर्डन में मृत सागर के आसपास का क्षेत्र है। यह क्षेत्र समुद्र तल के से औसतन 400 मीटर नीचा है। सबसे पहले पाइथागोरस ने बताया कि पृथ्वी गोल है और यह आकाश में स्वतंत्र रूप से लटकी हुई है। सर आइजैक न्यूटन ने साबित किया कि पृथ्वी नारंगी के समान है। जेम्स जीन ने इस नारंगी के बजाय नाशपाती के समान बतलाया। पृथ्वी की बाह्य सतह को मुख्यतः चार भागों में बांट सकते हैं। पहला स्थलमंडल, दूसरा जलमंडल, तीसरा वायुमंडल और चौथा जैवमंडल। लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और बायोस्फीयर में बांट सकते हैं। चलिए स्थलमंडल से देखते हैं संपूर्ण जानकारी। पृथ्वी की संपूर्ण बाह्य संपूर्ण बाह्य परत जिस पर महाद्वीप एवं महासागर स्थित है, स्थलमंडल कहलाती है। पृथ्वी के कुल उनतीस प्रतिशत भाग पर स्थल तथा इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जल है। पृथ्वी के भू क्षेत्रफल व जल क्षेत्रफल का अनुपात तीन अनुपात सात का है। पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध का इकसठ प्रतिशत तथा दक्षिणी गोलार्ध का इक्यासी प्रतिशत क्षेत्रफल में जल का साम्राज्य है। पृथ्वी पर अधिकतम ऊंचाई माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट की है जो कि 8850 मीटर की है। अधिकतम गहराई मेरियाना ट्रंच जो कि 11022 मीटर की है, लगभग 11022 मीटर की। इस प्रकार पृथ्वी की अधिकतम ऊंचाई और अधिकतम गहराई में लगभग 20 किलोमीटर का अंतर है। स्थलमंडल महाद्वीपीय क्षेत्रों में अधिक मोटी 40 किलोमीटर और महासागरीय क्षेत्रों में अपेक्षाकृत पतली 12 से 20 किलोमीटर की है। चट्टान, रॉक, रॉक से चलिए सारे तथ्य देखते हैं। पृथ्वी की सतह के कठोर भाग को चट्टान कहते हैं, जो पृथ्वी की बाहरी परत की संरचना की मूलभूत इकाइयां हैं। उत्पत्ति के आधार पर यह तीन प्रकार की होती हैं। पहला आग्नेय चट्टान, इग्नियस रॉक जिसको बोलते हैं। यह मैग्मा या लावा के जमने से बनती है, जैसे granite, basalt, pegmatite, diorite, gabbro आदि आदि से बनती हैं। आग्नेय चट्टान स्थूल परत रहित परत रहित कठोर संघनन एवं जीवाश्म रहित होती हैं। आर्थिक रूप से यह बहुत ही संपन्न चट्टान है। इसमें चुंबकीय लोहा, निकल, तांबा, सीसा, जस्ता, क्रोमाइट, मैंगनीज, सोना तथा प्लेटिनम पाए जाते हैं। बेसाल्ट में लोहे की मात्रा सर्वाधिक होती है। इस चट्टान से काली मिट्टी का निर्माण होता है। पैग, पैगमाटाइट कोडरमा झारखंड में पाए जाने वाला अभ्रक इन्हीं शैलों से शैलों में मिलता है। आग्नेय चट्टानों का रूपांतरण। आग्नेय चट्टान है ग्रेनाइट, इसका रूपा कायांतरित रूप है नीस। साइनाइट का कायांतरित रूप साइनाइट नीस है। ग्रेबो का कायांतरित रूप सरपेंटाइन है। बेसाल्ट का है सिस्ट। बिटुमिनस कोयला का ग्रेफाइट है कायांतरित रूप। आग्नेय चट्टानी पिंड इग्नियस रॉक बॉडी मैग्मा के ठंडा होकर ठोस रूप धारण करने से विभिन्न प्रकार के आग्नेय चट्टानी पिंड बनते हैं। इनका नामकरण इनके आकार, रूप, स्थिति तथा आसपास पाई जाने वाली चट्टानों के आधार पर किया जाता है। अधिकांश चट्टानी पिंड अंतर्वेधी आग्नेय चट्टानों से बनती हैं। बैथोलिथ। बैथोलिथ यह सबसे बड़ा आग्नेय चट्टानी पिंड है जो अंतर्वेधी चट्टानों से बनता है। यह एक पातालीय पिंड है। यह एक बड़े गुंबद के आकार का होता है जिसके किनारे खड़े होते हैं जिसके किनारे खड़े होते हैं। इसका ऊपरी तल विषम होता है। यह मूलतः ग्रेनाइट से बनता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का इदाहो बैथोलिथ चालीस हजार वर्ग किलोमीटर से अधिक विस्तृत है। कनाडा का कोस्ट रेंज बैथोलिथ इदाहो से भी बड़ा है। स्टॉक। छोटे आकार के बैथोलिथ को स्टॉक कहते हैं। इसकी ऊपरी भाग ऊपरी भाग गोलाकार गुंबद नुमा होता है। स्टॉक का विस्तार सौ वर्ग किलोमीटर से कम का होता है। लैकोलिथ। जब मैग्मा ऊपर की परत की को जोर से ऊपर को उठाता है और गुंबदकार रूप में जम जाता है तो इसे लैकोलिथ कहते हैं। मैग्मा के तेजी से ऊपर उठने के कारण यह गुंबदाकार ठोस पिंड छतरी नुमा दिखाई देता है। उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में लैकोलिथ के कई उदाहरण मिलते हैं। लैकोलिथ बहिर्वेधी ज्वालामुखी पर्वत का ही एक अंतर्वेधी प्रतिरूप है। लैपोलिथ। लैपोलिथ जब मैग्मा जमकर तस्तरी रुमा आकार ग्रहण कर लेता है तो उसे लैपोलिथ कहते हैं। लैपोलिथ दक्षिण अमेरिका में मिलते हैं। फैकोलिथ। जब मैग्मा लहरदार आकृति में जमता है तो फैकोलिथ कहलाता है। सिल। जब मैग्मा भूपृष्ठ के समानांतर परतों पर फैल कर जमता है तो उसे सिल कहते हैं। इसकी मोटाई एक मीटर से लेकर सैकड़ों मीटर तक होती है। छत्तीसगढ़ एवं झारखंड में सिल पाए जाते हैं। एक मीटर से कम मोटाई वाले सिल को सीट कहते हैं। डाइक। डाइक दोस्तों जब मैग्मा किसी लंबवत दरार में जमता है तो डाइक कहलाता है। झारखंड के सिंहभूम जिले में अनेक डाइक दिखाई देते हैं।
अवसादी चट्टानों का रूपांतरित रूप चलिए देखते हैं। सापिंड का रूपांतरण है दोस्तों सपिंड शिष्ट, बलुआ पत्थर का क्वार्ट्जाइट, शेल का स्लेट, चूना पत्थर का संगमरमर, लिग्नाइट कोयला का एंथ्रोसाइट कोयला है। अवसादी चट्टान सेडिमेंट्री रॉक प्रकृति के कारकों द्वारा निर्मित छोटी छोटी चट्टानें किसी स्थान पर जमा हो जाती हैं और बाद के काल में दबाव या रासायनिक प्रतिक्रिया या अन्य कारणों के द्वारा परत जैसी ठोस रूप में निर्मित हो जाती हैं। इन्हें भी अवसादी चट्टान कहते हैं, जैसे बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, कांग्लोमरेट, नमक की चट्टान एवं सेलखरी आदि चट्टानें होती हैं। अवसादी चट्टानें परतदार होती हैं। इन्हें वनस्पति एवं जीव जंतुओं का जीवाश्म पाया जाता है। इनमें इन चट्टानों में लौह अयस्क, फास्फेट, कोयला एवं सीमेंट बनाने की चट्टानें पाई जाती हैं। खनिज तेल अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। अवप्रवेशीय चट्टानों की दो परतों की के बीच यदि प्रवेश्य शैल की परत आ जाए तो खनिज तेल के लिए अनुकूल स्थिति पैदा हो जाती है। दामोदर, महानदी तथा गोदावरी नदी बेसिनों की अवसादी चट्टानों में कोयला पाया जाता है। आगरा का किला तथा दिल्ली का लाल किला बलुआ पत्थर नामक अवसादी चट्टानों का बना हुआ है। कायांतरित चट्टान मेटामॉर्फिक रॉक ताप, दाब एवं रासायनिक क्रियाओं के कारण आग्नेय एवं अवसादी चट्टानों से कायांतरित चट्टानों का निर्माण होता है। कायांतरित चट्टान कायांतरित चट्टानों का रूपांतरण है स्लेट से फाइलाइट और फाइलाइट से शिष्ट है। ज्वालामुखी वॉल्केनो से चलिए महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। ज्वालामुखी वॉल्केनो भूपटल पर वह प्राकृतिक छेद या दरार है जिससे होकर पृथ्वी का पिघला पदार्थ लावा, राख, भाप तथा अन्य गैसें बाहर निकलती हैं। ज्वालामुखी के कप के आकार के मुख को क्रेटर कहते हैं। बाहर हवा में उड़ा हुआ लावा शीघ्र ही ठंडा होकर छोटे ठोस टुकड़ों में बदल जाता है जिसे सिंडर कहते हैं। उद्गार में निकलने वाली गैसों में वाष्प का प्रतिशत सर्वाधिक होता है। पेले अश्रु पेलेटिय पेलेस्ट्रियर की उत्पत्ति ज्वालामुखी के उद्गार के समय ही होता है। उद्गार अवधि के अनुसार ज्वालामुखी तीन प्रकार की होती हैं। सक्रिय ज्वालामुखी एक्टिव वॉल्केनो, इसमें अक्सर उद्गार होता है। वर्तमान समय में विश्व में सक्रिय ज्वालामुखियों की संख्या 500 है। इनमें प्रमुख है इटली का एटना तथा स्ट्राम्बोली। मैक्सिको में स्थित कोलिमा ज्वालामुखी बहुत ही सक्रिय ज्वालामुखी है। इसमें 40 बार से अधिक बार उद्गार हो चुका है। स्ट्राम्बोली भूमध्य सागर में सिसिली से सिसिली के उत्तर में छिपारी द्वीप पर अवस्थित है। इसमें सदा प्रज्वलित गैसें निकल निकला करती हैं जिससे आसपास का भाग प्रकाशित रहता है। इस कारण इस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं।
विश्व का सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी किलायू हवाई द्वीप यूएसए पर है। प्रसुप्त ज्वालामुखी डॉर्मेंट वोल्केनो जिसमें निकट अतीत में उद्गार नहीं हुआ है, लेकिन इसमें कभी भी उद्गार हो सकता है। उदाहरण विसुवियस भूमध्य सागर में, क्राकाटोआ जो कि सुंडा जलडमरू मध्य है में है, और फ्यूजियामा जापान का, और मेयन फिलीपींस का है प्रसुप्त ज्वालामुखी डोरमेंट वोल्केनो। शांत ज्वालामुखी एक्सटिंक्ट वोल्केनो वैसा ज्वालामुखी जिसमें ऐतिहासिक काल से कोई उद्गार नहीं हुआ और जिसमें पुनः उद्गार होने की संभावना नहीं हो। इसके उदाहरण हैं कोल सुल्तान एवं देव देमवंद ईरान का, पोपा म्यांमार में, किलिमंजारो अफ्रीका का और ची चिम्बराजो दक्षिण अमेरिका का।
कुल सक्रिय ज्वालामुखी का अधिकांश महा प्रशांत महासागर के तटीय भाग में पाया जाता है। प्रशांत महासागर के परिमेखला को अग्नि वलय फायर रिंग ऑफ पैसिफिक भी कहते हैं। सबसे अधिक सक्रिय ज्वालामुखी अमेरिका एवं एशिया महाद्वीप के तटों पर स्थित है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। गेजर गेसर बहुत से ज्वालामुखी क्षेत्रों में उद्गार के समय दरारों तथा सुराखों से होकर जल तथा वाष्प कुछ अधिक ऊंचाई तक निकलने लगते हैं, इसे ही गेसर कहा जाता है। जैसे ओल्ड फेथफुल गेसर, यह यूएसए के येलोस्टोन पार्क में है, इसमें प्रत्येक मिनट उद्गार होता रहता है। धुआंरे फ्यूमरो फ्यूमारोल्स ज्वालामुखी क्रिया के अंतिम अवस्था के प्रतीक हैं। इनमें इनसे गैस व जलवाष्प निकला करते हैं। गंधक युक्त धुआरों को सोल फतारा कहा जाता है। अलास्का के कटमई पर्वत को हजारों धुआरों की घाटी a valley of ten thousand smokes कहा जाता है। ईरान का कोह सुल्तान धुआरा व न्यूजीलैंड की प्लेंटी की खाड़ी में स्थित वाइट द्वीप का धुआरा भी प्रसिद्ध है। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटापैक्सी, जिसकी ऊंचाई 19,613 फीट इक्वाडोर में है। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित सक्रिय ज्वालामुखी ओजस डेल सालाडो एंडीज पर्वतमाला में अर्जेंटीना चिली देश के सीमा पर स्थित है। विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित शांत ज्वालामुखी एकांकागुआ एंडीज पर्वतमाला पर स्थित है, जिसकी ऊंचाई 6,960 मीटर है। भूकंप भूगर्भ शास्त्र की एक विशेष शाखा जिसमें भूकंप का अध्ययन किया जाता है, सीस्मोलॉजी कहलाता है। भूकंप में तीन तरह के कंपन होते हैं। पहला प्राथमिक अथवा पी तरंगे, प्राइमरी और पी वेव्स। यह तरंग पृथ्वी के अंदर प्रत्येक माध्यम से होकर गुजरती है। इसकी औसत वेग 8 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। यह गति सभी तरंगों से अधिक होती है, जिससे ये तरंगें कभी किसी भी स्थान पर सबसे पहले पहुंचती हैं। पृथ्वी से गुजरने के लिए इन तरंगों द्वारा अपनाया गया मार्ग नतोदर होता है। द्वितीय है दोस्तों, दूसरा है द्वितीय अथवा एस तरंगे, सेकेंडरी और एस वेव। इन्हें अनुप्रस्थ तरंगे भी कहते हैं। यह तरंग केवल ठोस माध्यम से होकर गुजरती हैं। औसत वेग 4 किलोमीटर प्रति सेकंड होता है।
सतही अथवा एल तरंग, सरफेस और एल वेव, इन्हें धरातलीय या लंबी तरंगों के नाम से पुकारा जाता है। इन तरंगों की खोज एच डी लव ने की थी। कई बार इन्हें लव वेव्स के नाम से भी पुकारा जाता है। इनका नाम आर वेव्स, रे लाइट वेव्स है। ये तरंगें मुख्यतः धरातल तक ही सीमित रहती हैं। ये ठोस, तरल और गैस तीनों माध्यम में से गुजर सकती हैं। इसकी चाल एक दशमलव तीन, सॉरी, डेढ़ से तीन किलोमीटर प्रति सेकंड है। सतही तरंगें अत्यधिक विनाशकारी होती हैं। भूकंपीय तरंगों को सीस्मोग्राफ नामक यंत्र द्वारा रेखांकित किया जाता है। इससे इनके व्यवहार के संबंध में निम्नलिखित तथ्य निकलते हैं। सभी भूकंपीय तरंगों का वेग अधिक घनत्व वाले पदार्थों में से गुजरने पर बढ़ जाता है तथा कम घनत्व वाले पदार्थों में से गुजरने पर घट जाता है। केवल प्राथमिक तरंगें ही पृथ्वी के केंद्रीय भाग से गुजर सकती हैं, परंतु वहां पर उनका वेग कम हो जाता है। गौण तरंगें द्रव पदार्थ में से नहीं गुजर सकती। एल तरंगें केवल धरातल के पास ही चलती हैं। विभिन्न माध्यमों में से गुजरते समय ये तरंगें परावर्तित तथा अपरिवर्तित होती हैं। केंद्र, चलिए भूकंप के उद्भव, उद्भव स्थान को उसका केंद्र कहते हैं। भूकंप के केंद्र के निकट पी, एस तथा एल तीनों प्रकार की तरंगें पहुंचती हैं। पृथ्वी के भीतरी भागों में ये तरंगें अपना मार्ग बदलकर भीतर की ओर अवतल मार्ग पर यात्रा करती हैं। भूकंप केंद्र से धरातल के साथ 11,000 किलोमीटर की दूरी तक पी तथा एस तरंगें पहुंचती हैं। केंद्रीय भाग कोर पर पहुंच, पहुंचने पर एस तरंगें लुप्त हो जाती हैं और पी तरंगें अपरिवर्तित हो जाती हैं। इस कारण भूकंप के केंद्र से 11,000 किलोमीटर के बाद लगभग 5,000 किलोमीटर तक कोई भी तरंग नहीं पहुंचती है। इस क्षेत्र को छाया क्षेत्र, शैडो जोन कहा जाता है। अधिकेंद्र, भूकंप के केंद्र के ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह पर स्थित बिंदु को भूकंप का अधिकेंद्र कहते हैं। अधिकेंद्र पर सबसे पहले पी तरंगें पहुंचती हैं। अंतःसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न लहरों को जापान में सुनामी कहा जाता है। जिन संवेदनशील यंत्रों द्वारा भूकंपीय तरंगों की तीव्रता मापी जाती है उन्हें भूकंप लेखी या सीस्मोग्राफ कहते हैं। इसके तीन स्केल हैं, पहला रॉसी फेरल स्केल, दूसरा मार्केली स्केल, तीसरा रिक्टर स्केल है। चलिए रिक्टर स्केल देखते हैं। भूकंप की तीव्रता या ऊर्जा मापने वाली रिक्टर स्केल का विकास अमेरिकी वैज्ञानिक चार्ल्स रिक्टर द्वारा 1935 में की गई थी। यह एक लघुगणकीय पैमाना है जिसका पाठ्यांक 1 से 9 तक होता है। रिक्टर स्केल पर प्रत्येक अगली इकाई पिछली इकाई की तुलना में 10 गुना अधिक तीव्रता रखता है। इस स्केल पर 2 से 3 की तीव्रता का अर्थ हल्का भूकंप होता है, जबकि 6.2 की तीव्रता का अर्थ, अ, शक्तिशाली भूकंप होता है। विभिन्न स्थलाकृति, स्थलाकृतियाँ, डिफरेंट टाइप्स ऑफ टोपोग्राफिक निर्माण के आधार पर स्थलाकृतियाँ तीन प्रकार की होती हैं, पर्वत, पठार और मैदान। पर्वत देखते हैं, चलिए उत्पत्ति के अनुसार पर्वत चार प्रकार के होते हैं। पहला है ब्लॉक पर्वत, ब्लॉक माउंटेन। जब चट्टानों में स्थित भ्रंश के कारण मध्य भाग नीचे धंस जाता है तथा अगल बगल के भाग ऊंचे उठे प्रतीत होते हैं तो ब्लॉक पर्वत कहते हैं।
बीच में धंसे भाग को रिफ्ट घाटी कहते हैं। इन पर्वतों के शीर्ष समतल तथा किनारे तीव्र भ्रंश कंगारों से सीमित होते हैं। इस प्रकार के पर्वत के उदाहरण हैं वॉसेस फ्रांस का, ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी का, सॉल्ट रेंज पाकिस्तान का। पर्वत निर्माण के विभिन्न सिद्धांत चलिए देखते हैं। सिद्धांत दिया है और उसके भूगोलवेत्ता दिए गए हैं। भूसन्नधि सिद्धांत के भूगोलवेत्ता रहे हैं कोबर, तापीय संकुचन के रहे हैं जेफ्रीज, महाद्वीपीय फिसलन के रहे हैं डेली, महाद्वीपीय विस्थापन के भूगोलवेत्ता वेगनर रहे हैं। संवहन तरंग का सिद्धांत दिया था होम्स होम्स ने दिया था। रेडियो एक्टिविटी को भूगोलवेत्ता जोली ने दिया था। प्लेट विवर्तन की प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत हेरी हेस ने दिया था। प्लेट विवर्तन की शब्दावली का सर्वप्रथम प्रयोग टोरंटो विश्वविद्यालय के टूजो विल्सन के ने सन उन्नीस सौ पैंसठ में किया था। प्लेट विवर्तन की सिद्धांत की वैज्ञानिक व्याख्या का श्रेय डब्ल्यू जे मॉर्गन को दिया जाता है। विश्व की सबसे लंबी रिफ्ट घाटी जॉर्डन नदी की घाटी है, जो लाल सागर की बेसिन से होते हुए जेम्बंजी नदी तक अड़तालीस सौ किलोमीटर लंबी है। दूसरा है दोस्तों अवशिष्ट पर्वत, रेजिडुअल माउंटेन। ये पर्वत चट्टानों के अपरदन के फलस्वरूप निर्मित होते हैं, जैसे विंध्याचल एवं सतपुड़ा, नीलगिरी, पारसनाथ, राजमहल की पहाड़ियाँ भारत में, सियरा स्पेन की, गैसा व बूटे अमेरिका की हैं। रेसिडुअल माउंटेन के उदाहरण। संचित पर्वत, संचित पर्वत एक्यूमुलेटेड माउंटेन, भूपटल पर मिट्टी, बालू, कंकर, पत्थर, लावा के साथ इस एक स्थान पर जमा होते रहने के कारण बनने वाला पर्वत, रेगिस्तान में बनने वाले बालू के स्तूप इस श्रेणी में आते हैं। वलित पर्वत, फोल्ड माउंटेन, ये पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के से धरातल की चट्टानों से मुड़ जाने से बनते हैं। ये लहरदार पर्वत पर्वत हैं जिन पर असंख्य अपनतियाँ और अभिनीत अपनतियाँ होती हैं, जैसे कि दोस्तों हिमालय, आल्प्स, यूराल, रॉकीज और इंडीज आदि पर्वत हैं। वलित पर्वत, विश्व की विशाल वलित पर्वतों की रचना आज से लगभग 30 मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी एंडीज पर्वत श्रेणी दक्षिण अमेरिका में के पश्चिम तट पर स्थित है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट जो कि 8848 मीटर नेपाल में है। अफ्रीका का सर्वोच्च शिखर माउंट किलिमंजारो 5895 मीटर तंजानिया में अवस्थित है। वलित पर्वतों के निर्माण का आधुनिक सिद्धांत प्लेट टेक्टोनिक की संकल्पना पर आधारित है। जहां आज हिमालय पर्वत खड़ा है, वहीं किसी समय में टेथिस सागर नामक विशाल भू अवनति अथवा भूद्रोणी थी। दक्षिण पठार के उत्तर की ओर विस्थापन के कारण टेथिस सागर में बल पड़ गए और वह ऊपर उठ गया, जिससे संसार का सबसे ऊंचा पर्वत हिमालय का निर्माण हुआ। भारत का अरावली पर्वत विश्व के सबसे पुराने वलित पर्वतों में गिना जाता है। इसकी सबसे ऊंची चोटी माउंट आबू के निकट गुरु शिखर है, जिसकी समुद्र तल से ऊंचाई एक हज़ार सात सौ बाईस मीटर है।
कुछ विद्वान अरावली पर्वतों को अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण मानते हैं। दूसरा दोस्तों है पठार, प्लेट्यू। धरातल का विशिष्ट स्थल रूप है जो अपने आसपास के स्थल से पर्याप्त ऊंचा होता है तथा शीर्ष भाग चौड़ा और सपाट होता है। सामान्यतः पठार की ऊंचाई 300 से 500 फीट होती है। कुछ अधिक ऊंचाई वाला पठार है तिब्बत का पठार जो कि 16,000 फीट का है, बोलिविया का पठार जो कि 12,000 फीट का है और कोलंबिया का पठार जो कि 7,800 फीट का है। पठार निम्न प्रकार के होते हैं दोस्तों। अंतर पर्वतीय पठार पर्वतमालाओं के बीच बने पठार होते हैं। पर्वतपदीय पठार पर्वत तल व मैदान के बीच उठे समतल भाग होते हैं। महाद्वीपीय पठार जब पृथ्वी के भीतर जमा लैकोलिथ भूपृष्ठ के अपरदन के कारण सतह पर उभर आते हैं तब ऐसे पठार बनते हैं, जैसे दक्षिण का पठार है। तटीय पठार समुद्र के तटीय भाग का तटीय भाग में स्थित पठार है। गुंबदाकार पठार चलन क्रिया के फलस्वरूप निर्मित पठार जैसे रामगढ़ गुंबद भारत का मैदान दोस्तों है पाँच हज़ार पाँच सौ फीट मैदान। चलिए देखते हैं, 500 फीट से कम ऊंचाई वाले भूपृष्ठ को के समतल भाग को मैदान कहते हैं। मैदान अनेक प्रकार के होते हैं। पहला है अपरदनात्मक मैदान। नदी, हिमानी, पवन जैसी शक्तियों के अपरदन से इस प्रकार के मैदान बनते हैं जो निम्न प्रकार के हैं। पहला है लोएस मैदान। हवा द्वारा उड़ाकर लाई गई मिट्टी एवं बालू के कणों से निर्मित होता है। कास्ट मैदान है दोस्तों, चूने पत्थर की चट्टानों के घुलने से निर्मित मैदान होता है। समप्राय मैदान समुद्र तल के निकट स्थित मैदान जिनका निर्माण नदियों के अपरदन के फलस्वरूप होता है। ग्ले, ग्लेशियल मैदान हिम के जमाव के कारण निर्मित दलदली मैदान जहां केवल वन ही पाए जाते हैं। रेगिस्तानी मैदान वर्षा के कारण बनी नदियों के बहने के फलस्वरूप इसका निर्माण होता है। निक्षेपात्मक मैदान नदी निक्षेप द्वारा बड़े बड़े मैदानों का निर्माण होता है। इसमें गंगा, सतलज, मिसिसिपी एवं कांगो के मैदान प्रमुख हैं। इस प्रकार के मैदानों में जलोढ़ का मैदान, डेल्टा का मैदान प्रमुख हैं। भिन्न भिन्न कारकों द्वारा निर्मित स्थलाकृति है। पहली भूमिगत जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति उत्सृत कुआं, गीजर, घोल रंध्र, डोलाइन, कास्ट झील, युवाला, पोलिये, कांद्रा, सेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट लैपिस आदि हैं। सर्वाधिक उत्सुक कुआं ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। सागरीय जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति है दोस्तों सर्फ, वेलाचली, तरंगिका, पुलिन, हुक, लूप और टोम्बोलो। हिमनद द्वारा निर्मित स्थलाकृति है दोस्तों cirque, tarn, arete, horn, nunatak, fjord, drumlin, केम, एस्कर आदि हैं। ड्रमलिन मुख्य रूप से समूह में मिलते हैं, इसी कारण ऐसी स्थलाकृति को अंडे की टोकरी की स्थलाकृति basket basket of eggs topography कहते हैं। पवन द्वारा निर्मित स्थलाकृति ज्यूगेन, यार्डंग, इसे इसेलबर्ग, क्षत्रक, प्लेया, लैगून, बरखान, लोएस, पेडिप्लेन है। समुद्री तरंग द्वारा निर्मित स्थलाकृति समुद्री भृगु भुजिका, लैगून झील, रिया तट, भारत का पश्चिमी तट, स्टैक, डालमेशियन, युगलो युगोस्लाविया का तट आदि हैं। वी आकार की घाटी से बनती है नदी, वी आकार की घाटी नदी से बनती है। गार्ज का निर्माण नदी की युवा अवस्था में होता है।
लटकती घाटियाँ यू आकार की घाटी एवं मोरेन हिमानी क्षेत्र में बनते हैं। यू आकार के घाटी के तल चौड़े व किनारे चिकने तथा ढाल तीव्र होते हैं। जल निर्गम छिद्र, सिंक होल और कास्ट मैदान चूना क्षेत्र की स्थलाकृति में पाए जाते हैं। मरु टिब्बा सैंड ड्यून्स हवा के तेज वेग से बने रेतीले टीलों को कहते हैं। इसके निर्माण के लिए अवरोध का होना आवश्यक है। नवचंद्राकार टिब्बे जिनकी भुजाएं पवनों की दिशा में निकली होती हैं, बरखान कहलाते हैं। बहुत गहरी हिमनद गर्तें जिनमें समुद्री जल भर जाता है तथा जो समुद्री तटरेखा पर होती है उन्हें फियोर्ड कहते हैं। सर्फ सर्क गहरे, लंबे व चौड़े गर्त हैं जिनकी दीवार तीव्र ढाल वाली सीधी या अवतल होती है। अधिकतर सर्क हिमनद घाटियों के शीर्ष पर पाए जाते हैं। हिमनद के पिघलने पर जल से भारी सर्क को सर्क झील या टॉर्न झील कहते हैं। सर्क के शीर्ष पर अपरदन होने से हार निर्मित होते हैं। आल्प्स पर्वत की चोटी मैटरहार्न
तथा हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट वास्तव में हॉर्न है, जो सर्क के शीर्ष अपरदन से निर्मित है। लगातार अपरदन से सर्क के दोनों तरफ की दीवारें तंग हो जाती हैं और इनका आकार कंधी या आरी के समान कटकों के रूप में हो जाता है, जिन्हें अरेत तीक्ष्ण कटक कहते हैं। इन पर चढ़ना असंभव होता है। सागरीय जल तरंग द्वारा निर्मित तटरेखा के प्रकार है। फियर्ड तट किसी हिमानीकृत उच्च भूमि के सागरीय जल के नीचे धंस जाने से फियर तट का निर्माण होता है। इनके किनारे खड़ी दीवार के समान होते हैं। उदाहरण नॉर्वे का तट फियर्ड तट का उदाहरण है। रिया तट नदियों द्वारा अपरदित उच्च भूमि के धंस जाने से रिया तट का निर्माण होता है। इसकी गहराई समुद्र की ओर क्रमशः बढ़ती जाती है। प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमी तट का उत्तरी भाग रिया तट का उदाहरण है। हैफा तट सागरीय तटीय भाग में किसी निम्न भूमि के डूब जाने से निर्मित तट को हैफा तट कहते हैं। इस पर रोधिकाओं की समानांतर श्रृंखला मिलती है, जिस पर सागरीय जल घिरकर लैगून झीलों का निर्माण करती है। यूरोप का बाल्टिक तट हैफा तट का अच्छा उदाहरण है। डालमेशियन तट समानांतर पर्वतीय कटकों वाले तटों के धसाव से डालमेशियन तट का निर्माण होता है। युगोस्लाविया का डालमेशियन तट इसका उदाहरण है। निर्गत समुद्र तट स्थल खंड के ऊपर उठने या समुद्री जल स्तर के नीचे गिरने से निर्मित समुद्र तट का निर्माण होता है। इस प्रकार के तट पर स्मिट, लैगून, पुलिन, क्लिफ एवं मेहराब मिलते हैं। भारत में गुजरात का काठियावाड़ तट निर्गत समुद्र तट का उदाहरण है। वन वन से दोस्तों क्वेश्चन देखते हैं। वन निम्न प्रकार के होते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट। इस प्रकार के वन का विषुवतीय रेखीय प्रदेश और उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं, जहां 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। यहाँ पेड़ों की पत्तियां चौड़ी होती हैं। एनाकोंडा विश्व का सबसे बड़ा सांप उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में ही पाया जाता है। उष्णकटिबंधीय अर्ध पतझड़ वन, ट्रॉपिकल सेमी डेसिडुअस फॉरेस्ट। 150 सेंटीमीटर से कम वर्षा प्राप्त करने वाला वन साल, सागवान एवं बांस आदि इसी वन में पाए जाते हैं।
विषुवत रेखीय वन, इन वनों में वृक्ष और झाड़ियों का मिश्रण होता है। जैतून, कॉर्क तथा ओक यहाँ के मुख्य वृक्ष हैं। टैगा वन, ये सदाबहार वन है। इस वन के वृक्ष की पत्तियां नुकीली होती हैं। टुंड्रा वन, यह बर्फ से ढका रहता है। गर्मी में यहाँ मॉस तथा लाइकेन उगते हैं। पर्वतीय वन, यहाँ चौड़ी पत्ती वाले शंकुधारी वृक्ष पाए जाते हैं। घास के मैदान, घास भूमियों को दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। उष्णकटिबंधीय घास भूमियाँ, इसे अलग अलग देशों में अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे सवाना अफ्रीका का, कंपोज ब्राज़ील में, लानोज वेनेजुएला व कोलंबिया में। शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमियाँ, इसे निम्न नाम से जाना जाता है। प्रेयरी संयुक्त राज्य अमेरिका व कनाडा में, पंपास अर्जेंटीना वेल्ड में अर्जेंटीना में और वेल्ड दक्षिण अफ्रीका में, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में, स्टेपी एशिया, यूक्रेन, ची, रूस, चीन के मंचूरिया प्रदेश में। चलिए महाद्वीप से महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं दोस्तों। पृथ्वी पर भूभाग की सबसे बड़ी इकाई को महाद्वीप कहते हैं। पृथ्वी के उनतीस से तीस प्रतिशत भाग पर महाद्वीप का विस्तार पाया जाता है। महाद्वीप विवर्तनिक क्रिया से अलग हुए संपूर्ण पृथ्वी का स्थल क्षेत्र स्थल क्षेत्र सात महाद्वीपों में बटा है। पहला एशिया, दूसरा अफ्रीका, तीसरा उत्तरी अमेरिका, चौथा यूरोप, पांचवा अंटार्कटिका, छठवां दक्षिणी अमेरिका व सातवां ऑस्ट्रेलिया है। एशिया है दोस्तों। चलिए एशिया शब्द की उत्पत्ति हिब्रू भाषा के आंसू से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ उदित सूर्य से है। यह संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह विश्व के लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्रफल पर विस्तृत है। इससे होकर तीन प्रमुख अक्षांशीय वृत्त विषुवत, कर्क एवं आर्कटिक गुजरते हैं। एशिया के उत्तर में आर्कटिक महासागर, दक्षिण में हिंद महासागर और पूर्व में प्रशांत महासागर है। पश्चिम में यूराल पर्वत, कैस्पियन सागर, काला सागर व भूमध्य सागर एशिया और यूरोप की सीमा बनाती है। लाल सागर और स्वेज नहर एशिया को अफ्रीका से अलग करता है। बेरिंग जल संधि एशिया की एशिया को उत्तरी अमेरिका से अलग करती है। यहाँ विश्व की लगभग साठ प्रतिशत जनसंख्या सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप निवास करती है। एशिया महाद्वीप में अति प्राचीन युग के स्थल खंड अंगारा लैंड रूस एवं चीन और गोंडवाना लैंड प्रायद्वीपीय भारत स्थित है। एशिया महाद्वीप के में तीन प्रमुख प्रायद्वीप हैं, अरब का प्रायद्वीप, दक्कन का प्रायद्वीप व इंडोचीन का प्रायद्वीप। अरब प्रायद्वीप विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर हिमालय पर्वतमाला श्रेणी का माउंट एवरेस्ट 8850 मीटर है, जो नेपाल में स्थित है, जहां इसे सागर माथा नाम से जानते हैं। विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार तिब्बत का पठार है, जो मध्य एशिया में दो लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर है, इसकी ऊंचाई चार हज़ार आठ सौ पचहत्तर मीटर है। इसी कारण पामीर को विश्व की छत रूफ ऑफ वर्ल्ड कहते हैं।
एशिया में विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चीन है। एशिया के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश चीन तथा सबसे छोटा देश मालदीव है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश सिंगापुर है। एशिया के स्थलारुद्ध जिसकी सीमा समुद्र को नहीं छूती देश हैं तो Kazakhstan, Afghanistan, Mongolia, Nepal, Bhutan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan व लाओस। स्थलरुद्ध देशों में कजाकिस्तान सबसे बड़े सबसे बड़ा देश है, जबकि मंगोलिया दूसरा सबसे बड़ा स्थलरुद्ध देश है। लाओस दक्षिण पूर्व एशिया का एकमात्र स्थलरुद्ध देश है। यह पूर्व में फ्रांसीसियों का उपनिवेश था। एशिया में सबसे लंबी नदी यांगसी तथा अधिकतम गहराई मृत सागर तीन सौ सत्तानवे मीटर की है। एशिया में फिलीपींस द्वारा समूह के पास विश्व का सबसे गहरा सागरीय गर्त प्रशांत महासागर में मेरियाना गर्त ग्यारह हज़ार बाईस मीटर गहरा है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील धरातल से एक हज़ार नौ सौ चालीस मीटर गहरा और समुद्र तल से एक हज़ार चार सौ पचासी मीटर गहरा एशिया में स्थित है। विश्व की सबसे बड़ी झील आंतरिक सागर कैस्पियन सागर तीन हज़ार सॉरी तीन लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्र में विस्तृत एशिया महाद्वीप में ही स्थित है। रूस के एशियाई भाग को साइबेरिया कहते हैं। बैकाल झील एवं कैस्पियन सागर साइबेरिया में ही हैं। एशिया एशिया में विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील पैंगोंग झील है, जो कि चार हज़ार दो सौ सड़सठ मीटर ऊंचा लद्दाख व तिब्बत में स्थित है। एशिया महाद्वीप में विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र मासिनराम ग्यारह हज़ार चार सौ पाँच मिलीमीटर मेघालय भारत में है। इससे पहले चेरापूंजी सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान था। विश्व की सबसे ऊंची रेलवे लाइन का निर्माण चीन में किया गया है। चीन के छिंगहाई प्रांत से शुरू होकर तिब्बत के ल्हासा तक फैली इस रेलवे लाइन की ऊंचाई पाँच हज़ार बहत्तर मीटर है। महावेली गंगा श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। एशिया में विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर उत्तर प्रदेश भारत में स्थित है। इसकी लंबाई एक दशमलव तीन किलोमीटर है। इससे पूर्व खड़गपुर सबसे लंबा प्लेटफॉर्म था। चीन विश्व का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश, दूसरा स्थान जापान का है। विश्व का सर्वाधिक समाचार पत्र पढ़ने वाला देश हांगकांग है। विश्व का सर्वाधिक डाकघर वाला देश भारत है। एशिया का सबसे घना बसा द्वीप जावा है। एशिया की सर्वाधिक जूट एवं गन्ना उत्पादक देश क्रमशः बांग्लादेश एवं भारत हैं। एशिया में सर्वाधिक जल विद्युत का विकास जापान में हुआ है। एशिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग लंबाई नौ हज़ार चार सौ अड़तीस किलोमीटर है। यह लेनिनग्राड से व्लादिवोस्टक तक जाता है। एशिया की सबसे लंबी रेलवे सुरंग शिकन जापान जापान में है, जो कि तिरपन दशमलव पचासी किलोमीटर तिरपन दशमलव आठ पाँच किलोमीटर लंबी है। समुद्र तल से इसकी गहराई दो सौ चालीस मीटर है। एशिया का सबसे बड़ा रबर उत्पादक व निर्यातक देश थाईलैंड, मलेशिया और इंडोनेशिया है।
एशिया के देश चीन तंबाकू, गेहूं, चावल आदि के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान रखता है चीन। एशिया के देश जापान को शहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेशम पैदा करने में विश्व में प्रथम स्थान है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक प्राकृतिक रबर उत्पादित करने वाला देश थाईलैंड है। एशिया का सबसे अधिक टिन उत्पादक देश मलेशिया है। टिन के निर्यात में यह विश्व में प्रथम स्थान पर है। मलेशिया के इपोह किंताकेलांग घाटी टिन खनन का प्रमुख केंद्र है। एशिया का सबसे गर्म स्थान मोहनजोदड़ो पाकिस्तान है तथा सबसे ठंडा स्थान बर्खोयांस्क साइबेरिया है, जहां तापमान क्रमशः तिरपन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रहता है मोहनजोदड़ो में, जो कि 26 मई 2010 को था, और माइनस उनहत्तर डिग्री सेल्सियस मिलता है बरखोयांस्क साइबेरिया में। बरखोयांस्क को पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं। लाल सागर एवं भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर स्वेज नहर है। विश्व का सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक देश इंडोनेशिया है। बांडुंग इसका सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक केंद्र है। सिनकोना से कुनैन बनाई जाती है, जो मलेरिया की दवा है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश जापान है। आर्कटिक एवं प्रशांत महासागर को जोड़ने वाला जलडमरू मध्य बेरिंग जलडमरू मध्य अलास्का व कमचटका प्रायद्वीप में है। कमचटका प्रायद्वीप में है। जापान का नागासाकी शहर क्यूशू द्वीप पर स्थित है। जापानी लोगों को चाय अत्यधिक प्रिय है और ये लोग चाय का एक विशेष उत्सव चा नो you मनाते हैं। बेरिंग जलसंधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समानांतर स्थित है। विश्व की सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल पाकिस्तान में है। म्यांमार अपने सुंदर बौद्ध मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत लाओस, थाईलैंड, म्यांमार आते हैं। चलिए अफ्रीका महाद्वीप देखते हैं। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप अफ्रीका है, जो जिब्राल्टर जलसंधि द्वारा यूरोप से पृथक होता है। इससे पूर्व में हिंद महासागर और पश्चिम में अटलांटिक महासागर है। इसे कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट भी कहते हैं। अफ्रीका एकमात्र महाद्वीप है जिससे होकर विषुवत वृत्त, कर्क वृत्त और मकर वृत्त गुजरते हैं। अफ्रीका की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया से होकर विषुवत रेखा गुजरती है और इससे विश्व की सबसे लंबी नदी नील निकलती है, जो सहारा रेगिस्तान से होते हुए भूमध्य सागर में जाकर गिरती है। अफ्रीका में Bushman, Kalahari, Pygmy, Congo basin, Bantu Sahara मरुस्थल में मिलने वाली प्रमुख आदिम जातियां हैं। सहारा में पाई जाने वाली तुआरेग जनजाति विदेशी पर्यटकों के मार्गदर्शक का काम करता है। तेरह सितंबर 2012 को विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने करीब 90 वर्ष से चले आ रहे अल अजीजिया के अधिकतम तापमान अट्ठावन डिग्री सेल्सियस के रिकॉर्ड को निरस्त कर दिया, जिसके कारण अब विश्व का सबसे गर्म स्थान ग्रीनलैंड रैंच मृत्यु घाटी कैलिफोर्निया हो गया, जिसका तापमान छप्पन दशमलव सात डिग्री सेल्सियस है, जिसका मापन 10 जुलाई 1913 ईस्वी को किया गया था। अफ्रीका की कांगो नदी विषुवत रेखा को और लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। अफ्रीका का ट्रांसवाल क्षेत्र जेब्रा और जिराफ जानवरों के लिए विश्वविख्यात है। अफ्रीका के उष्ण घास के मैदान सवाना और शीतोष्ण घास के मैदान वेल्ड कहलाते हैं। अफ्रीका का सबसे लंबा रेल मार्ग केप काहिरा रेल मार्ग है, जो दक्षिण अफ्रीका गणराज्य के केप टाउन नगर के से मिस्र के काहिरा तक नगर तक जाती है।
मिस्र में स्वेज नहर है जो लाल सागर को भूमध्य सागर से मिलाती है। इस नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया, जिसके कारण यूरोप से भारत आने में सात हज़ार किलोमीटर की बचत होती है। इसकी लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर है। मिस्र द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में इस नहर का राष्ट्रीयकरण किया गया है। स्वेज नहर के दक्षिणी छोर पर पोर्ट स्वेज एवं उत्तरी छोर पर पोर्ट सईद पत्तन है। अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में शुतुरमुर्ग चिड़ियाँ मिलती हैं। उत्पादन की दृष्टि से अफ्रीका में किम्बरले खान दक्षिण अफ्रीका और क्षेत्रफल की दृष्टि से ओरापा बोत्सवाना विश्व की सबसे बड़ी हीरे की खान है। विश्व का सबसे विशाल हीरा तीन हज़ार एक सौ छः कैरेट को दक्षिण अफ्रीका की प्रीमियर खान से जनवरी उन्नीस सौ पाँच ईस्वी को सर थॉमस कुलिनान ने खोजा था, इसलिए इसका नाम कुलिनान हीरा रखा गया। उत्तरी अफ्रीका में विश्व का सबसे विशाल मरुस्थल सहारा है जो कि चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर में स्थित है। चाड झील चाड झील चाड झील इस मरुस्थल में स्थित प्रमुख झील है। दक्षिण अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल है। टैफ टैफिलालेट मरु मरुद्यान इसका क्षेत्रफल तेरह हज़ार किलोमीटर स्क्वायर मोरक्को में है। एटलस पर्वत उत्तरी पश्चिमी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। यह अल्जीरिया, ट्यूनीशिया व मोरक्को में पच्चीस सौ किलोमीटर लंबाई में विस्तारित है। यह एक नवीन वलित पर्वत का उदाहरण है। इसकी सर्वोच्च चोटी माउंट टा, टाउबकल है जो दक्षिण पश्चिमी मोरक्को में स्थित है। एबिसिनी पठार अफ्रीका उत्तर पूर्वी भाग हॉर्न ऑफ अफ्रीका में स्थित है। आर्कियन युग की संरचना है। यह पठार मुख्य रूप से इथोपिया में स्थित है। एबिनीसिया इथोपिया का पूर्व नाम इसी पठार के नाम पर पड़ा था। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग को स्वर्ण नगर तथा किम्बरले को हीरों का नगर कहा जाता है। दक्षिण अफ्रीका विश्व के नब्बे प्रतिशत क्रोमियम का उत्पादन करता है। दक्षिण अफ्रीका की न्यायिक राजधानी ब्लॉमफॉन्टेन है। अफ, अफ्रीका में सर्वाधिक चाय उत्पादित करने वाला देश कीनिया है। अफ्रीका में सर्वाधिक जैतून उत्पादित करने वाला देश ट्यूनीशिया है। स्टेनली जलप्रपात कांगो नदी पर और विक्टोरिया प्रपात जाम्बेजी नदी पर स्थित है। नील नदी का उद्गम विक्टोरिया झील है। आवास आसवान बांध आसवान बांध नील नदी पर बना है। मध्य अफ्रीका में बहने वाली जायरे नदी भारी मात्रा में जल अफ्रीका की नदियों से नदियों में सबसे अधिक जल बहाकर अटलांटिक महासागर में ले जाती हैं। इसे इसके अंतिम भाग में कांगो नाम से भी जाना जाता है। जाम्बिया में जाम्बेजी नदी पर निर्मित करीबा बांध से अफ्रीका में सबसे अधिक जल विद्युत पैदा की जाती है। नील नदी पर बसा सबसे बड़ा शहर काहिरा है। दक्षिण अफ्रीका के छह देशों Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania, Zambia और जिम्बाब्वे को फ्रंटलाइन स्टेट्स सीमावर्ती राज्य कहा जाता है।
अब पता कर।
दक्षिण अफ्रीका के छह देशों Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania, Zambia और जिम्बाब्वे को फ्रंट लाइन स्टेट्स सीमावर्ती कहा जाता है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका अफ्रीका के पूर्वी भाग को कहा जाता है। इसमें मुख्य रूप से इथोपिया, सोमालिया एवं जिबूती नामक देश आते हैं। भूमध्य रेखा पर स्थित अफ्रीका महाद्वीप के देश हैं गैबोन, कांगो गणतंत्र, युगांडा, कीनिया तथा सोमालिया हैं। अफ्रीका के प्रमुख खजूर उत्पादक देश मिस्र हैं। मिस्र के किसान फिल्लाह कहलाते हैं। गोल्ड कोस्ट के नाम से जाना जाने वाला देश घाना है। अफ्रीका में सीसल नामक पौधे से जूट पैदा होता है। अफ्रीका को अंध महाद्वीप कहते हैं क्योंकि यह आर्थिक, सामाजिक, औद्योगिक, सांस्कृतिक और शिक्षा के क्षेत्र में काफ़ी पिछड़ा हुआ है। अफ्रीका में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया है। अफ्रीका का सर्वाधिक नगरीकृत देश लीबिया है। इस महाद्वीप में नाइजर नदी को पॉम तेल की नदी कहा जाता है। मिस्र को एशिया और यूरोप महाद्वीप का जंक्शन कहा जाता है। अफ्रीका ही एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिसमें से कर्क व मकर दोनों रेखाएं गुजरती हैं। कांगो देश को वनों का देश कहा जाता है। विश्व में जल विद्युत शक्ति की संभावित क्षमता सबसे अधिक इसी देश में है। किलीमंजारो के पूर्वी ढलानों पर कहवा की कृषि छग्गा जनजाति द्वारा की जाती है। दक्षिणी सूडान अफ्रीका का नवीनतम राष्ट्र है जो यूएनओ का एक सौ तिरानबेवां सदस्य बना है। 9 जुलाई 2011 को यह स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में अस्तित्व में आया। इस ईसाई बहुल देश की राजधानी जुबा है। उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप से चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। उत्तरी अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। उसका क्षेत्रफल दो लाख बयालीस हजार पन चौबीस लाख दो करोड़ बयालीस लाख पचपन हजार किलोमीटर स्क्वायर है। उत्तरी अमेरिका, मध्य अमेरिका एवं कैरिबियन सागर क्षेत्र में कुल उनतीस देश हैं। इसकी खोज चौदह सौ बानबे में कोलंबस द्वारा की गई थी, अतः इसे नई दुनिया कहा जाता है। सौ डिग्री पश्चिमी देशांतर रेखा इस महाद्वीप में के मध्य से गुजरती है। उत्तरी अमेरिका का नाम अमेरिगो वेस्पुस्सी नामक साहसी यात्री के नाम पर अमेरिका पड़ा। पनामा नहर उत्तरी अमेरिका तथा दक्षिणी अमेरिका को जोड़ती है, जिससे अंध या प्रशांत महासागरों के बीच जहाज़ों का यातायात सुगम हो गया है। उत्तरी अमेरिका के मूल निवासियों में रेड इंडियन, एकिस, एस्किमो और इन्यूट आते हैं। एस्किमो का घर बर्फ का बना होता है जिसे इग्लू कहते हैं। वे रेनडियर कुत्ते का उपयोग स्लेज गाड़ी को खींचने में करते हैं। सील मछली की खाल और हड्डी से नाव बनाते हैं जिसे कयाक कहते हैं। उनका हथियार हारपून कहलाता है। उत्तरी अमेरिका का उच्चतम पर्वत शिखर माउंट मैकिनले छः हज़ार एक सौ चौरानवे मीटर अलास्का में है। यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है। उत्तर अमेरिका के पूर्वी तट पर न्यूफाउंडलैंड के दक्षिण पश्चिमी तटीय भाग को ग्रैंड बैंक कहते हैं। यह मत्स्य पालन का प्रमुख केंद्र है। कनाडा की तटीय रेखा की लंबाई विश्व में सबसे अधिक इसकी लंबाई दो लाख दो हज़ार अस्सी किलोमीटर की है। पूर्व में अटलांटिक महासागर के साथ, पश्चिम में प्रशांत महासागर के साथ एवं उत्तर में आर्कटिक महासागर के साथ इसकी तट रेखा है।
तटरेखा की लंबाई में दूसरा स्थान नॉर्वे का है जो कि अट्ठावन हज़ार एक सौ तैंतीस किलोमीटर का है। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण पूर्वी तट मैक्सिको की खाड़ी पर चलने वाले चक्रवात हरिकेन और टोर्नेडो कहलाते हैं। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के मैदान प्रेयरी कहलाते हैं। यूएसए का डेट्रॉयट कार उद्योग का प्रमुख केंद्र है और एक्रोन विश्व का सबसे बड़ा सिंथेटिक रबड़ और टायर बनाने का केंद्र है। कनाडा का मॉन्ट्रियल कागज उद्योग के लिए विश्व प्रसिद्ध है। कनाडा विश्व में सर्वाधिक कागज उत्पादित करने वाला देश है। उत्तरी अमेरिका में कनाडा यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। विश्व में प्रथम स्थान कजाकिस्तान का है। संसार में सीसे और जस्ते का सबसे बड़ा भंडार ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में है।
यहाँ का सुलवियान सुलिवान खान विश्व की सबसे बड़ी सीसा जस्ता खान है। निर्माण प्रक्रिया में जस्ता और सीसा संबद्ध रूप से मिलते हैं, इसीलिए इसे जुड़वा खनिज भी कहा जाता है। यूएसए विश्व का सर्वाधिक मक्का उत्पादित करने वाला देश है। विश्व में सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादित करने वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका है। क्यूबा महाद्वीप को गन्ने का प्रमुख उत्पादक होने के कारण चीनी का कटोरा कहा जाता है। जमैका जमैका केला उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। मैक्सिको का तट कहवा की खेती के लिए उपयुक्त स्थल है। उत्तरी अमेरिका का मैक्सिको विश्व में सर्वाधिक चांदी उत्खनित करने वाला देश है। संयुक्त राज्य अमेरिका के मोंटाना राज्य के बूटी बूटे खान विश्व की सबसे बड़ी तांबे की खान है। कनाडा का वुड वेफुलो बुफेलो नेशनल पार्क विश्व का सर्वाधिक बड़ा पार्क है जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। यह अल्बर्टा प्रांत में स्थित है। उत्तरी अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में ग्रांड सेंट्रल टर्मिनल विश्व का सबसे बड़ा स्टेशन है। विश्व की विख्यात मक्का मंडी संयुक्त राज्य अमेरिका के सेंट लुइस नगर में स्थित है। न्यूयॉर्क में स्थित American Museum of Natural History विश्व का सबसे बड़ा अजायब घर है। उत्तरी अमेरिका में स्थित सुपीरियर झील विश्व की सबसे बड़ी ताजे जल की झील है। यूएसए के पश्चिमी भाग में नमकीन पानी की झील ग्रेट साल्ट लेक स्थित है। यह यूएसए के यूटाह राज्य में स्थित है। सेंट लॉरेंस नदी झीलों से मिलकर विश्व का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग बनाती है। नियाग्रा जलप्रपात ईरी तथा ओरेंट ओंटेरियो झील के मध्य स्थित है, कनाडा एवं यूएसए की सीमा पर। उत्तरी अमेरिका के तट पर लेब्राडोर ठंडी जलधारा एवं गल्फ स्ट्रीम जलधारा बहती है। विश्व में गेहूं की मंडी के नाम से विख्यात नगर विनीपेग कनाडा है। उत्तरी अमेरिका के दो अंतरपर्वतीय पठार कोलोराडो पठार एवं मैक्सिको का पठार है। रॉकी पर्वत की प्रमुख श्रेणियां Cascade, Sierra Nevada, Coast Range, Sierra Madre हैं। फिल्म उद्योग के लिए कैलिफोर्निया का लॉस एंजल्स नगर विश्व प्रसिद्ध है। हॉलीवुड यहीं पर स्थित है। सैन फ्रांसिस्को में सिलिकॉन वैली है जो सॉफ्टवेयर या कंप्यूटर उद्योग के लिए विख्यात है। केप केनावेरल जिस स्थल से अंतरिक्ष यान छोड़े जाते हैं यूएसए के फ्लोरिडा राज्य में अटलांटिक अटलांटिक तट पर अवस्थित है। शिकागो विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है।
उत्तरी अमेरिका की प्रमुख प्रजातियां हैं रेड इंडियन मैक्सिको निवासी हैं जो कि, और नीग्रो पश्चिमी द्वीप समूह पर निवास करती हैं। संसार का सबसे बड़ा बंदरगाह न्यूयॉर्क है। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क में है, जिसका डिजाइन फ्रेडरिक अगस्त बर्थोल्डी ने बनाया था। विश्व सॉरी संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय उद्यान है येलोस्टोन पार्क, जो कि विश्व का प्रथम उद्यान है। संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित एरिजोना तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। संयुक्त राज्य अमेरिका की लोहे की प्रसिद्ध खान है मेसाबी खान। संयुक्त राज्य अमेरिका की सोने की प्रसिद्ध खान है होमस्टेक खान, जो कि दक्षिण डकोटा राज्य में है। सोन संसार में सोने की सबसे बड़ी खान ओंटेरियो कनाडा में है। कनाडा में वायुयानों को झीलों और सागरों में जमी बर्फ पर भी उतार दिया जाता है, क्योंकि यहाँ वायुयान को उतारना आसान होता है। इसे स्की वायुयान कहा जाता है। ब्लू हिल ब्लू हिल तथा ग्रीन हिल नामक पहाड़ियाँ संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित हैं। हवाई हवाई द्वीप समूह संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी होनोलुलु ओआहू द्वीप पर स्थित है। पनामा शहर पनामा नहर सॉरी पनामा नहर के दो बंदरगाह कोलन और पनामा हैं। कनाडा के क्यूबेक प्रांत फ्रेंच भाषी क्षेत्र है। इसे देश के अंदर देश का दर्जा प्राप्त है। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तरी अमेरिका का सबसे बड़ा नगर मैक्सिको सिटी है। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण दक्षिणी कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी डेथ वैली अभिनीत अब अभिनति सिंक्लाइंड वैली के उदाहरण हैं। मृतक घाटी में ग्रीष्मकालीन तापमान 55 से 56 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है। चलिए यूरोप महाद्वीप देखते हैं। यूराल यूराल एवं काकेशस पर्वत एशिया महाद्वीप को यूरोप से पृथक करता है। इस महाद्वीप में छियालीस देश हैं। यह विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप है। यूरोप का प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप भी कहा जाता है। यूरोप महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से ऑस्ट्रेलिया को छोड़कर अन्य सभी महाद्वीपों से छोटा है। यूरोप महाद्वीप उत्तर में उत्तरी ध्रुव सागर, दक्षिण में भूमध्य सागर और काला सागर तथा पश्चिम में अंध महासागर से घिरा है। यूरोप का सर्वोच्च शिखर एलु एल्बुर्ज 5642 मीटर रूस में स्थित है। आल्प्स की सबसे ऊंची चोटी माउंट ब्लैक 4810 मीटर फ्रांस में स्थित है। आल्प्स की मैटरहॉर्न 4478 मीटर चोटी स्विट्जरलैंड एवं इटली की सीमा पर है। यूरोप महाद्वीप की सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी डेन्यूब है, जो कि 2842 किलोमीटर लंबी ऑस्ट्रिया, बुल्गारिया, चेक, स्लोवाकिया, युगलस युगोस्लाविया और रोमानिया से होकर बहती हुई यूक्रेन की सीमा के निकट काला सागर में गिरती है। डेन्यूब नदी के तट पर बुडापेस्ट, बुखारेस्ट, वियना और बेलग्रेड बंदरगाह स्थित है। यूरोप की सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी तीन हज़ार छः सौ अड़सठ किलोमीटर की है। इसे डॉन नदी में मिला दिया गया है। इससे काला सागर से होकर समुद्री जहाज महाद्वीप के भीतरी भागों में जाने लगे हैं।
यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नगर लंदन है, जो टेम्स नदी के तट पर बसा है। फ्रांस की राजधानी पेरिस है, जो सीन नदी के तट पर बसा है। यह विश्व का सुंदर नगर माना जाता है। इसे फैशन की नगरी भी कहा जाता है। कॉन फ्रांस का एक प्रमुख शहर है, जो कॉन फिल्म फेस्टिवल के लिए जाना जाता है। यूरोप के यूक्रेन गणराज्य विश्व का प्रमुख गेहूं उत्पादक क्षेत्र है, जो विश्व का अन्न भंडार या रोटी का रोटी की डलिया कहलाता है। इटली विश्व का सर्वाधिक अंगूर व जैतून उत्पादक देश है। राइन नदी का जलमार्ग यूरोप का सर्वाधिक व्यस्त अंतःस्थलीय जलमार्ग है। जर्मनी में अवस्थित ब्लैक फॉरेस्ट राइन नदी के किनारे स्थित है। यूरोप का सबसे महत्वपूर्ण रेल मार्ग ओरिएंट रेल मार्ग है, जो फ्रांस के पेरिस नगर से टर्की के कुस्तुनतानिया नगर के मध्य के मध्य तक जाती है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सर्वाधिक बड़ा देश रूस यूरोप महाद्वीप में स्थित है। शैंपेन शराब विश्व में सबसे अधिक फ्रांस में बनती है। फ्रांस सुरा और सुंदरियों का देश है, देश भी कहा जाता है। यूरोप के अधिकांश देश को तीन ओर से सागरों द्वारा घिरा होने के कारण प्रायद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। यूरोप के फिनलैंड को झीलों का देश कहते हैं। यूरोप का ब्लैक फॉरेस्ट और जॉर हॉर्ज पर्वत भ्रंशोत पर्वत है। इटली के यूरोप का भारत कहा इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है, क्योंकि यह भी भारत की तरह कृषि प्रधान देश है। यहाँ हिमालय की तरह आल्प्स पर्वत है। यूरोप में जल विद्युत का सर्वाधिक विकास इटली एवं स्वीडन में हुआ है। फ्रांस को वाइन यार्ड और नॉर्वे को फियोर्ड तटों का देश कहते हैं। इंग्लिश चैनल फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से अलग करता है। डोवर जलडमरू मध्य से जाने वाली चैनल सुरंग यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को जोड़ती है। इस रेलवे सुरंग की कुल लंबाई पचास दशमलव चार पाँच किलोमीटर है। इसकी गहराई पचहत्तर मीटर है। इसकी शुरुआत छः मई उन्नीस सौ चौरानबे को हुआ और चौदह नवंबर उन्नीस सौ चौरानबे से यात्री सेवा की शुरुआत हुई। गल्फ स्ट्रीम जलधारा यूरोप का गर्म कंबल के उपनाम से जाना जाता है। स्विट्जरलैंड को यूरोप का खेल का मैदान प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप कहा जाता है। यूरोप का मरीज तुर्की को कहते हैं। यह काला सागर एवं भूमध्य सागर के मध्य अवस्थित है। मरमरा सागर तुर्की के एशियाई भाग को एवं यूरोपीय भाग को अलग करता है। तुर्की की राजधानी अंकारा यूरोपीय भूभाग पर अवस्थित है। नीदरलैंड ने उत्तरी सागर के तट के साथ साथ बड़े बड़े तटबंध बनाकर समुद्र से भूमि प्राप्त की है। इन तटबंधों को डाइक कहते हैं। इस प्रकार प्राप्त भूमि को पोल्डर कहते हैं। आल्प्स पर्वत का सर्वाधिक विस्तार स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड और इटली के बीच ग्रेट सेंट बर्नार्ड दर्रा मार्ग प्रदान करता है। ऑस्ट्रिया एवं इटली के बीच ब्रेनर दर्रा मार्ग प्रदान करता है। पेरीनीज पर्वत फ्रांस एवं स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला पर्वत है। विश्व का सबसे लंबा भूमिगत रेलवे मार्ग लंदन और पेरिस को जोड़ता है। पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। फ्रांस की सीन नदी इंग्लिश चैनल में गिरती है। फ्रांस को भूमि व जलवायु की दृष्टि से लघु यूरोप कहा जाता है। फ्रांस यूरोप का एकमात्र देश है जो खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर है। इसे किसानों का देश एवं समुद्रों की रानी भी कहते हैं। नॉर्वे के स्वेलबार्ड द्वीप में अंतर्राष्ट्रीय बीज भंडार बनाया गया है।
ग्रेट ब्रिटेन के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड सम्मिलित हैं, जो क्रमशः इसके पूर्वी, पश्चिमी और उत्तरी भाग हैं। उत्तरी आयरलैंड सहित ग्रेट ब्रिटेन को यूनाइटेड किंगडम कहते हैं। इंग्लिश चैनल व डोवर जल संधि द्वारा यह यूरोप की मुख्य भूमि से अलग है। जॉर्जिया, आर्मेनिया व अजरबैजान को संयुक्त रूप से काकेशस का राज्य कहा जाता है। काकेशस राज्य कहा जाता है। मॉस्को को पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है। ये हैं कैस्पियन सागर, काला सागर, बाल्टिक सागर, खेत सागर व लडोगा झील है। एंटवर्प बेल्जियम विश्व का हीरा व्यापार का सबसे बड़ा केंद्र है। अंटार्कटिक अंटार्कटिक महाद्वीप से चलिए देखते हैं। अंटार्कटिक महाद्वीप की खोज कैप्टन जेम्स क्लार्क रॉस ने 1911 ईस्वी में की थी। अंटार्कटिक महाद्वीप विश्व का पांचवा बड़ा द्वीप है। यह दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह वैज्ञानिकों को पृथ्वी के बारे में अधिक जानकारी देने के अनोखे अवसर प्रदान करता है, इसलिए इसे विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहते हैं। दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के लगभग केंद्र में स्थित है। अंटार्कटिक की भूमि तीन महासागरों हिंद महासागर, प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर से घिरी है। इन महासागरों के दक्षिणी छोर को दक्षिणी महासागर या अंटार्कटिक महासागर कहते हैं। वेडेल सागर व रॉस सागर अंटार्कटिक महासागर के ही भाग हैं। इसका ताप चार डिग्री सेल्सियस से कम रहता है। इस महाद्वीप की खोज का सर्वप्रथम प्रयास अंग्रेज नाविक जेम्स कुक के द्वारा किया गया, लेकिन वह इसके मुख्य भूमि तक नहीं पहुंच पाए। इस महाद्वीप की मुख्य भूमि की खोज करने का श्रेय फेबियन वेलिंगशॉसेन को जाता है, जिसने 1820 ईस्वी में वोस्टॉक नामक जहाज पर सवार होकर इसके मुख्य भूमि तक पहुंचा। अंटार्कटिक का अंठानवे प्रतिशत भाग सदा बर्फ से ढका रहता है। पूर्णतः हिमाच्छादित रहने के कारण इसे श्वेत महाद्वीप भी कहा जाता है। दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति नॉर्वे निवासी एमंडसन 1911 ईस्वी था, 1911 में पहुंचे थे। शीत ऋतु और ग्रीष्म ऋतु में महाद्वीप को अलग अलग आकार होने के कारण इसे गतिशील महाद्वीप भी कहा जाता है। क्वीन मोड पर्वत श्रेणी इस महाद्वीप को दो बराबर भागों में बांटती है। यहाँ की सर्वोच्च चोटी बिंसन मासिफ दो की पाँच हज़ार एक सौ चालीस मीटर की है। माउंट एरेबस अंटार्कटिका का अकेला सक्रिय ज्वालामुखी है। विश्व में सबसे कम तापमान अंटार्कटिक के वोस्टॉक में रिकॉर्ड किया गया था, जो माइनस नवासी दशमलव दो डिग्री सेल्सियस है। अंटार्कटिक में पोल ऑफ कोल्ड में विश्व का न्यूनतम वार्षिक तापमान मिलता है। सूर्य के उत्तरायण के बाद अंटार्कटिक में छः महीने तक रात होती है, जबकि सूर्य के दक्षिणायन के बाद यहाँ छः महीने तक दिन रहता है। लाइकेन व मॉस अंटार्कटिक की मुख्य वनस्पति हैं। यहाँ की क्रिल मछली झुंडों में रहती हैं। अंटार्कटिक भारत से चलिए क्वेश्चंस देखते हैं। डॉक्टर गिरिराज सिरोही बुलंदशहर उत्तर प्रदेश दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम भारतीय थे। भारत ने अपना अंटार्कटिक अभियान उन्नीस सौ इक्यासी से बयासी ईस्वी में प्रारंभ किया। भारत का पहला अंटार्कटिक अभियान दल डॉक्टर सईद जहूर कासिम के नेतृत्व में 9 जनवरी उन्नीस सौ बयासी को शुरू किया गया था। भा, भारत ने अंटार्कटिक में अपना पहला शोध केंद्र रिसर्च स्टेशन दक्षिणी गंगोत्री उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित किया, जो अब नष्ट हो गया है।
उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में दूसरे भारतीय शोध केंद्र मैत्री की स्थापना हुई। लॉर्समन हिल्स के में भारत ने अपना तीसरा अनुसंधान केंद्र भारती स्थापित किया है। दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप चलिए देखते हैं। दक्षिणी अमेरिका का अधिकांश विस्तार दक्षिणी गोलार्ध में है। यह विश्व का चौथा बड़ा महाद्वीप है। इसका क्षेत्रफल एक करोड़ सतहत्तर लाख अट्ठानबे हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है। यह संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है। प्रशांत और अटलांटिक महासागर के बीच अवस्थित यह महाद्वीप पनामा जल संधि द्वारा उत्तरी अमेरिका से मिला हुआ है। इस महाद्वीप के दक्षिणी भाग में टेरा डेल फ्यूगो नामक द्वीप है, जो मुख्य भूमि से मैगलन जल संधि के द्वारा अलग होता है। इसका दक्षिणतम सिरा हॉर्न अंतरीप है। दक्षिणी अमेरिकी देश ब्राजील की सीमा चिली और इक्वाडोर को छोड़कर शेष सभी दक्षिणी अमेरिकी देशों की सीमा से मिलती है। भूमध्य रेखा पर स्थित दक्षिणी अमेरिका के देश हैं इक्वाडोर, कोलंबिया एवं ब्राजील। दक्षिणी अमेरिका में पेरू बोलीविया सीमा पर विश्व की सबसे अधिक ऊंची नौकायन झील टीका टिटिकाका 3811 मीटर ऊंचाई पर है। यह बोलीविया पठार पर स्थित है। दक्षिण अमेरिका के ब्राजील में बहने वाली अमेजन नदी विश्व में अपवाह क्षेत्र की दृष्टि से प्रथम नदी है और इसे महादेश की सबसे लंबी नदी है। इस महादेश की सबसे लंबी नदी भी है। यह नदी बेसिन ब्राजील के कुछ भागों, पेरू के कुछ भागों, बोलिविया, इक्वाडोर, कोलंबिया तथा वेनेजुएला के कुछ छोटे भाग से अपवाहित होती है। अमेजन बेसिन के लोगों का मुख्य आहार मेनियाक है, जिसे कसावा भी कहते हैं। यह आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है। यहाँ के कुछ लोग मलोका कहे जाने वाले बड़े अपार्टमेंट जैसे घरों में रहते हैं, जिनकी छत तीव्र ढलान वाली होती है। अमेजन बेसिन का परजीवी पौधा बोमरी ब्रोमीलायड एक विशेष प्रकार का पौधा है जो अपनी पत्तियों में जल को संचित रखता है। मेढक जैसे प्राणी इस इन जल के पॉकेट का उपयोग करके अंडा देने के लिए करते हैं। टू, टूकन अमेजन बेसिन में पाए जाने वाला पक्षी है। वेनेजुएला में कैरो नदी ओरिनोको नदी की सहायक पर स्थित एंजिल नामक झरना विश्व का सबसे ऊंचा झरना है, जो कि नौ नौ सौ उन्यासी मीटर है। यह गुआना पठार में स्थित है। दक्षिणी अमेरिका में चिली अर्जेंटीना सीमा पर विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी ओजेस डेल सलाडो एंडीज पर्वतमाला में स्थित है। दक्षिणी अमेरिका के वर्षावन का स्थानीय नाम सिल्वास है। दक्षिण अमेरिका के अमेजन द्रोणी के वनों में वाल, वालसा नामक संसार की सबसे हल्की लकड़ी मिलती है। एंडीज पर्वतों के पूर्वी ढलानों के वनों को मोन्टाना कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका में पाया जाने वाला कैंडोर पक्षी संसार का सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है। रिया ना उड़ सकने वाला पक्षी है। अफ्रीका के शुतुरमुर्ग एवं ऑस्ट्रेलिया के एमू की तरह। प्यूमा एवं जागुआर दक्षिणी अमेरिका का शिकारी जानवर है। ये बंदरों और पेड़ों पर रहने वाले दूसरे जीवों का शिकार करते हैं। एंडीज पर्वतमाला के ऊंचे भागों में लामा पाया जाता है, जो बोझ ढोने के काम आता है। ग्वानको एक प्रकार का जंगली लामा है, जो पेंटागोनिया के मरुस्थल में पाया जाता है। इस महाद्वीप के बोला बोलीविया राज्य की राजधानी लापाज विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई समुद्र तल से तीन मीटर पर स्थित राजधानी नगर है। इस महादेश का सबसे बड़ा नगर रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील है। दक्षिणी अमेरिका में गुयाना, ब्राज़ील और पेटागोनिया के पठार हैं। दक्षिणी अमेरिका के अर्जेंटीना में विस्तृत घास के मैदान को पंपास कहते हैं। पंपास को अर्जेंटीना का हृदय कहते हैं। पंपास क्षेत्र में पोषक तत्वों के से भरपूर अल्फा अल्फा नामक घास उगाई जाती है। दक्षिणी अमेरिकी के वनों से रबड़, सिनकोना, चंदन, कार्नोबा आदि वस्तुएं प्राप्त होती हैं। ब्राज़ील रबड़ के पेड़ का मूल स्थान है। रबड़ के बागानों को ब्राज़ील के में फेजेंडा कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका में अर्जेंटीना सर्वाधिक सूरजमुखी के बीज उत्पादित करता है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। गेहूं की चंद्राकार पेटी भी अर्जेंटीना में स्थित है। दक्षिणी अमेरिका में ब्राज़ील सर्वाधिक कोको उत्पादक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। दक्षिणी अमेरिका का ब्राज़ील विश्व में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादित करने वाला देश है। ब्राज़ील में कहवा के बागों को फजेंडा कहते हैं। दक्षिणी अमेरिका में ब्राज़ील सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादक देश है। विश्व में इसका दूसरा स्थान है। दक्षिणी अमेरिका में ब्राज़ील सर्वाधिक मैंगनीज उत्पादक देश है। विश्व में इसका तीसरा स्थान है। चिली का चूकी का माता तांबा खान दक्षिणी अमेरिका के एंडीज पर्वत पर 3000 मीटर की ऊंचाई पर है। इसे विश्व की तांबा राजधानी भी कहा जाता है। दक्षिणी अमेरिका में ब्राज़ील सर्वाधिक मैंगनीज उत्पादन करता है। ब्राज़ील की अमापा खान संसार में मैंगनीज की सबसे बड़ी खान है। ए, एटाबिरा ब्राज़ील की मुख्य लौह अयस्क खनन केंद्र है। दक्षिण अमेरिका के सर्वाधिक मक्का उत्पादक देश अर्जेंटीना है। सर्वाधिक कहवा उत्पादक देश ब्राज़ील है और सर्वाधिक तेल उत्पादक देश वेनेजुएला व कोलंबिया तथा सर्वाधिक तांबा उत्पादक देश चिली है। एंडीज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी एकांकागुआ 6960 मीटर ऊंची ऊंची है। एंडीज विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है। यह लगभग 7200 किलोमीटर लंबी है। एंडीज के उत्तर पश्चिम में आटाकामा मरुस्थल है। दक्षिण अमेरिका में मध्यवर्ती भाग में उत्तरी चिली में स्थित अरीका विश्व का शुष्कतम स्थान है। अर्जेंटीना के विशाल पशु फार्मों को एंटासिया सॉरी एक्टांसिया और यहाँ के पशुपालकों को ग्वांको कहते हैं। आटाकामा मरुस्थल में नाइट्रेट के भंडार हैं, जहां वर्षा का न होना वरदान ही सिद्ध हुआ है। विश्व में कहवा का पात्र ब्राज़ील है और विश्व में कहवा की मंडी साओ पोला साओ पाउलो है। दक्षिण अमेरिका का कहवा निर्यात करने वाला प्रमुख सेंटोस पत्तन है। अर्जेंटीना का प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र चैका चैको का मैदान है। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश पेरू है। विश्व का सबसे सबसे बड़ा मांस निर्यातक देश अर्जेंटीना है। दक्षिण अमेरिका का वह स्थान जहां जाड़ों में वर्षा होती है मध्य चिली है। दक्षिण अमेरिका का उष्ण मरुस्थल पेंटागोनिया है। ब्राजील का सांटोस बंदरगाह कॉफ़ी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। दक्षिण अमेरिका का सर्वाधिक नगरीकृत देश उरुग्वे है। बोलीविया बोलीविया दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा मरुस्थल रुद्ध देश है। इक्वाडोर का गैलापेगोस द्वीप ओलिवर रिडले टर्टल का प्राकृतिक प्रजनन स्थल है। दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तटवर्ती क्षेत्रों में समुद्री पक्षियों से प्राप्त खाद को गुआनो कहते हैं, जो फास्फोरस का समृद्ध स्रोत होता है।
चलिए ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप देखते हैं। यह सबसे छोटा महाद्वीप है जो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। मकर वृत्त इसके मध्य से गुजरता है। इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहते हैं। न्यूजीलैंड एवं ऑस्ट्रेलिया की खोज ओबेल तस्मान 1642 एवं 1644 ने की थी। सत्रह सौ अड़सठ में इंग्लैंड से कैप्टन कुक प्रथम बार ऑस्ट्रेलिया गया एवं सत्रह सौ उन्यासी तक उसने तीन बार ऑस्ट्रेलिया की यात्रा की। इसे भी ऑस्ट्रेलिया के खोजकर्ता के रूप में जाना जाता है। उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभ तक ऑस्ट्रेलिया का संबोधन New England, New South Wales तथा बोटानी था। मैथ्यू फील्डर्स ने सर्वप्रथम इस महाद्वीप की पूरी परिक्रमा जहाज से की एवं उसी ने सर्वप्रथम इसका नाम ऑस्ट्रेलिया रखा। इस महाद्वीप में बाईस देश हैं। ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों को एबोर्जिन्स कहते हैं, एबोर्जिन्स कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच टॉरेस जल संधि है। ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख पर्वत श्रृंखला ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। इस पर्वत श्रेणी और महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर कोसियोको है, कोसियोसिस्को है, जो कि दो हज़ार दो सौ अट्ठाईस मीटर ऊंचा है। ऑस्ट्रेलिया की विश्वविख्यात सोने की खानें कालगुर्ली और कूलगार्डी हैं। ऑस्ट्रेलिया विश्व प्रसिद्ध मैरिनो ऊन का प्रमुख उत्पादक देश है। यह विश्व में सर्वाधिक ऊन निर्यातक देश भी है। दूसरा स्थान ऊन निर्यातक में दक्षिण अफ्रीका का है। ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्रों पर काम करने वाले मजदूरों को जेकारू कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेल मार्ग है जो पर्थ से सिडनी के मध्य स्थित है। मर्रे डार्लिंग की घाटी ऑस्ट्रेलिया का सबसे प्रमुख कृषि क्षेत्र है। यह उपजाऊ भूमि रेविरीना कहलाती है। यूरेनियम के उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया का विश्व में तीसरा स्थान है। ऑस्ट्रेलिया विश्व में सर्वाधिक बॉक्साइट उत्खनन करने वाला देश है। वर्षा की कमी के कारण ऑस्ट्रेलिया के मध्यवर्ती निम्न भूमि में अनेक गहरे कुएं खोदे गए हैं जिनसे अपने आप बड़े वेग से पानी ऊपर निकलता रहता है। ये उत्सृत कूप ऑस्ट्रिशन वेल्स, आर्टेसियन वेल्स कहलाते हैं। इन कूपों का विस्तृत क्षेत्र ग्रेट आर्टिजन बेसिन कहलाता है। ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड राज्य के उत्तर पूर्वी तट के साथ साथ समुद्र में एक प्रवाल भित्ति है जिसे ग्रेट बैरियर रीफ कहते हैं। इस प्रवाल भित्ति का निर्माण प्रवाल नामक छोटे छोटे जीवों के अस्थि पंजरों कोरल पोलिप्स के लगातार जमाव से हुआ है। जस्ता अयस्क उत्पादित करने में ऑस्ट्रेलिया का स्थान विश्व में तीसरा है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तटीय क्षेत्र में प्रख्यात मूंगे की चट्टानें ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है। ऑस्ट्रेलिया विश्व में सर्वाधिक सीसा अयस्क उत्खनन करने वाला देश है। ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी क्षेत्र का मैदान कारपेंट्रिया का मैदान कहलाता है। इस महाद्वीप का प्रमुख मरुस्थल है गिब्सन और विक्टोरिया। ऑस्ट्रेलिया के प्रमुख गेहूं उत्पादक प्रदेश हैं न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को the land of golden fleece, land of kangaroo, प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्व में स्थित न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहते हैं। न्यूजीलैंड में एमू और कोकाबर्रा नामक पक्षी पाए जाते हैं। एमू की टांगें लंबी होती हैं और इसे पंख नहीं होते, इस कारण यह खूब तेज दौड़ सकती है लेकिन उड़ नहीं सकती। कोकाबर्रा को लॉफिंग जैकॉस भी कहते हैं।
प्लैटिपस। प्लैटिपस ऑस्ट्रेलिया का विचित्र जंतु है जो दौड़ता है, जमीन में सुरंग बनाता है और पानी में तैरता है। चार पैरों वाला यह जीव अंडा देता है। कोयाला ऑस्ट्रेलिया का धानी प्राणी वर्ग का दूसरा प्रमुख जानवर है। कोयाला पेड़ों पर रहता है और यूकेलिप्टस की पत्तियां खाता है। यह रात को जागता है और दिन के समय ऊँघता या फिर सोता है। नकल करने में कुशल पक्षी लायर बर्ड ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। यह दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्ते के भौंकने तथा गुजरती गुजरती हुई कारों के हॉर्न की आवाज़ की नकल कर लेता है लॉयर बर्ड।
न्यूजीलैंड के दोनों प्रमुख द्वीप कुक जलसंधि द्वारा एक दूसरे से अलग हुए हैं। न्यूजीलैंड की सर्वोच्च चोटी माउंट कुक, जिसकी ऊंचाई 3724 मीटर है। यहाँ के मूल निवासी माओरी कुक शिखर को ओरंगो कहते हैं। कीवी न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है। चलिए दोस्तों, अगला टॉपिक जलमंडल देखते हैं। संपूर्ण पृथ्वी का तीन बट तीन बटा चार भाग लगभग इकहत्तर प्रतिशत पर जलमंडल का विस्तार है। उत्तरी गोलार्ध का साठ दशमलव सात प्रतिशत और दक्षिणी गोलार्ध का अस्सी दशमलव नौ प्रतिशत भाग महासागरों से ढका है। पृथ्वी पर उपस्थित जल की कुल मात्रा का सत्तानबे दशमलव पाँच प्रतिशत जल महासागरों में है, जो कि खारा है। जल राशि का मात्र ढाई प्रतिशत भाग ही स्वच्छ जल या मीठा जल है। धरातल पर गिरने वाले जल का लगभग उनसठ प्रतिशत भाग महासागरों एवं अन्य स्थानों से वाष्पीकरण के द्वारा वायुमंडल में चला जाता है। शेष भाग धरातल में बहता है, जो भूमि के में रिस जाता है और कुछ भाग हिम नदी का रूप ले लेता है। महासागरीय जल के दो महत्वपूर्ण गुण हैं, तापमान और लवणता। जलमंडल हाइड्रोस्फीयर का वह बड़ा भाग जिसकी कोई निश्चित सीमा न हो महासागर कहलाता है। भूगोलविदों ने पृथ्वी के महासागरीय भाग को चार महानगरों में विभाजित किया है। उनके नाम हैं प्रशांत, अटलांटिक, हिंद एवं आर्कटिक और सबसे बड़ा प्रशांत महासागर है। महासागरों की औसत गहराई 3800 मीटर तथा स्थल की औसत ऊंचाई 840 मीटर होती है। स्थल की ऊंचाई तथा महासागरों की गहराई को उच्चतामितीय वक्र हाइसोग्राफ हाइपसगो हेप्सोग्राफिक मेट्रिक कर्व द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। समुद्र जल जलमंडल का वह बड़ा भाग जो तीन तरफ जल से घिरा हो और एक तरफ महासागर से मिला हो समुद्र कहलाता है। खाड़ी समुद्र का स्थल स्थलीय भाग में प्रवेश कर जाने पर जो इस जल क्षेत्र बनता है उसे खाड़ी कहते हैं। बे इसका दो किनारा स्थल से घिरा होता है और एक तरफ टापुओं का समूह होता है और दूसरी तरफ का मुहाना समुद्र से मिला होता है। सामान्यतः महा महासागरीय जल का तापमान लगभग पाँच डिग्री सेल्सियस से तैंतीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है। महासागरीय जल की सतह का औसत दैनिक तापांतर नगण्य होता है, लगभग एक डिग्री सेल्सियस का।
महासागरीय जल का उच्चतम वार्षिक तापक्रम अगस्त में एवं न्यूनतम वार्षिक तापक्रम फरवरी में अंकित किया जाता है। आकार के में अंतर के कारण अटलांटिक महासागर में वार्षिक तापांतर प्रशांत महासागर की अपेक्षा अधिक होता है। उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण गोलार्ध की तुलना में तापांतर अधिक होता है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीपीय शेल्फ आर्कटिक महासागर में साइबेरियन शेल्फ है। चलिए विश्व के दस सबसे बड़ी तटीय सीमा वाले देश देखते हैं। कनाडा दोस्तों जो कि दो लाख दो लाख दो हज़ार अस्सी किलोमीटर लंबाई है तटीय सीमा, और नॉर्वे की अट्ठावन हज़ार एक सौ तैंतीस किलोमीटर और इंडोनेशिया की चौवन हज़ार सात सौ बीस किलोमीटर, रूस की है सैंतीस हज़ार छः सौ तिरपन किलोमीटर, फिलीपींस की है छत्तीस हज़ार दो सौ नवासी किलोमीटर, जापान की है दोस्तों उनतीस हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर, ऑस्ट्रेलिया की है पच्चीस हज़ार सात सौ साठ किलोमीटर, यूएसए की है दोस्तों उन्नीस हज़ार नौ सौ चौबीस किलोमीटर, अंटार्कटिक की है दोस्तों सत्रह हज़ार नौ सौ अड़सठ किलोमीटर, न्यूजीलैंड की है पंद्रह हज़ार एक सौ चौंतीस किलोमीटर और चीन की है चौदह हज़ार एक पाँच सौ किलोमीटर। तो सबसे ज़्यादा है दोस्तों कनाडा की और सबसे दस ग्यारहवें नंबर पर है चौदह हज़ार पाँच सौ किलोमीटर जिस चीन की है। पचहत्तर सौ किलोमीटर तटीय लंबाई के साथ भारत विश्व में सोलहवें स्थान पर आता है। चलिए कुछ महत्वपूर्ण गर्त देख लेते हैं। मेरियाना मेरियाना गर्त की गहराई है दोस्तों ग्यारह हज़ार बाईस मीटर लगभग और इसकी स्थिति है प्रशांत महासागर में। टोंगा गर्त की गहराई है नौ हज़ार मीटर और इसकी स्थिति प्रशांत महासागर में है। मिंडनाओ मिंडनाओ गर्त की गहराई दस हज़ार पाँच सौ मीटर की है, इसकी स्थिति प्रशांत महासागर में है। प्यूर्टो रिको की गहराई आठ हज़ार तीन सौ बानवे मीटर की है और इसकी स्थिति अटलांटिक महासागर पश्चिमी द्वीप समूह पर है। रोमसे रोमसे गर्त की गहराई है दोस्तों सात हज़ार दो सौ चौवन मीटर की और इसकी स्थिति है दक्षिणी अटलांटिक महासागर में। सुंडा सुंडा गर्त की गहराई है आठ हज़ार एक सौ बावन मीटर की, इसकी स्थिति है पूर्वी हिंद महासागर जावा द्वीप पर। वर्तमान में लगभग सत्तावन गर्तों की खोजा गया है, जिनमें से बत्तीस प्रशांत महासागर में है, उन्नीस अटलांटिक महासागर में और छः हिंद महासागर में है। महाद्वीप शेल्फों पर लंबे समय तक प्राप्त स्थूल तलछटी अवसाद जीवाश्मी ईंधनों के स्रोत बनते हैं। महाद्वीपीय शेल्फ प्रत्येक महाद्वीप का विस्तृत सीमांत होता है जो अपेक्षाकृत उथले समुद्रों तथा खाड़ियों से घिरा होता है। शेल्फ अत्यंत तीव्र ढाल पर समाप्त होता है। इसकी औसत प्रवणता एक डिग्री या उससे कम होती है। विश्व के दस सबसे बड़े जल क्षेत्रफल वाले देश देखते हैं। कनाडा कनाडा की है दोस्तों आठ लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर। रूस का है सात हज़ार दो सौ सात हज़ार सॉरी सात लाख बीस हज़ार पाँच सौ अस्सी किलोमीटर स्क्वायर जल क्षेत्रफल क्षेत्रफल है इसका। और यूएसए का जल क्षेत्रफल है चार लाख सत्तर हज़ार एक सौ इकतीस किलोमीटर स्क्वायर भारत का है, तीन लाख चौदह हज़ार सत्तर किलोमीटर स्क्वायर चीन का है। जल क्षेत्रफल एक लाख सैंतीस हज़ार साठ किलोमीटर स्क्वायर ईरान का है, एक लाख सोलह हज़ार छः सौ किलोमीटर इथियोपिया का है, एक लाख चार हज़ार तीन सौ किलोमीटर स्क्वायर और कोलंबिया का है दस हज़ार एक लाख दो सौ दस किलोमीटर स्क्वायर। इंडोनेशिया का है तिरानवे हज़ार किलोमीटर स्क्वायर और कांगो का है सतहत्तर हज़ार आठ सौ दस किलोमीटर स्क्वायर। इसके कुल क्षेत्रफल का आठ दशमलव नौ प्रतिशत भाग पर जल है। यहाँ किसी भी देश में स्थित सभी प्रकार के जल भाग को जोड़ा गया है, जैसे उस देश में स्थित नदी, झरना, झील आदि, तालाब आदि को जोड़ा गया है। महाद्वीपीय ढाल की औसत गहराई 200 मीटर से 3000 मीटर के बीच होती है। लवणता को प्रति हजार में व्यक्त करते हैं। समुद्री जल की औसत लवणता लगभग पैंतीस हज़ार होती, पैंतीस हज़ार, पैंतीस प्रति हज़ार होती है। चौबीस दशमलव सात प्रतिशत की लवणता को खारे जल को सीमांकित करने का उच्च सीमा माना जाता है। समान खारेपन वाले स्थानों को मिलाकर खींची गई रेखा को समलवण रेखा आइसोहेलाइन कहते हैं। 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 10 डिग्री से 30 डिग्री दक्षिण अक्षांशों के मध्य सबसे अधिक लवणता पाई जाती है। तुर्की की वान झील की लवणता सबसे अधिक है, तैंतीस प्रतिशत और सॉरी तीन सौ तीन सौ तीस प्रतिशत है और दूसरा मृत सागर की है दो सौ अड़तीस प्रतिशत। लवणता साधारणतः गहराई के साथ बढ़ती है तथा इस एक स्पष्ट क्षेत्र जिसे हेलोक्लाइन कहा जाता है में यह तीव्रता से बढ़ती है। समुद्री जल की बढ़ती लवणता उसके घनत्व को बढ़ाती है। उच्च लवणता वाला समुद्री जल प्रायः कम लवणता वाले जल के नीचे बैठ जाता है। भूमध्य सागर की लवणता उच्च वाष्पीकरण के कारण अधिक होती है। गाई ऑट स्पॉट शीर्ष वाले समुद्री पर्वतों को गाई ऑट कहते हैं। प्रशांत महासागर में गुआम गुआम द्वीप के समीप स्थित मेरियाना गर्त सबसे गहरा गर्त है। इसकी गहराई लगभग 11 किलोमीटर 1122 मीटर है। इसे चैलेंजर गर्त भी कहते हैं। जल शोल जलमग्न उत्थान का वह भाग जहां जल की गहराई छिछली होती है शोल कहलाता है। यह प्रवाल से बना नहीं होता। ग्रेट बैरियर रीफ यह ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड के समीप संसार की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति है। यह यह प्रशांत महासागर में है। प्रशांत महासागर यह अपने संलग्न समुद्रों के साथ धरातल का एक तिहाई भाग ढकता है। इसके क्षेत्रफल है सोलह करोड़ सत्तावन लाख तेईस हज़ार सात सौ चालीस वर्ग किलोमीटर का है। इसकी आकृति त्रिभुजाकार है एवं क्षेत्रफल संपूर्ण स्थल के क्षेत्रफल से अधिक है। इसके शीर्ष बेरिंग जलडमरू मध्य पर व आधार अंटार्कटिक महाद्वीप पर है। भूमध्य रेखा पर इसकी लंबाई सोलह हज़ार किलोमीटर में से भी अधिक है। इसके पश्चिम में एशिया तथा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, पूरब में उत्तरी एवं दक्षिणी अमेरिका तथा दक्षिण में अंटार्कटिक महाद्वीप है। प्रवाल भित्तियां प्रशांत महासागर की प्रमुख विशेषता हैं। इस विशाल महासागर में कुल मिलाकर 2000 से भी अधिक द्वीप हैं। प्रशांत महासागर का अधिकांश तटवर्ती सागर पश्चिम भाग में है। इनमें बेरिंग सागर, अखोटस्क सागर, जापान सागर, पीत सागर एवं पूर्वी चीन सागर आदि महत्वपूर्ण हैं। पूर्व की ओर केवल कैलिफोर्निया की खाड़ी ही प्रसिद्ध है। इसके बेसिन की औसत गहराई 7300 मीटर की है।
अटलांटिक महासागर यह संपूर्ण संसार का छठा भाग है। इसका क्षेत्रफल आठ करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर है, जो प्रशांत महासागर के लगभग आधा है और संसार के क्षेत्रफल का लगभग सोलह प्रतिशत है। इसकी आकृति अंग्रेजी के एस आकार से मिलती जुलती है। इसके पश्चिम में दोनों अमेरिका तथा पूर्व में यूरोप और अफ्रीका, दक्षिण में अंटार्कटिक, उत्तर में ग्रीनलैंड, हडसन की खाड़ी, बाल्टिक सागर, उत्तरी सागर मग्न तट स्थित है। इस महासागर की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मध्य अटलांटिक कटक है। यह उत्तर में आइसलैंड से दक्षिण में बोवेट द्वीप बोवेट द्वीप तक लगभग चौदह हज़ार किलोमीटर लंबा तथा चार हज़ार मीटर ऊंचा है। यह एक जलमग्न कटक है तो भी इसकी अनेक चोटियां जल से ऊपर उठकर छोटे छोटे द्वीपों का रूप धारण कर गई हैं। अजोर्स अजोर्स का पाइको पाइको द्वीप तथा केप वर्दे द्वीप इसके प्रमुख उदाहरण हैं। इसके ती, इसकी सबसे तीखी चोटी भूमध्य रेखा के निकट सेंट पॉल नामक द्वीप समूह की है। दक्षिणी अटलांटिक महासागर में बरमूडा प्रवाल द्वीप एवं Ascension, Tristan da Cunha, Saint Helena, Goa तथा बोवेट द्वीप ज्वालामुखी द्वीप है। यह महासागर 55 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास अधिक चौड़ा हो जाता है, जहां इसे टेलीग्राफिक पठार के नाम से पुकारा जाता है। भूमध्य रेखा के निकट रोमांस गंभीर इसे दो भागों में बांटता है। उत्तरी भाग डॉल्फिन श्रेणी तथा दक्षिणी भाग का नाम चैलेंजर कटक है। अटलांटिक महासागर के तटों के साथ बेफिन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, उत्तरी सागर, बाल्टिक सागर, मैक्सिको की खाड़ी, भूमध्य सागर व कैरिबियन सागर महत्वपूर्ण सागर हैं। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत कटी फटी है। इसके कारण इसकी तटरेखा की लंबाई प्रशांत एवं हिंद महासागर की तटरेखा की कुल लंबाई से अधिक है। कटी फटी तटरेखा पर बहुत अच्छे बंदरगाह होते हैं। व्यापार के दृष्टिकोण से अटलांटिक महासागर संसार का सबसे अधिक व्यस्त महासागर है। चलिए हिंद महासागर देखते हैं। इसके उत्तर में एशिया महाद्वीप, दक्षिण में अंटार्कटिक महाद्वीप, पूर्व में ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और पश्चिम में अफ्रीका महाद्वीप है। यह यह एक अर्ध महासागर है। इसका कुल क्षेत्रफल सात करोड़ चौंतीस लाख पच्चीस हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर का है। यह एक तरफ प्रशांत महासागर और दूसरी तरफ अटलांटिक महासागर से मिला है। कर्क रेखा इसे महासागर की उत्तरी सीमा है। इसमें भारत के दक्षिणी पश्चिमी तट के समीप लक्षद्वीप तथा मालद्वीप प्रवाल द्वीपों के उदाहरण हैं। मॉरिशस और रियूनियन द्वीप ज्वालामुखी प्रक्रिया से उत्पन्न द्वीप हैं। इस महासागर का सबसे बड़ा द्वीप मेडागास्कर है। मेडागास्कर के पूर्व में मॉरिशस द्वीप है। इस महासागर में वास्तविक तटवर्ती सागर दो ही हैं, वे हैं लाल सागर और फारस की खाड़ी। अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी की गणना भी सागरों में ही की जाती है, लेकिन ये हिंद महासागर के उत्तरी विस्तार मात्र ही हैं। डियागो गार्सिया द्वीप इसी महासागर में है। आर्कटिक महासागर यह उत्तरी ध्रुव के चारों ओर है। यह आर्कटिक वृत्त के अंदर स्थित है। वास्तव में यह अटलांटिक महासागर का उत्तरी विस्तार ही है। यह बेरिंग जल जल संधि नामक उथले समुद्र के संकरे भाग द्वारा प्रशांत महासागर से जुड़ा हुआ है।
यह यूरोप, एशिया एवं उत्तरी अमेरिका के उत्तरी तटों से घिरा है। इसका अधिकांश भाग वर्ष भर हिम की मोटी परतों से ढका रहता है। सेलीबीज सागर इसी महासागर में है। महासागरों में सबसे बड़ा प्रशांत महासागर एवं सबसे छोटा आर्कटिक महासागर है। चलिए महासागरीय जलधाराएं देखते हैं। एक निश्चित दिशा में बहुत अधिक दूरी तक महासागरीय जल की एक विशा, विशाल जल राशि के प्रवाह को महासागरीय जलधारा कहते हैं। धारा दो प्रकार की होती हैं, गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा। गर्म जलधारा निम्न अक्षांशों में उष्ण कटिबंधों से उच्च समशीतोष्ण और उपध्रुवीय कटिबंधों की ओर बहने वाली जलधाराओं को गर्म जलधारा कहते हैं। ये प्रायः भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर चलती है। इनके जल का तापमान मार्ग में आने वाले जल के तापमान से अधिक होता है, अतः ये धाराएं जिन क्षेत्र में चलती हैं वहां का तापमान बढ़ा देती हैं। ठंडी जलधारा उच्च अक्षांशों में से निम्न अक्षांशों की ओर बहने वाली जलधारा को ठंडी जलधारा कहते हैं। ये प्रायः ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर चलती हैं। इनके जल का तापमान रास्ते में आने वाले जल के तापमान से कम होता है, अतः ये धाराएं जिन क्षेत्रों में चलती हैं वहां तापमान घटा देती हैं। उत्तरी गोलार्ध की जलधाराएं अपनी दाईं ओर तथा दक्षिण गोलार्ध की जलधाराएं अपनी बाईं ओर प्रवाहित होती हैं। यह कोरियोलिस बल के प्रभाव से होता है। महासागर जलधाराएं के संरक्षण के सामान्य व्यवस्था का एकमात्र प्रसिद्ध अपवाद हिंद महासागर के उत्तरी भाग में पाया जाता है। इस भाग में धाराओं के प्रवाह की दिशा मानसूनी पवन की दिशा के साथ बदल जाती है। गर्म जलधाराएं ठंडे सागरों की ओर और ठंडी जलधाराएं गर्म महासागरों की ओर बहने लगती हैं। प्रशांत महासागर की जलधाराएं चलिए देखते हैं। ठंडी जलधाराएं हैं कौन कौन सी प्रशांत महासागर की? पहली है क्यूराइल विषुवत रेखीय जलधारा, दूसरी है कैलिफोर्निया की जलधारा, तीसरी है हम्बोल्ट या पेरुवियन की जलधारा एवं चौथी है अंटार्कटिका की जलधारा। ये सारी ठंडी जलधाराएं हैं प्रशांत महासागर की। गर्म जलधारा चलिए देखते हैं। उत्तर विषुवत रेखीय जलधारा, दूसरा है क्यूरोसियो की जलधारा, तीसरा है उत्तरी प्रशांत जल प्रवाह, चौथा है अलास्का की जलधारा, पांचवा है एल नीनो जलधारा, छठा है सुसीमा की जलधारा और सातवां है दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा, आठवां है पूर्वी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा एवं नौवां है विपरीत विषुवत रेखीय जलधारा। ये सारी गर्म जलधाराएं हैं प्रशांत महासागर की। अटलांटिक महासागर की जलधाराएं देखते हैं। पहले है ठंडी जलधाराएं, पहला है लेब्राडोर की जलधारा, दूसरा बेंगुएला की जलधारा, तीसरा कनाली जलधारा, चौथा पूर्वी ग्रीनलैंड की जलधारा, पांचवा अंटार्कटिका की जलधारा, छठवां है फॉकलैंड की जलधारा। गर्म जलधाराएं देखते हैं। उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा, दूसरा है गल्फ स्ट्रीम जलधारा, तीसरा है फ्लोरिडा जलधारा, चौथा है दक्षिणी विषुवत रेखीय जलधारा, पांचवा है ब्राजील जलधारा, छठा है विपरीत विषुवत रेखीय गिनी जलधारा एवं सातवां है एरमिंजर की जलधारा। हिंद महासागर की गर्म एवं स्थायी जलधाराएं देखते हैं तो ठंडी जलधाराएं हैं एक ही हैं और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया की जलधारा। और गर्म जलधारा एक है दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा, दूसरा है मोजाम्बिक की जलधारा और तीसरा है अगुलहास की जलधारा। हिंद महासागर की ग्रीष्मकालीन मानसून की जलधारा गर्म एवं परिवर्तनशील जलधारा है एवं शीतकालीन मानसून प्रवाह ठंडी एवं परिवर्तनशील जलधारा है।
सारगैसो सागर। सारगैसो सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर से 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांशों तथा 35 डिग्री से 75 डिग्री पश्चिमी देशांतरों के मध्य चारों ओर प्रवाहित होने वाली जलधाराओं के मध्य स्थित एवं शांत एवं स्थिर जल के क्षेत्र को सारगैसो सागर के नाम से जाना जाता है। यह गल्फ स्ट्रीम, कनारी तथा उत्तरी विषुवतरेखीय धाराओं के चक्र बीच स्थित शांत जल क्षेत्र है। इसके तट पर मोटी समुद्री घास तैरती है। इस घास को पुर्तगाली भाषा में सारगैसम कहते हैं, जिसके नाम पर ही इसका नाम सारगैसो सागर रखा गया। सारगैसम जड़ जड़विहीन घास है। सारगैसो सागर का क्षेत्रफल लगभग 11,000 वर्ग किलोमीटर का है। यहाँ अटलांटिक की सर्वाधिक लवणता सैंतीस प्रतिशत व औसत वार्षिक तापमान 26 डिग्री सेल्सियस मिलती है। सारगैसो सागर को सर्वप्रथम स्पेस के सॉरी स्पेन के नाविकों ने देखा था। सारगैसो सागर को महासागरीय मरुस्थल के रूप में पहचाना जाता है। न्यू फाउंडलैंड के समीप ही गल्फ स्ट्रीम एवं लेब्राडोर जलधारा मिलती है। न्यू फाउंडलैंड पर ही समुद्री मछली पकड़ने का प्रसिद्ध स्थान ग्रैंड बैंक उत्तरी उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। गर्म ही गर्म एवं ठंडी जलधारा जहाँ मिलती है वहाँ प्लैंकटन नामक घास मिलती है, जो मछलियों का मुख्य आहार है, जिससे उस स्थान पर मत्स्य उद्योग अत्यधिक विकसित हुआ है। डॉगर बैंक, उत्तर सागर यूरोप, ग्रैंड बैंक एवं जॉर्ज बैंक आदि मत्स्य क्षेत्रों की उपस्थिति ऐसे क्षेत्रों में विद्यमान है। जापान के निकट क्यूरो शिवो की गर्म धारा तथा ओए शिवो की ठंडी धारा के जल के मिलने से वहाँ का घना कुहासा छाया रहता है। वहाँ पर घना कुहासा छाया रहता है। महासागरों के पश्चिमी भाग में विषुवत रेखा के समीप उत्तर तथा दक्षिण विषुवत रेखीय धाराओं के अभिसरण के कारण इतनी अधिक मात्रा में जल राशि एकत्र हो जाती है कि पश्चिम से पूर्व की ओर सामान्य ढाल बन जाता है। फलस्वरूप प्रति विषुवतीय धारा प्रवाहित होने लगती है। ला नीना एक शीतल जलधारा है जिसकी उत्पत्ति पेरू के तटवर्ती क्षेत्रों में होती है। वहीं एल नीनो एक गर्म जलधारा है जिसकी उत्पत्ति पेरू के तट पर समानांतर उत्तर से दक्षिण की ओर होती है। ला नीना का प्रवाह क्षेत्र एल नीनो की तरह प्रशांत क्षेत्र के विशेष रूप से पेरू के तटीय क्षेत्र क्षेत्र होता है। यह कभी भी हिंद महासागरीय क्षेत्र में प्रवेश नहीं करती, किंतु इन दोनों का प्रभाव वैश्विक होता है। जिस वर्ष ला नीना जलधारा की गहनता होती है उस वर्ष भारतीय मानसून ज़्यादा तीव्र होता है। वहीं एल नीनो भारतीय मानसून को नकारात्मक रूप से प्रभावित करती है। ज्वार भाटा चलिए देखते हैं। ज्वार भाटा टाइड्स चंद्रमा एवं सूर्य की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने तथा गिरने के गिरने को ज्वार भाटा कहते हैं। सागरीय जल के ऊपर उठकर आगे बढ़ने को ज्वार तथा सागरीय जल को नीचे गिरकर पीछे लौटने को भाटा कहते हैं। महासागरों और समुद्र में ज्वार भाटा के लिए उत्तरदायी कारक है सूर्य का गुरुत्वीय बल, दूसरा है चंद्रमा का गुरुत्वीय बल एवं पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल है।
चंद्रमा का ज्वार उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा दुगना होता है, क्योंकि यह सूर्य की तुलना में पृथ्वी की पृथ्वी के अधिक निकट है। अमावस्या और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा, सूर्य एवं पृथ्वी एक सीध में होते हैं, अतः इस दिन उच्च ज्वार उत्पन्न होता है, यानी महीने में दो बार उच्च ज्वार आता है। दोनों पक्षों में सप्तमी या अष्टमी को सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के केंद्र पर समकोण बनाते हैं। इस स्थिति में सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण बल एक दूसरे को संतुलित करने के प्रयास में प्रभावहीन हो जाते हैं, अतः इस दिन निम्न ज्वार उत्पन्न होता है। सामान्यतः वृहद ज्वार एवं निम्न ज्वार के बीच सात दिन का अंतर होता है। पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन बारह घंटे छब्बीस मिनट के बाद ज्वार तथा ज्वार के छः घंटे तेरह मिनट बाद भाटा आता है। ज्वार प्रतिदिन दो बार आते हैं, एक बार चंद्रमा के आकर्षण से और दूसरी बार पृथ्वी के अपकेंद्रीय बल के कारण आते हैं। सामान्यतः ज्वार प्रतिदिन दो बार आता है, किंतु इंग्लैंड के दक्षिणी तट पर स्थित साउथैम्पटन में ज्वार प्रतिदिन चार बार आते हैं। यहाँ दो बार ज्वार इंग्लिश चैनल से होकर और दो बार उत्तरी सागर से होकर विभिन्न अंतरालों पर पहुँचते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा कनाडा के नवास नवास्कोविसिया नवा स्कोशिया में स्थित फंडी की खाड़ी में आता है। ज्वारीय उभार की ऊंचाई पंद्रह से सोलह मीटर के बीच होती है, क्योंकि वहाँ पर दो उच्च ज्वार एवं दो निम्न ज्वार प्रतिदिन आते हैं। चलिए दोस्तों वायुमंडल देखते हैं। अगला टॉपिक है वायुमंडल। पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए है वायु के विस्तृत फैलाव को घेरे हुए वायु के विस्तृत फैलाव को वायुमंडल कहते हैं। पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए वायु के विस्तृत फैलाव को वायुमंडल एटमॉस्फेयर कहते हैं। वायुमंडल की ऊपरी परत के अध्ययन को आयुर्विज्ञान और निचली परत के अध्ययन को ऋतु विज्ञान कहते हैं। वायु विज्ञान वायुर्विज्ञान एरोलॉजी और ऋतु विज्ञान मीटियोरोलॉजी कहते हैं। वायु विज्ञान वायु पृथ्वी के द्रव्यमान का अभिन्न भाग है तथा इनके कुल द्रव्यमान का निन्यानवे प्रतिशत पृथ्वी के सतह से बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक स्थित है। वायुमंडल में पाए जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण गैसें हैं। पहला है नाइट्रोजन। चलिए पहले देख लेते हैं वायुमंडल में स्थायी गैसें और उनका द्रव्यमान कितना है। नाइट्रोजन नाइट्रोजन का है दोस्तों अठहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत, ऑक्सीजन का है बीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत, आर्गन का है जीरो दशमलव नौ तीन प्रतिशत, कार्बन डाइऑक्साइड का है जीरो दशमलव जीरो तीन छः प्रतिशत और नियॉन का है जीरो दशमलव जीरो जीरो दो प्रतिशत, हीलियम का है जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच प्रतिशत और क्रिप्टॉन का है जीरो दशमलव जीरो जीरो एक प्रतिशत और जेनॉन का है दोस्तों जीरो जीरो दशमलव जीरो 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 नौ प्रतिशत, हाइड्रोजन का है जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच प्रतिशत। चलिए नाइट्रोजन देखते हैं। इस गैस की प्रतिशत मात्रा सभी गैसों से अधिक है। नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही वायु दाब, पवनों की शक्ति तथा प्रकाश के परावर्तन का आभास होता है। इस गैस का कोई रंग, गंध अथवा स्वाद नहीं होता। नाइट्रोजन का सबसे बड़ा लाभ यह है कि यह वस्तुओं को तेजी से जलने से बचाती है। यदि वायुमंडल में नाइट्रोजन न होती, आग पर नियंत्रण रखना कठिन हो जाता। नाइट्रोजन से पेड़ पौधों में प्रोटीन का निर्माण होता है, जो भोजन का मुख्य अंग है। यह वायु गैस वायुमंडल में 128 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है। दूसरा है ऑक्सीजन गैस। यह अन्य पदार्थों के साथ मिलकर जलने का कार्य करती है। ऑक्सीजन के अभाव में हम ईंधन नहीं जला सकते।
अतः यह ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। यह गैस वायुमंडल में चौंसठ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है, परंतु 16 किलोमीटर से ऊपर जाकर इसकी मात्रा बहुत कम हो जाती है। 120 किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑक्सीजन की मात्रा नगण्य हो जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड यह सबसे भारी गैस है और इस कारण यह सबसे निचली परत में मिलती है। इसका अधिकांश विस्तार 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। यह गैस सूर्य से आने वाली विकिरण के लिए परागम्य पारगम्य तथा पृथ्वी से परावर्तित होने वाले विकिरण के लिए अपारगम्य है। अतः यह कांच घर या पौधा घर प्रभाव के लिए उत्तरदायी है और वायुमंडल की निचली परत को गर्म रखती है। दूसरी गैसों का आयतन वायुमंडल में स्थिर है, जबकि पिछली जबकि पिछली कुछ दशकों में मुख्यतः जीवाश्म ईंधन को जलाए जाने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड के आयतन में लगातार वृद्धि हो रही है। भूपृष्ठ से परावर्तित अवरक्त विकिरण के अवशोषण द्वारा वायु भू वायुमंडल के तापमान में वृद्धि की प्रक्रिया को ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। चौथा है ओजोन गैस। यह गैस ऑक्सीजन का ही एक विशेष रूप है। यह वायुमंडल में अधिक ऊंचाइयों पर ही अति न्यून मात्रा में मिलती है। यह सूर्य से आने वाली तेज पराबैंगनी विकिरण को कुछ अंश को अवशोषित कर लेती है। यह 10 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक केंद्रित है। वायुमंडल में ओजोन गैस की मात्रा में कमी होने से सूर्य की पराबैंगनी विकिरण अधिक मात्रा में पृथ्वी पर पहुंचकर कैंसर जैसी भयानक बीमारियां फैला सकती हैं। पांचवा है जलवाष्प। वायुमंडल में जलवाष्प सबसे अधिक परिवर्तनशील तथा आसमान वितरण वाली गैस है। यह ऊंचाई के साथ घटती जाती है। यह 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक ही पाई जाती है। वायुमंडल के संपूर्ण जलवाष्प का 90 प्रतिशत भाग 8 किलोमीटर की ऊंचाई तक सीमित है। इसके सघन सघनन संघनन होने के कारण बादल, वर्षा, कोहरा, ओस, तुषार, हिम आदि का निर्माण होता है। विभिन्न प्रकार के तूफानों को जलवाष्प से ही ऊर्जा प्राप्त होती है। जलवाष्प सूर्य से आने वाले सूर्य ताप के कुछ भाग को अवशोषित कर लेता है तथा पृथ्वी द्वारा विकिरित ऊष्मा को संजोए रखता है। इसी प्रकार यह एक कंबल का काम करता है, जिससे पृथ्वी न तो अत्यधिक गर्म और न ही अत्यधिक ठंडी हो सकती है। जल वाष्प के संघनन में वृष्टि होती है। वायुमंडल की स्थिरता भी जल वाष्प से नियंत्रित होती है। पृथ्वी के ताप को बनाए रखने के लिए CO2 व जल वाष्प उत्तरदायी होता है। जल वाष्प के अलावा सूर्य ताप और सौर विकिरण का अवशोषण ऑक्सीजन, ओजोन तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैसें करती हैं। अगला है धूलकण। धूलकण प्रायः वायुमंडल के निचले भाग में मौजूद होते हैं, फिर भी संवहनी वायु प्रवाह इन्हें काफ़ी ऊंचाई तक ले जाते हैं, ले जा सकते हैं। धूलकण के स्रोत हैं समुद्री नमक, महीन मिट्टी, धुएं की कालिमा, राख, पराग, धूल एवं उल्काओं के टूटे हुए कण। धूल कणों का सबसे अधिक जमाव उपोष्ण और शीतोष्ण प्रदेशों में सूखी हवा के कारण होता है। धूल और नमक के कण आर्द्रताग्राही ग्राही केंद्र की तरह कार्य करते हैं, जिसके चारों ओर जल वाष्प संघनित होकर मेघों का निर्माण करती है। आकाश का रंग नीला धूल कण के कारण ही दिखाई देता है। वायुमंडल की संरचना। वायुमंडल को निम्न परतों में बांटा गया है। पहला है क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फेयर। यह वायुमंडल का सबसे नीचे वाली परत है। इसकी ऊंचाई सतह से लगभग 18 किलोमीटर है। ध्रुवों पर 8 किलोमीटर व विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर। क्षोभ मंडल में तापमान की गिरावट की दर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर 1 डिग्री सेल्सियस अथवा 1 किलोमीटर की ऊंचाई पर 6.4 डिग्री सेल्सियस होती है।
सभी मुख्य वायुमंडलीय घटनाएं जैसे बादल, आंधी और वर्षा इसी मंडल में होती हैं। इस मंडल को संवहन मंडल कहते हैं क्योंकि संवहन धाराएं इसी मंडल की सीमा तक सीमित होती हैं। इस मंडल को अधोमंडल भी कहते हैं। जैविक क्रिया के लिए यह सबसे महत्वपूर्ण संस्तर है। क्षोभ मंडल और समताप मंडल को अलग करने वाले भाग को क्षोभ मंड-, क्षोभ सीमा कहते हैं। विषुवत वृत्त के ऊपर क्षोभ सीमा में हवा का तापमान माइनस अस्सी डिग्री सेल्सियस और ध्रुव के ऊपर माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस होता है। यह तापमान स्थिर होने के कारण इसे क्षोभ सीमा भी कहा जाता है। समताप मंडल चलिए देखते हैं। स्ट्रेटोस्फीयर। समताप मंडल की समताप मंडल 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक है। समताप मंडल की मोटाई ध्रुवों पर सबसे अधिक होती है। कभी-कभी विषुवत रेखा पर इसका लोप हो जाता है। इसमें मौसमी घटनाएं जैसे आंधी, बादलों का गरज, बिजली कड़क, धूप, धूल कण एवं जलवाष्प आदि कुछ नहीं होती हैं। इस मंडल में वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा पाई जाती है। कभी-कभी इस मंडल में विशेष प्रकार के मेघों का निर्माण होता है जिन्हें मूलाभ मेघ, मदर ऑफ पर्ल क्लाउड कहते हैं। समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण लक्षण यह है कि इसमें ओजोन गैस की एक परत पाई जाती है जो सूर्य से आने वाली पैराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती हैं, इसीलिए इसे पृथ्वी की सुरक्षा कवच कहते हैं। ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन है जो एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर आदि से निकलती है। ओजोन परत में क्षरण सी एफ सी में उपस्थित सक्रिय क्लोरीन के कारण होती है। ओजोन परत की मोटाई नापने में डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। कुछ विद्वान ओजोन मंडल को एक अलग मंडल मानते हैं। इसकी ऊंचाई 32 किलोमीटर से 60 किलोमीटर के मध्य मानते हैं। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ता जाता है। प्रति एक किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान 5 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि होती है। मध्य मंडल मेसोस्फीयर चलिए देखते हैं। मध्य मंडल समताप मंडल के ठीक ऊपर 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। इस, इस, इस संस्तर में भी कोई इस संस्तर में भी ऊंचाई के साथ साथ समताप तापमान में कमी होने लगती है और 80 किलोमीटर तक ऊंचाई पहुंचकर माइनस सौ डिग्री सेल्सियस हो जाता है। मध्य मंडल की ऊपरी परत को मध्य सीमा कहते हैं। आयन मंडल आयनोस्फीयर चलिए देखते हैं। आयन मंडल मध्य मंडल के ऊपर 80 किलोमीटर से 400 किलोमीटर के बीच स्थित है। इसमें विद्युत अवशेषित आवेशित कण पाए जाते हैं जिन्हें आयन कहते हैं तथा इसीलिए इसे आयन मंडल के नाम से जाना जाता है। यह भाग कम वायुदाब और पैराबैंगनी किरणों द्वारा आयनीकृत होता रहता है। आयन मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि शुरू हो जाती है। इस मंडल में सबसे नीचे स्थित डी लेयर से लॉन्ग रेडियो वेव्स एवं ई वन, ई टू और एफ वन, एफ टू परतों से शॉर्ट रेडियो वेव परावर्तित होती हैं, जिसके फलस्वरूप पृथ्वी पर रेडवी, रेडियो, टेलीविज़न, टेलीफोन एवं रडार आदि की सुविधा प्राप्त होती है। संचार उपग्रह इसी मंडल में अवस्थित होते हैं। अगला है बाह्य मंडल एग्जॉस्फेयर। आयन मंडल से ऊपर के भाग को बाह्य मंडल कहा जाता है। इसकी कोई ऊपरी सीमा निर्धारित नहीं है। इस मंडल में हाइड्रोजन एवं हीलियम गैस प्रधानता गैस की प्रधानता होती है। इस मंडल की महत्वपूर्ण विशेषता इसमें ऑरोरा ऑस्ट्रालिस और ऑरोरा बोरियालिस की होने वाली घटनाएं हैं। ऑरोरा का शाब्दिक अर्थ होता है प्रातःकाल, जबकि बोरियालिस का तथा ऑस्ट्रालिस का अर्थ क्रमशः उत्तरी एवं दक्षिणी होता है।
इसी कारण उन्हें उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश ऑरोरा बोरियालिस एवं दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहा जाता है। वास्तव में ऑरोरा ब्रह्मांडीय चमकते प्रकाश होते हैं जिनका निर्माण चुंबकीय तूफान के कारण सूर्य की सतह से विसर्जित इलेक्ट्रॉन तरंग के कारण होता है। ऑरोरा ध्रुवीय आकाश में लटके विचित्र बहुरंगीय आतिशबाजी की तरह दिखाई पड़ते हैं। ये प्रायः आधी रात के समय दृष्टिगत होते रहते हैं। अगला है दोस्तों सूर्यताप इंसुलेशन। सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने वाले सौर विकिरण ऊर्जा को सूर्य तप कहते हैं। यह ऊर्जा लघु तरंगों के रूप में सूर्य से पृथ्वी पर पहुंचती है। वायुमंडल की बाहरी सीमा पर सूर्य से प्रति मिनट प्रति वर्ग सेंटीमीटर पर एक दशमलव नौ चार कैलोरी ऊष्मा प्राप्त होती है। धरातल पर प्राप्त सूर्य तप की मात्रा में उष्ण कटिबंध में 320 वाट प्रति वर्ग मीटर से लेकर ध्रुवों पर 70 वाट प्रति वर्ग मीटर की भिन्नता पाई जाती है। सबसे अधिक सूर्य तप उपोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल पर प्राप्त होता है, क्योंकि यहाँ मेघ मेघाच्छादन बहुत कम पाया जाता है। सामान्यतः एक ही अक्षांश पर स्थित महाद्वीपीय भाग पर अधिक और महासागरीय भाग में अपेक्षया कम मात्रा में सूर्यताप प्राप्त होता है। नोट दिया है, पृथ्वी का अक्ष सूर्य के चारों ओर परिक्रमण की समतल कक्षा से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाता है, जो विभिन्न अक्षांशों पर प्राप्त होने वाले सूर्य तप की मात्रा को बहुत प्रभावित करता है। किसी भी सतह को प्राप्त होने वाली सूर्य तप की मात्रा एवं उसी सतह से परावर्तित की जाने वाली सूर्य तप की मात्रा के बीच का अनुपात एल्बिडो कहलाता है। सूर्य विकिरण का यह परावर्तन लघु तरंगों में ही होता है। वायुमंडल की बाह्य सीमा पर प्राप्त होने वाले सौर विकिरण का लगभग बत्तीस प्रतिशत भाग बादलों की सतह से परावर्तित तथा धूल कणों से प्रकीर्णित होकर अंतरिक्ष में लौट जाता है। सूर्य तप का लगभग दो प्रतिशत भाग धरातल से परावर्तित होकर अंतरिक्ष में वापस चला जाता है। इसी प्रकार सौर विकिरण का चौंतीस प्रतिशत भाग धरातल के धरातल को गर्म करने के काम में नहीं आता। पूर्ण मेघाच्छादन के समय सूर्य के प्रकाश में कमी का मूल कारण परावर्तन होता है, न कि अवशोषण। पृथ्वी सौरिक विकिरण द्वारा प्रसारित ऊर्जा का इक्यावन प्रतिशत भाग और वायुमंडल सौरिक ऊर्जा का केवल चौदह प्रतिशत ही ग्रहण कर पाता है। वायुमंडल गर्म तथा ठंडा निम्न विधियों से होता है। पहला है चालन, कंडक्शन से। जब आसमान ताप वाली दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्क में आती हैं तो अधिक तापमान वाली वस्तुएं वस्तु के कम से कम ता, तापमान वाली वस्तु की ओर ऊष्मा प्रवाहित होती है। ऊष्मा का यह प्रवाह तब तक चलता रहता है जब तक दोनों वस्तुओं का तापमान एक जैसा ना हो जाए। वायु ऊष्मा की कुचालक है, अतः चालन प्रक्रिया वायुमंडल को गर्म करने के लिए सबसे कम महत्वपूर्ण है। वायुमंडल की निचली परतों को गर्म करने में चालन महत्वपूर्ण है। संवहन, कन्वेक्शन। अगला है कन्वेक्शन। पृथ्वी के संपर्क में आई वायु गर्म होकर धाराओं के रूप में लंबवत उठती हैं और वायुमंडल में ताप का संचरण करती हैं। वायुमंडल के लंबवत तापन की यह प्रक्रिया संवहन कहलाती है। जब वायुमंडल की निचली परत भौमिक विकिरण अथवा संचालन से गर्म हो जाती है तो उसकी वायु फैलती रहती है, जिससे उसका घनत्व कम हो जाता है। घनत्व कम होने से वह हल्की हो जाती है और ऊपर को उठती है। इसी प्रकार वह वायु निचली परतों की ऊष्मा को ऊपर ले जाती है। ऊपर की ठंडी वायु उसका स्थान ले लेने के लिए नीचे आती है और कुछ देर बाद वह भी गर्म हो जाती है। इस प्रकार संवहन प्रक्रिया द्वारा वायुमंडल क्रमशः नीचे से ऊपर गर्म होता रहता है। वायुमंडल गर्म होने में यह मुख्य भूमिका निभाता है। संवहन द्वारा ऊर्जा का स्थानांतरण केवल क्षोभ मंडल तक सीमित रहता है। संवहन द्वारा ऊष्मा का संचरण केवल गैसीय एवं तरल पदार्थों में होता है, क्योंकि उनके अणुओं के बीच का बंधन कमजोर होता है। यह प्रक्रिया ठोस पदार्थों में नहीं होती है। तीसरा है दोस्तों विकिरण, रेडिएशन। किसी पदार्थ को ऊष्मा तरंगों के संचार द्वारा सीधे गर्म होने को विकिरण कहते हैं। उदाहरणतया सूर्य से प्राप्त होने वाली किरणों से पृथ्वी तथा उसके वायुमंडल का गर्म होना पृथ्वी द्वारा प्राप्त प्रवेशी सौर विकिरण जो लघु तरंगों के रूप में होता है, पृथ्वी की सतह को गर्म करता है। पृथ्वी स्वयं गर्म होने के बाद एक विकिरण पिंड बन जाती है और वायुमंडल में दीर्घ तरंगों के रूप में ऊर्जा का विकिरण करने लगती हैं। यह ऊर्जा वायुमंडल को नीचे से गर्म करती हैं। इस प्रक्रिया को पार्थिव विकिरण कहते हैं। दीर्घ तरंग दैर्ध्य विकिरण वायुमंडलीय गैसों, मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड एवं अन्य ग्रीन गैस, ग्रीन हाउस गैसों द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। इस प्रकार वायुमंडल पार्थिव विकिरण द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से गर्म होता है, न कि सीधे सूर्य तप से। अगला है अभिवहन, एडवेक्शन। वायु के क्षैतिज संचलन से होने वाला ताप का स्थानांतरण अभिवहन कहलाता है। लंबवत संचलन की अपेक्षा वायु का क्षैतिज संचलन सापेक्षिक रूप से अधिक महत्वपूर्ण होता है। मध्य अक्षांशों में दैनिक मौसम में आने वाली भिन्नताएं केवल अभिवहन के कारण होती हैं। गर्म वायु राशियां जब ठंडे इलाकों में जाती हैं तो उन्हें गर्म कर देती हैं। इससे ऊष्मा का संचार निम्न अक्षांशीय क्षेत्रों से उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों तक भी होता है। वायु द्वारा संचालित समुद्री धाराएं भी उष्णकटिबंध से ध्रुवीय क्षेत्रों में ऊष्मा का संचार करती हैं। नोट दिया है, उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में विशेषतः उत्तरी भाग में गर्मियों में चलने वाली स्थानीय पवन लू अभिवहन का ही परिणाम है। पृथ्वी का ऊष्मा बजट चलिए देखते हैं। मान लें कि वायुमंडल की ऊपरी सतह पर प्राप्त सूर्य ताप 100 इकाई है। इन 100 इकाई में 35 इकाई पृथ्वी के धरातल पहुंचने से पहले ही अंतरिक्ष में परावर्तित हो जाती हैं। सौर विकिरण की इस परावर्तित मात्रा को पृथ्वी का एल्बिडो कहते हैं। प्रथम 35 इकाइयों का छोड़कर पैंसठ इकाइयाँ अवशोषित होती हैं, 14 वायुमंडल में, इक्यावन धरातल में। पृथ्वी के धरातल के द्वारा पृथ्वी द्वारा अवशोषित ये इक्यावन इकाइयाँ पुनः पार्थिव विकिरण के रूप में लौटा दी जाती हैं। इनमें से सत्रह इकाइयाँ तो सीधे अंतरिक्ष में चली जाती हैं और चौंतीस इकाइयाँ वायुमंडल द्वारा अवशोषित होती हैं। छः इकाइयाँ स्वयं वायुमंडल द्वारा, नौ इकाइयाँ संवहन के जरिए और उन्नीस इकाइयाँ संघनन के गुप्त ऊष्मा के रूप में। वायुमंडल द्वारा अड़तालीस इकाइयों का अवशोषण होता है। इनमें चौदह इकाइयाँ सूर्य तप की ओर और सूर्य तप की और चौंतीस इकाई पार्थिव विकिरण की होती हैं। वायुमंडल विकिरण द्वारा इनको भी अंतरिक्ष में वापस लौटा देता है। अतः पृथ्वी के धरातल तथा वायुमंडल से अंतरिक्ष में वापस लौटाने वाली विकिरण इकाइयाँ क्रमशः सत्रह और अड़तालीस हैं, जिनका योग पैंसठ होता है। वापस लौटाने वाली ये इकाइयाँ उन पैंसठ इकाइयों का संतुलन कर देती हैं जो सूर्य से प्राप्त होती हैं। यही पृथ्वी का ऊष्मा बजट अथवा ऊष्मा संतुलन है।
अगला है दोस्तों तापमान, टेम्परेचर। वायुमंडल एवं भूपृष्ठ के साथ सूर्य तप की अन्योन्य अन्योन्य क्रिया द्वारा जनित ऊष्मा तापमान के रूप में मापा जाता है। यहाँ ऊष्मा किसी पदार्थ कणों के अणुओं की गति को दर्शाती है, वहीं तापमान किसी पदार्थ या स्थान के गर्म या ठंडा होने के ठंडा होने का डिग्री में माप है। किसी भी स्थान पर वायु का तापमान निम्नलिखित कारकों द्वारा प्रभावित होता है। पहला उस स्थान का अक्षांश रेखा, दूसरा है समुद्र तल से उस स्थान की उत्तुंगता, तीसरा है समुद्र की उसकी दूरी, चौथा है वायु संहति का परिसंचरण और पांचवा है कोषण तथा कोषण तथा ठंडी महासागरीय धाराओं की उपस्थिति और छठवां है स्थानीय कारक। तापमान का वितरण। जनवरी और जुलाई के तापमान के वितरण का अध्ययन करके हम पूरे विश्व के तापमान वितरण के बारे में जान सकते हैं। मानचित्रों पर तापमान वितरण सामान्यतः समताप रेखाओं की मदद से दर्शाया जाता है। यह वह रेखा है जो समान तापमान वाले स्थानों को जोड़ती है। विषुवत रेखीय महासागरों पर तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक होता है। सर्वाधिक तापांतर यूरेशिया महाद्वीप के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में पाया जाता है, जो लगभग 60 डिग्री सेल्सियस है। इसका मुख्य कारण महाद्वीपीयता कॉन्टिनेंटलिटी है और सबसे कम 3 डिग्री सेल्सियस का तापांतर 20 डिग्री दक्षिणी एवं 15 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच पाया जाता है। समताप रेखा वह कल्पित रेखा है जो समान तापमान वाले स्थानों को मिलाती है। समताप रेखाओं तथा समताप तापमान के वितरण के निम्न लक्षण हैं। पहला है समताप रेखाएं पूर्व पश्चिम दिशा में अक्षांशों के लगभग समानांतर खींची जाती हैं। इसका कारण यह है कि यह एक अक्षांश पर स्थित सभी स्थानों पर एक ही मात्रा में सूर्यताप प्राप्त होता है और तापमान भी लगभग एक जैसा ही होता है। जल और स्थान पर तापमान भिन्न होते हैं, अतः तटों पर समताप रेखाएं अकस्मात अकस्मात मुड़ जाती हैं। दक्षिणी गोलार्ध में जल भाग अधिक है और वहाँ पर तापमान संबंधी विषमताएं कम पाई जाती हैं। इसके विपरीत उत्तरी गोलार्ध में जल भाग कम है और वहाँ पर तापमान संबंधी विषमताएं अधिक पाई जाती हैं। इस कारण दक्षिणी गोलार्ध में समताप रेखाओं में मोड़ कम आते हैं और उनकी पूर्व पश्चिम दिशा अधिक स्पष्ट है। समताप रेखाओं के बीच की दूरी से ताप प्रवणता तापमान के बदलने की दर का अनुमान लगाया जा सकता है। यदि समताप रेखाएं एक दूसरे के निकट होती हैं तो ताप प्रवणता अधिक होती है। इसके विपरीत यदि समताप रेखाएं एक दूसरे से दूर होती हैं तो ताप प्रवणता कम होती है। उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में तापमान अधिक होता है, अतः अधिक मूल्य वाली समताप रेखाएं उष्णकटिबंध में होती हैं। ध्रुवीय प्रदेशों में तापमान बहुत ही कम होता है, अतः वहां पर कम मूल्य की समताप रेखाएं होती हैं। संसार के अधिकांश क्षेत्रों के लिए जनवरी एवं जुलाई के महीनों में न्यूनतम अथवा अधिकतम तापमान पाया जाता है। यही कारण है कि तापमान विश्लेषण के लिए बहुधा इन्हीं दो महीनों को चुना जाता है।
तापांतर, रेंज ऑफ, रेंज ऑफ टेम्परेचर। अधिकतम तथा न्यूनतम तापमान के अंतर को तापांतर कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है। पहला दैनिक तापांतर, किसी स्थान पर किसी एक दिन के अधिकतम तथा न्यूनतम तापमान के अंतर को वहाँ का दैनिक तापांतर कहते हैं। ताप में अंत आते ताप में आए इस अंतर को ताप परिसर कहते हैं। दूसरा वार्षिक तापांतर है। जिस प्रकार दिन तथा रात के तापमान में अंतर होता है, उसी प्रकार ग्रीष्म तथा शीतुरी, शीत ऋतु के तापमान में भी अंतर होता है। अतः किसी स्थान के सबसे गर्म तथा सबसे ठंडे महीने में महीने के मध्यमान तापमान के अंतर को वार्षिक तापांतर कहते हैं। विश्व में सबसे अधिक वार्षिक तापांतर पैंसठ दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस साइबेरिया में स्थित बाइरख्योयांस्क नामक स्थान का है। किसी भी स्थान विशेष के औसत तापक्रम तथा उसके अक्षांश के औसत तापक्रम के अंतर को तापीय विसंगति कहते हैं। वायुमंडलीय दाब, पवन और वायु राशियाँ चलिए देखते हैं। वायु दाब माध्य समुद्र तल से वायुमंडल की अंतिम सीमा तक एक इकाई क्षेत्रफल के वायु स्तंभ के भार को वायुमंडलीय दाब कहते हैं। यह सामान्य दशाओं में समुद्र तल पर वायु दाब पारे के छिहत्तर सेंटीमीटर या 760 मिलीमीटर ऊंचे स्तंभ द्वारा पकड़ने वा, पड़ने वाला दाब होता है। वायु दाब बैरोमीटर से मापा जाता है। वायुमंडल दाब को मौसम के पूर्वानुमान के लिए एक महत्वपूर्ण सूचक माना जाता है। यंत्र और उसके आविष्कारक देखते हैं। पारद वायु दाब मापी के आविष्कारक हैं दोस्तों ई टॉरिसेली। निद्रव्य वायु दाब वायु दाब मापी के आविष्कारक लूसियन विडाई हैं। सेल्सियस थर्मामीटर के आविष्कारक एंडर्स सेल्सियस हैं। केस आर्द्रता मापी के आविष्कारक डी डी सॉसोर हैं। वायुमंडलीय दाब की इकाई बार है और एक बार बराबर दस पर पावर पाँच न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। वायु दाब को मिली बार के बार तथा पास्कल में माप में भी मापते हैं। व्यापक रूप से प्रयोग की जाने वाली दाब की इकाई को किलो पास्कल कहते हैं। समुद्र तल पर औसत वायुमंडलीय दाब एक हज़ार तेरह दशमलव दो मिलियन दो मिलीबार या फिर एक दस एक हज़ार तेरह दशमलव दो किलो पास्कल होता है। वायु दाब वायुमंडल के निचले भाग में वायु दाब ऊंचाई के साथ तीव्रता से घटता है। यह ह्रास दर प्रत्येक 10 मीटर की ऊंचाई पर एक मिलीबार होता है। 10 किलोमीटर की ऊंचाई पर दो सौ पैंसठ मिलीबार वायु दाब एवं माइनस उनचास दशमलव सात डिग्री सेल्सियस मानक तापमान होता है। समदाब रेखा वह कल्पित रेखा है जो समुद्र तल के बराबर घटाए हुए समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाती हैं। समदाब रेखा कहते हैं। वायुदाब को मानचित्र पर समदाब रेखा द्वारा दर्शाया जाता है। दूरी की दूरी की प्रति इकाई पर दाब के घटने को दाब प्रवणता प्रेशर ग्रेडियंट कहते हैं। जब समदाब रेखा एक दूसरे के पास होती है तो दाब प्रवणता अधिक होती है, परंतु जब समदाब रेखाएं एक दूसरे से दूर होती है तो दाब प्रवणता कम होती है। दूरी के संदर्भ में दाब परिवर्तन की दर दाब प्रवणता है। पृथ्वी के धरातल पर चार वायु दाब कटिबंध हैं। पहला है विषुवतीय विषुवत रेखीय निम्न वायु दाब।
यह पेटी भूमध्य रेखा से 10 डिग्री उत्तरी तथा 10 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के बीच स्थित है। यहाँ सालों भर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, जिसके कारण तापमान हमेशा ऊंचा रहता है। इस कटिबंध में धरातलीय क्षैतिज पवनें नहीं चलती, बल्कि अधिक तापमान के कारण वायु हल्की होकर ऊपर को उठती हैं और संवहनी धाराओं का जन्म होता है। इसलिए इस कटिबंध को शांत कटिबंध या फिर डोलड्रम कहते हैं। विषुवत रेखा पर पृथ्वी के घूर्णन का वेग सबसे अधिक होता है, जिससे यहाँ का अपकेंद्रीय बल सर्वाधिक होती है, जो वायु वायु को पृथ्वी के पृष्ठ से परे धकेलती है। इसी कारण पर इसी कारण भी यहाँ पर वायुदाब कम होता है। दूसरा है दोस्तों उपोष्ण उच्च वायुदाब। उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्धों में क्रमशः कर्क और मकर रेखाओं से 35 डिग्री अक्षांशों तक उच्च दाब पेटियां पाई जाती हैं। यहाँ उच्च दाब होने के दो कारण हैं। विषुवत रेखीय कटिबंध से गर्म होकर उठने वाली वायु ठंडी और भारी होकर कर्क तथा मकर रेखाओं से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच नीचे उतरती हैं और उच्च वायुदाब उत्पन्न करती हैं। पृथ्वी के दैनिक गति के कारण उपध्रुवीय क्षेत्रों से वायु विशाल राशियां कर्क तथा मकर रेखाओं से 35 डिग्री अक्षांशों के बीच एकत्रित हो जाती हैं, जिससे वहां पर उच्च वायुदाब उत्पन्न हो जाती हैं। नोट दिया है, विषुवत रेखा से 30 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांशों के मध्य दोनों गोलार्धों में उच्च वायुदाब की पेटियां उपस्थित होती हैं। इस उच्च वायुदाब वाली हल वाली पेटी को अश्व अक्षांश कहते हैं। इसका कारण यह है कि मध्य युग में यूरोप की में खेती के लिए पश्चिमी द्वीप समूह में पालदार जलयानों में लाद कर घोड़े भेजे जाते हैं भेजे जाते थे। प्रायः इन जलयानों को इन अक्षांशों के बीच वायु शांत रहने के कारण आगे बढ़ने में कठिनाई होती थी, अतः जलयानों का भार कम करने के लिए कुछ घोड़े समुद्र में फेंक दिए जाते थे। उपध्रुवीय निम्न वायुदाब 45 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांशों से क्रमशः आर्कटिक तथा अंटार्कटिक वृत्तों के बीच निम्न वायु भार की पेटियां पाई जाती हैं, जिसे उपध्रुवीय निम्न दाब पेटियां कहते हैं। ध्रुवीय उच्च वायुदाब 80 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी अक्षांश से उत्तरी तथा दक्षिणी ध्रुव तक उच्च दाब पेटियां पाई जाती हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों पवन, विंड। पृथ्वी के धरातल पर वायुदाब में क्षैतिज विषमताओं के कारण हवा उच्च वायुदाब क्षेत्र से निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर बहती है। क्षैतिज रूप से इस गतिशील हवा को पवन कहते हैं। ऊर्ध्वाधर दिशा में गतिशील हवा को वायुधारा एयर करंट कहते हैं। यदि पृथ्वी स्थिर होती है तो उसका धरातल समतल होता है, तो पवन उच्च वायुदाब वाले क्षेत्र के से सीधे निम्न वायुदाब वाले क्षेत्र की ओर समदाब रेखाओं पर समकोण बनाती हुई चलती है। परंतु वास्तविक स्थिति यह है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन कर रही है और उसका धरातल समतल नहीं है, अतः पवन कई कारणों के प्रभावाधीन अपनी दिशा में परिवर्तन करती हुई चलती हैं। ये कारण है दाब प्रवणता बल, कोरियोलिस प्रभाव और अपकेंद्रीय बल एवं भू भूघर्षण है।
कोरियोलिस प्रभाव क्या है, चलिए देखते हैं। पृथ्वी के घूर्णन के कारण पवनें अपनी मूल दिशा में विक्षेपित हो जाती हैं, इसे कोरियोलिस बल कहते हैं। इसका नाम फ्रांसीसी वैज्ञानिक के नाम पर पड़ा है, जिसने सबसे पहले इस बल के प्रभाव का वर्णन 1844 ईस्वी में किया। इस बल के प्रभाव अधीन उत्तरी गोलार्ध में पवनें दाहिनी ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर मुड़ जाती हैं। इस विक्षेप को फेरेल नामक वैज्ञानिक ने सिद्ध किया था, अतः इसे फेरल का फेरेल का नियम कहते हैं। इसे बाईस बैलेट नियम द्वारा भी समझा जा सकता है। इस नियम के अनुसार यदि कोई व्यक्ति उत्तरी गोलार्ध में पवन की ओर पीठ करके खड़ा हो तो उच्च दाब उसके दाईं ओर तथा निम्न दाब उसके बाईं ओर होगा। दक्षिणी गोलार्ध में स्थित इसके पीठ इस, इस सॉरी इसके ठीक विपरीत होगी। कोरियोलिस बल अक्षांशों के कोण के सीधा समानुपात में बढ़ता है। यह ध्रुवों पर सर्वाधिक एवं विषुवत वृत्त पर अनुपस्थित होता है, यानी ध्रुवों पर पवनों की दिशा में अधिकतम विक्षेप और विषुवत रेखा पर पवनों की दिशा में कोई विक्षेप नहीं होता। कोरियोलिस बल दाब प्रवणता के समकोण पर कार्य करता है। दाब प्रवणता बल समदाब रेखाओं के समकोण पर होता है। जितना दाब प्रवणता अधिक होगी पवनों का वेग उतना ही अधिक होगा और पवनों की दिशा उतनी ही अधिक विक्षेपित होगी। इन दो बलों के एक दूसरे के समकोण पर होने के कारण निम्न दाब क्षेत्रों में पवनें इसी के इर्द गिर्द बहती हैं। विषुवत वृत्त पर कोरियोलिस बल शून्य होता है और पवनें समदाब रेखाओं के समकोण पर बहती हैं, अतः निम्न दाब क्षेत्र और अधिक गहन होने के बजाय पूरित हो जाता है। यही कारण है कि विषुवत वृत्त के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात नहीं बनते। पवन निम्न प्रकार के होते हैं। पहला प्रचलित पवन, दूसरा मौसमी पवन, तीसरा स्थानीय पवन। चलिए पहला देखते हैं प्रचलित पवन। पृथ्वी के विस्तृत क्षेत्र में एक ही दिशा में वर्ष भर चलने वाली पवन को प्रचलित पवन या स्थायी पवन कहते हैं। स्थायी पवनें एक वायुभार कटिबंध से दूसरे वायुभार कटिबंध की ओर नियमित रूप से चला करती थी चला करती हैं। इसके उदाहरण हैं पछुआ पवन, व्यापारिक पवन और ध्रुवीय पवन। पछुआ पवन दोनों गोलार्धों में उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से उपध्रुवीय निम्न वायुदाब कटिबंधों की ओर चलने वाली स्थायी हवा को इनकी पश्चिम दिशा के कारण पछुआ हवा पछुआ पवन कहते हैं। पछुआ पवन का सर्वश्रेष्ठ विकास 40 डिग्री से 65 डिग्री दक्षिण अक्षांशों के मध्य पाया जाता है। यहाँ के इन अक्षांशों को गरजता चालीसा, प्रचंड पचासा तथा चीखता साठा कहते हैं। ये सभी नाविक के दिए हुए नाम हैं। चलिए कुछ स्थानीय शीतल हवाएं देखते हैं, नाम और उनके स्थान देखते हैं। विलीवाव, विलीवाव का स्थान दोस्तों हवा का स्थानीय नाम अलास्का का स्थानीय नाम है। बोरा दोस्तों एड्रियाटिक तट का स्थानीय हवा का स्थानीय नाम है। और मिस्ट्रल, मिस्ट्रल दोस्तों स्पेन एवं फ्रांस की हवा का स्थानीय नाम है। बुरान रूस के स्थानीय हवा का नाम है। बाइज दक्षिण फ्रांस का स्थानीय हवा का नाम है। पैम्पीरो अर्जेंटीना की स्थानीय हवा का नाम है। फ्रिया जेम ब्राज़ील के स्थानीय हवा का नाम है। नार्दर यूएसए का स्थानीय हवा का नाम है। नॉटी दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका का दोस्तों स्थानीय हवा का नाम है। दक्षिण अफ्रीका की दोस्तों स्थानीय हवा का नाम पोनेंटी है। मैक्सिको की स्थानीय हवा का नाम पेपा गायो है। और उत्तरी इटली के स्थानीय हवा का नाम मैस्ट्रेल है। इक्वाडोर के स्थानीय हवा का नाम नेवाडॉस है। विली विली ऑस्ट्रेलिया की दोस्तों स्थानीय हवा है। सिस्टॉन दोस्तों पूर्वी ईरान की स्थानीय हवा है। हबूब सूडान की स्थानीय हवा है। पुरगा दोस्तों टुंड्रा प्रदेश की स्थानीय हवा है। केप डॉक्टर दक्षिण अफ्रीका गणतंत्र का स्थानीय हवा है। इसे टेबल ब्लॉक कहते हैं। व्यापारिक पवन लगभग 30 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के क्षेत्र या उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब कटिबंधों की ओर दोनों गोलार्धों में वर्ष भर निरंतर प्रवाहित होने वाले पवन को व्यापारिक पवन कहा जाता है। कोरियोलिस बल और फेरल के नियम के कारण यह उत्तरी गोलार्ध में अपनी दाईं ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में अपने बाईं ओर विक्षेपित हो जाता है। ध्रुवीय पवन ध्रुवीय उच्च वायुदाब की पेटियों से उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटियों की ओर प्रवाहित पवन को ध्रुवीय पवन के नाम से जाना जाता है। उत्तरी गोलार्ध में इसकी दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर है। मौसमी पवन चलिए देखते हैं। मौसम या समय के परिवर्तन के साथ जिन पवनों की दिशा बदल जाती है उसे उन्हें मौसमी पवन कहा जाता है, जैसे मानसूनी पवन, स्थल समीर तथा समुद्री समीर। स्थल व समुद्री समीर ऊष्मा के अवशोषण तथा स्थानांतरण में स्थल व समुद्र में भिन्नता पाई जाती है। दिन के दौरान स्थल भाग समुद्र की अपेक्षा अधिक गर्म हो जाते हैं, अतः स्थल पर हवाएं ऊपर उठती हैं और निम्न दाब क्षेत्र बनता है, जबकि समुद्र अपेक्षाकृत ठंडे रहते हैं और उन पर उच्च वायुदाब बना रहता है। इससे समुद्र से स्थल की ओर दाब प्रवणता उत्पन्न होती है और पवनें समुद्र से स्थल की तरफ समुद्र समीर के रूप में प्रवाहित होती हैं। रात्रि में एक इसके एकदम विपरीत प्रक्रिया होती है। स्थल समुद्र की अपेक्षा जल्दी ठंडा होता है। दाब प्रवणता स्थल से समुद्र की तरफ होने पर स्थल समीर प्रवाहित होती है। तीसरा है स्थानीय पवन, प्रमुख गर्म स्थानीय पवन जिसका अंतर्गत आता है चिनुक। यह संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में रॉकी पर्वत श्रेणी से के पूर्वी ढलान के साथ चलने वाला गर्म या शुष्क पवन है। यह पवन रॉकी पर्वत के पूर्व के पशुपालकों के लिए बड़ा ही लाभदायक है, क्योंकि शीतकाल की अधिकांश अवधि में यह बर्फ को पिघलाकर चारागाह को बर्फ से मुक्त कराता है। फॉन फॉन दोस्तों यह एक आल्प्स पर्वत के उत्तरी ढाल से नीचे उतरने वाली गर्म एवं शुष्क हवा है। इसका सर्वाधिक प्रभाव स्विट्जरलैंड में होता है। आ, इसके प्रभाव से बर्फ पिघल जाती है और पशु चारकों के लिए चारागाह मिल जाता है। इसके प्रभाव से अंगूर जल्दी पक जाते हैं। हरमट्टन यह सहारा रेगिस्तान से उत्तर पूरब दिशा में चलने वाली गर्म और शुष्क हवा है। यह पवन सहारा से गिनी तट की ओर बहती है। गिनी तट पर इसे डॉक्टर हवा भी कहा जाता है।
सिरोको यह सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागर की ओर बहने वाली धूल से लदी गर्म हवा है। जब यह भूमध्य सागर पार करती है तो आर्द्र हो जाती है और इटली पहुंच जाती है। इसके अन्य स्थानीय नाम भी हैं, जैसे खमसिन मिस्र में और गिबिली लीबिया में और चिली में, चिली ट्यूनीशिया में, लेस्ट मेडिया में, सिरोको इटली में और लेबेक स्पेन में कहते हैं। सिमोम यह अरब रेगिस्तान में बहने वाली गर्म और शुष्क हवा है। ब्लैक रोलर यह उत्तरी अमेरिका के विशाल मैदान में दक्षिणी पश्चिमी यह उत्तरी पश्चिमी तेज धूल भरी चलने वाली आंधी है। ब्रिक फील्डर यह ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत में चलने वाली गर्म और शुष्क हवा है। नॉर्वेस्टर यह न्यूजीलैंड में उच्च पर्वतों से उतरने वाली गर्म एवं शुष्क हवा है। शामल यह इराक तथा फारस की खाड़ी में चलने वाली गर्म और शुष्क हवा है। चलिए कुछ अन्य गर्म हवाएं एवं स्थान उसके देखते हैं। नाम है फिर उसके स्थान है। ट्राइमोंटेन दोस्तों मध्य यूरोप में है और ऑयला हवाएं फ्रांस में चलती हैं। बर्गस हवाएं दोस्तों दक्षिण अफ्रीका में, सुखेवे दोस्तों सुखोवे सुखोवे रूस और कजाकिस्तान में, बागियो फिलीपींस और द्वीप फिलीपींस द्वीप समूह में चलती हैं। गारिश दोस्तों दक्षिणी पूर्वी ईरान में और लू उत्तरी भारत में चलती हैं। सोलेना दक्षिण पूर्वी स्पेन में चलती हैं और सामोन ईरान में चलती हैं। सांटा आना यह दक्षिण कैलिफोर्निया में सांटा आना घाटी से चलने वाली गर्म और शुष्क धूल भरी आंधी है। कोयम बैंग यह जावा इंडोनेशिया में बहने वाली गर्म हवा है। यह तंबाकू की खेती को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। जेट प्रवाह क्षोभ मंडल की ऊपरी परत में बहुत तीव्र गति से चलने वाले संकरे नलिकाकार एवं विसर्पी पवन प्रवाह को जेट प्रवाह कहते हैं। यह 6 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर इस पर पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित होता है। यह दोनों गोलार्धों में पाया जाता है, परंतु उत्तरी गोलार्ध में यह अधिक अधिक शक्तिशाली होता है। इसमें वायु 120 किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है। जेट प्रवाह वायुमंडलीय विक्षोभों, चक्रवातों, प्रतिचक्रवातों, तूफानों और वर्षा को उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। आधुनिक खोजों के अनुसार एशिया में मानसून पवनों के कारण जेट प्रवाह माना जाता है। यह यह पृथ्वी पर तापमान के वितरण का संतुलन बनाने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वायु राशियाँ, एयर मैसेस, वायुमंडल का वह विशाल एवं विस्तृत भाग जिसमें तापमान तथा आर्द्रता के भौतिक लक्षण क्षैतिज दिशा में समरूप हों, वायु राशि कहलाता है। सामान्यतः वायु राशियां सैकड़ों किलोमीटर तक विस्तृत होती हैं। एक वायु राशि में कई परतें होती हैं जो एक दूसरे के ऊपर क्षैतिज दिशा में क्षैतिज दिशा में फैली होती हैं। प्रत्येक परत में वायु के तापमान और आर्द्रता की स्थिति लगभग समान होती है। यह जलवायु तथा मौसम के अध्ययन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। वाताग्र, जब दो भिन्न प्रकार की वायु राशियां मिलती हैं तो उनके मध्य सीमा क्षेत्र को वाताग्र कहते हैं। वाताग्र चार प्रकार के होते हैं: शीत वाताग्र, उष्ण वाताग्र, अचर वाताग्र और अधिविष्ट वाताग्र। शीत वाताग्र, जब शीतल व भारी वायु आक्रामक रूप में उष्ण वायु राशियों को ऊपर धकेलती है, इस संपर्क क्षेत्र को शीत वाताग्र कहते हैं। उष्ण वाताग्र, यदि गर्म वायु राशियां आक्रामक रूप में ठंडी वायु राशियों के ऊपर चढ़ती हैं तो इस संपर्क क्षेत्र को उष्ण वाताग्र कहते हैं। अचर वाताग्र, जब वाताग्र स्थिर हो जाए तो इन्हें अचर वाताग्र कहा जाता है, अर्थात ऐसे वाताग्र जब कोई भी वायु ऊपर नहीं उठती। अधिविष्ट वाताग्र, यदि एक वायु राशि पूर्णतः धरातल के ऊपर उड़ जाए तो ऐसे वाताग्र को अधिविष्ट वाताग्र कहते हैं।
वाताग्र मध्य अक्षांशों में ही निर्मित होते हैं और तीव्र वायुदाब व तापमान प्रवणता इनकी विशेषता है। ये तापमान में अचानक बदलाव लाते हैं और इसी कारण वायु ऊपर उठती है, बादल बनते हैं और वर्षा होती है। बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स वे चक्रवाती वायु प्रणालियाँ प्रणालियाँ जो उष्ण कटिबंध से दूर मध्य व उच्च अक्षांशों में विकसित होती हैं, उन्हें बहिरुष्ण या शीतोष्ण कटिबंध कटिबंधीय चक्रवात कहते हैं। मध्य तथा उच्च अक्षांशों में जिस क्षेत्र से ये गुजरते हैं वहाँ मौसम संबंधी अवस्थाओं में अचानक तेजी से बदलाव होते हैं। बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ बनते हैं। आरंभ में वाताग्र अचर होता है। उत्तरी गोलार्ध में वाताग्र के दक्षिण में कोष्ण व उत्तर दिशा में ठंडी हवा प्रवाहित होती है। जब वाताग्र के साथ वायुदाब कम हो जाता है तो कोष्ण वायु उत्तर दिशा की ओर तथा ठंडी वायु दक्षिण दिशा में घड़ी की सुइयों के विपरीत चक्रवातीय परिसंचरण करती हैं। इस चक्रवातीय प्रवाह से बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात विकसित होता है, जिसमें एक उष्ण वाताग्र तथा एक शीत वाताग्र होता है। कोष्ण वायु आक्रामक रूप में ठंडी वायु के ऊपर चढ़ती है और उष्ण वाताग्र के पहले भाग में स्तरीय मेघ दिखाई देते हैं और वर्षा होती है। शीत वाताग्र के साथ कपासी मेघ बनते हैं। शीत वाताग्र उष्ण वाताग्र की अपेक्षा गति तीव्र गति से चलते हैं और अंततः उष्ण वाताग्रों को पूरी तरह ढक लेते हैं। यह को यह कोष्ण वायु ऊपर उठती है और इसका भूतल से कोई संपर्क नहीं रहता तथा अधिविष्ट वाताग्र बनता है एवं चक्रवात धीरे धीरे क्षीण हो जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात ट्रॉपिकल साइक्लोन्स उष्णकटिबंधीय चक्रवात आक्रामक तूफान हैं जिनकी उत्पत्ति उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के महासागरों पर होती है और ये तटीय क्षेत्रों की तरफ गतिशील होते हैं। ये चक्रवात आक्रामक पवनों के कारण विस्तृत विनाश, अत्यधिक वर्षा और तूफान लाते हैं। ये चक्रवात विध्वंसक प्राकृतिक आपदाओं में से एक हैं। हिंद महासागर में ये चक्रवात अटलांटिक महासागर में हरिकेन के नाम से, पश्चिमी प्रशांत और दक्षिणी चीन सागर में टाइफून और पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में विली विली के नाम से जाना जाते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात उष्णकटिबंधीय महासागरों में उत्पन्न और विकसित होते हैं। इनकी उत्पत्ति व विकास के लिए अनुकूल स्थितियां बृहत समुद्री सतह जहां तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो, कोरियोलिस बल का होना, दूसरा ऊर्ध्वाधर पवनों की गति में अंतर कम होना, चौथा है कमजोर निम्न दाब क्षेत्र, पांचवा है समुद्री तल तल तंत्र पर ऊपरी अपसरण। चक्रवातों के और अधिक अधिक विध्वंसक करने वाली ऊर्जा संघनन प्रक्रिया द्वारा ऊंचे कपासी स्तरीय मेघों से प्राप्त होती है जो इस टाइफून के केंद्र को घेरे रहती हैं। समुद्रों में लगातार आर्द्रता की आपूर्ति से ये तूफान अधिक प्रबल होते हैं। स्थल पर पहुंचकर आर्द्रता की आपूर्ति रुक जाती है और ये क्षीण होकर समाप्त हो जाते हैं। वे चक्रवात जो प्रायः 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश से गुजरते हैं, उनकी दिशा अनिश्चित होती है और ये अधिक विध्वंसक होते हैं। वह स्थान जहां से उष्णकटिबंधीय चक्रवात तट को पार करके जमीन पर पहुंचते हैं, चक्रवात का लैंडफॉल कहलाता है।
आर्द्रता ह्यूमिडिटी, वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को वायुमंडल की आर्द्रता कहते हैं। यह तीन प्रकार की होती है। पहला निरपेक्ष आर्द्रता एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, वायु की प्रति इकाई आयतन में विद्यमान जलवाष्प की मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहते हैं। इसे ग्राम प्रति घन मीटर में व्यक्त किया जाता है। दूसरा है विशिष्ट आर्द्रता स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, वायु के प्रति इकाई में भार में जलवाष्प के भार को विशिष्ट आर्द्रता कहते हैं। इसे ग्राम प्रति प्रति किलोग्राम की इकाई में मापा जाता है। साक्षी सापेक्ष आर्द्रता रिलेटिव ह्यूमिडिटी, किसी भी तापमान पर वायु में उपस्थित जलवाष्प तथा उसकी तापमान पर उसी वायु की जलवाष्प धारण करने की क्षमता के अनुपात के सापेक्ष आर्द्रता कहते हैं। इसे निम्न सूत्र द्वारा भी व्यक्त कर सकते हैं। सापेक्ष आर्द्रता बराबर होता है दोस्तों किसी ताप पर वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा बटे उसी ताप पर उसी वायु की जलवाष्प शोषण करने की क्षमता गुणे सौ होता है। सापेक्ष आर्द्रता सापेक्ष आर्द्रता जलवाष्प की मात्रा एवं वायु में तापमान वायु के तापमान पर निर्भर करता है। इसे प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। वायु में जलवाष्प की मात्रा अधिक होने पर सापेक्ष आर्द्रता अधिक होती है। वायु का तापमान कम होने पर सापेक्ष आर्द्रता बढ़ जाती है एवं तापमान बढ़ जाने पर सापेक्ष आर्द्रता कम हो जाती है। संतृप्त वायु की सापेक्ष आर्द्रता सौ प्रतिशत होती है। पैंतालीस प्रतिशत सापेक्ष आर्द्रता मनुष्य के लिए सबसे अधिक आरामदायक होता है। संघनन कंडेंसेशन, जल की गैसीय अवस्था के तरल या ठोस अवस्था में परिवर्तित होने की क्रिया को संघनन कहते हैं। यह दो कारकों पर निर्भर करता है, पहला तापमान की कमी पर, दूसरा वायु की सापेक्ष आर्द्रता पर। ओसांक ड्यू पॉइंट, वायु के जिस तापमान पर जल अपनी गैसीय अवस्था से तरल या ठोस अवस्था में परिवर्तित होता है उसे ओसांक कहते हैं। ओसांक पर वायु संतृप्त हो जाती है और उसकी सापेक्ष आर्द्रता सौ प्रतिशत होती है। ओस पड़ने के लिए ओसांक का हिमांक जीरो डिग्री सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए। पाला या तुषार फ्रॉस्ट, जब ओशांक हिमांक से नीचे होता है तब ओस के स्थान पर पाला पड़ता है। कोहरा, वायुमंडल की निचली परतों में एकत्रित धूल कण, धुएं के रज एवं संघनित जल पिंडों को कोहरा कहते हैं। ओशांक ओशांक से नीचे वायु का तापमान कम होने पर कोहरे का निर्माण होता है और इसमें दृश्यता एक किलोमीटर से कम की होती है। धुंध मिस्ट, हल्के फुल्के कोहरे को कुहासा या धुंध कहते हैं। इसमें दृश्यता एक किलोमीटर से अधिक किंतु दो किलोमीटर से कम की होती है।
बादल बादल मुख्यतः हवा के रुद्धोष्म एडियाबेटिक प्रक्रिया द्वारा ठंडे होने पर उसके तापमान के ओसांक से नीचे गिरने से बनते हैं। यह अल्प घनत्व के कारण वायुमंडल में तैरते हैं। रूप के आधार पर रूप के आधार पर बादल निम्न प्रकार के होते हैं। पहला है पक्षाभ बादल। इसका निर्माण 8000 से 12000 मीटर की ऊंचाई पर होता है। ये पतले तथा बिखरे हुए बादल होते हैं जो पंख के समान प्रतीत होते हैं। ये हमेशा सफ़ेद रंग के होते हैं। दूसरा है कपासी बादल। यह रुई के समान दिखते हैं। यह प्रायः 4000 से 7000 की मीटर की ऊंचाई पर बनते हैं। ये छितरे तथा इधर उधर बिखरे दिखाई देते हैं। ये चपटे आधार वाले होते हैं व शीर्ष गुंबदनुमा होता है। स्त्री स्त्री बादल, ये परतदार चादर जैसे होते लगते हैं। ये अधिकांश या पूर्ण आकाश को ढक रहते हैं, ढके रहते हैं।
ये दो या तीन किलोमीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। इसमें सतत वर्षण के गुण होते हैं। ये बादल सामान्यतः या तो ऊष्मा के ह्रास या अलग अलग तापमानों पर हवा के आपस में मिश्रित होने से बनते हैं। वर्षा बादल। वर्षा बादल काले या गहरे स्लेटी रंग के होते हैं या मध्य स्तरों या पृथ्वी के सतह से काफ़ी नज़दीक बनते हैं। ये सूर्य की किरणों के लिए बहुत ही अपारदर्शी होते हैं। कभी कभी बादल इतनी कम ऊंचाई पर होते हैं कि ये सतह को छूते हुए प्रतीत होते हैं। ये चार मूल रूपों के बादल मिलकर निम्नलिखित में से रूपों के बादल का निर्माण करते हैं। ऊंचे बादल। ऊंचे बादल पक्षाभ, पक्षाभ स्तरीय और पक्षाभ कपासी का निर्माण करते हैं। मध्य ऊंचाई बादल स्तरीय मध्य तथा कपासी मध्य बादल का निर्माण करते हैं। कम ऊंचाई के बादल स्तरीय कपासी, स्तरीय वर्षा बादल एवं कपासी वर्षा बादल का निर्माण करते हैं। नेफोस्कोप बादलों की दिशा की एवं गति मापने वाला यंत्र है। याद रखिएगा, नेफोस्कोप है बादलों की दिशा एवं गति को मापने वाला यंत्र। वर्षा रेनफॉल चलिए देखते हैं। जल, जब जल वाष्प की बूंदें जल के रूप में पृथ्वी पर गिरती हैं तो उसे वर्षा कहते हैं। वायु के ठंडा होने की विधियों के अनुसार वर्षा तीन प्रकार की होती है। पहला है संवहनी वर्षा, कन्वेक्शनल रेनफॉल। जब भूतल बहुत गर्म हो जाता है तो उसके साथ लगने वाली वायु भी गर्म हो जाती है। वायु गर्म होकर फैलती है और हल्की हो जाती है। यह हल्की वायु को ऊपर को उठने लगती है और संवहनी धाराओं का निर्माण होता है। ऊपर जाकर यह वायु ठंडी हो जाती है और इसमें उपस्थित जल वाष्प का संघनन होने लगता है। संघनन से कपासी मेघ बनते हैं, जिससे घनघोर वर्षा होती है और इसे संवहनी वर्षा कहते हैं। पर्वतकृत वर्षा, ओरोग्राफिक रेनफॉल। जब जल वाष्प से लदी हुई गर्म वायु को किसी पर्वत या पठार की ढलान के साथ ऊपर चढ़ना पड़ता है तो यह जल तो यह वायु ठंडी हो जाती है। ठंडी होने से यह संतृप्त हो जाती है और ऊपर चढ़ने से जल वाष्प का संघनन होने लगता है। इससे वर्षा होती है और इसे पर्वतकृत वर्षा कहते हैं। चक्रवाती वर्षा, साइक्लोनिक और फ्रंटल रेनफॉल। चक्रवातों द्वारा होने वाली वर्षा को चक्रवाती अथवा वाताग्री वर्षा कहते हैं। नोट, वर्षण जल वाष्प के संघनन के बाद नमी के मुक्त होने वाली होने की अवस्था को वर्षण कहते हैं। यह द्रव्य या ठोस अवस्था में ही हो सकता है। वर्षण जब पानी के रूप में होता है तो उसे वर्षा कहते हैं। जब तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से कम होता है तब वर्षण हिमतुलों के रूप में होता है, जिसे हिमपात कहते हैं। नमी षटकोणीय रवों के रूप में निर्मित होती है। वर्षा एवं हिमपात के अतिरिक्त वर्षण के दूसरे प्रकार सही सहिमवृष्टि और कारकापात हैं। कभी कभी वर्षा की बूंदें बादल से मुक्त होने के बाद बर्फ के छोटे गोलाकार ठोस टुकड़ों में परिवर्तित हो जाती हैं और तथा पृथ्वी की सतह पर पहुंचती हैं, जिसे ओला पत्थर कहते हैं। ये वर्षा की जल से बनती हैं जो कि ठंडी परतों से होकर गुजरती हैं। बादल फटना, क्लाउड बर्स्ट का अर्थ है भारी तूफान के साथ असाधारण रूप में भारी बरसात। चक्रवात प्रति चक्रवात, साइक्लोन एंड एंटी साइक्लोन। चक्रवात चक्रवात प्रति चक्रवात, इसकी उत्पत्ति विभिन्न प्रकार की वायु राशियों के मिश्रण के फलस्वरूप वायु की तीव्र गति से ऊपर उठकर बवंडर का रूप ग्रहण करने से होती है। चक्रवात केंद्र में कम दाब की स्थापना होने पर बाहर की ओर दाब बढ़ता है, बढ़ जाता है। इस अवस्था में हवाएं बाहर से भीतर की ओर चलती हैं, इसे चक्रवात कहा जाता है। निम्न दाब के चारों तरफ पवनों का परिक्रमण चक्रवाती परिसंचरण कहलाता है। प्रायः निम्न दाब क्षेत्रों पर वायु अभिसरित हो, होगी और ऊपर उठेगी। चक्रवात में वायु चलने की दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के विपरीत एंटी क्लॉकवाइज एवं दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा में होती है। टॉर्नेडो, हरिकेन व टाइफून चक्रवात के उदाहरण हैं। प्रति चक्रवात, जब केंद्र में दाब अधिक होता है तो केंद्र से हवाएं बाहर की ओर चलती हैं, इसे प्रति चक्रवात कहा जाता है। यानी उच्च वायु दाब क्षेत्रों के चारों तरफ पवनों का परिक्रमण प्रति चक्रवाती परिसंचरण कहा जाता है। उच्च दाब क्षेत्रों में वायु का अवतलन होता होगा और धरातल पर अपसारित होगी। इसमें वाताग्र फ्रंट्स का अभाव होता है। प्रति चक्रवात में वायु की दिशा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयां के अनुकूल तथा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के विपरीत होती है। चक्रवात में हवा केंद्र की तरफ आती है और ऊपर उठकर ठंडी होती है और और वर्षा कराती है, जबकि प्रति चक्रवात में मौसम साफ होता है। चक्रवात तथा प्रति चक्रवात में पवनों की दिशा का प्रारूप देखते हैं। दाब पद्धति है चक्रवात, केंद्र में दाब की दिशा है निम्न और पवन की दिशा का प्रारूप उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के दिशा के विपरीत चलती है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज, और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप क्लॉकवाइज चलती है। प्रति चक्रवात केंद्र में दाब की दिशा उच्च होती है और उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा के अनुरूप चलती है क्लॉकवाइज, और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत चलती है, एंटी क्लॉकवाइज चलती है। तड़ित झंझा व टॉर्नेडो यह भयंकर विध्वंसक अल्पकालीन स्थानीय तूफान है। यह अपेक्षाकृत कम क्षेत्रफल तक ही सीमित होते हैं। तड़ित झंझा उष्ण आर्द्र दिनों में प्रबल संवहन के कारण उत्पन्न होते हैं। तड़ित झंझा एक पूर्ण विकसित कपासी वर्षी मेघ है जो गरज व बिजली उत्पन्न करते हैं। जब यह बादल अधिक ऊंचाई तक चले जाते हैं, यहाँ तापमान शून्य से कम रहता है तो इससे ओले बनते हैं और ओलावृष्टि होती है। आर्द्रता कम होने पर ये तड़ित झंझा धूल भरी आंधियाँ लाते हैं। तड़ित झंझा की विशेषता उष्ण वायु उष्ण वायु का प्रबल ऊर्ध्व ऊर्ध्व प्रवाह है, जिसके कारण बादलों का आकार बढ़ता है और ये अधिक ऊंचाई तक पहुंचते हैं। इसके कारण वर्षा होती है। भयानक तड़ित झंझा से कभी-कभी वायु आक्रामक रूप में हाथी की सूंड की तरह सर्पिल अवरोहण करती है। इसमें केंद्र पर अत्यंत कम वायु दाब होता है और यह व्यापक रूप से भयंकर विनाशकारी होते हैं। इस परिघटना को टॉर्नेडो कहते हैं। टॉर्नेडो सामान्यतः मध्य अक्षांशों में उत्पन्न होते हैं। समुद्र पर टॉर्नेडो का जल स्तंभ कहते हैं, वाटर स्पाउट कहते हैं। यह जल एक एवं स्थल दोनों में उत्पन्न होता है। इसमें स्थलीय हवाओं का वेग 325 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। ऑस्ट्रेलिया एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के मिसिसिपी इलाकों में इसे तूफान का टोर्नेडो कहा जाता है। हरिकेन अटलांटिक महासागर में उठने वाली तथा पश्चिमी द्वीप समूह के चारों ओर चलने वाली भयंकर चक्रवाती तूफान है। इसकी गति 121 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। प्रशांत महासागर में उठने वाली तथा चीन महासागर में चलने वाली वक्रगामी कटिबंधीय चक्रवात को टाइफून कहते हैं। इसकी गति 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। विश्व की प्रमुख फसलें एवं उत्पादक देश हैं इसके।
चलिए दोस्तों विश्व की प्रमुख फसलें एवं उत्पादक देश देखते हैं। फसल है, फिर उसका प्रथम स्थान कौन सा देश है, फिर उसका दूसरा स्थान कौन सा है और तीसरा स्थान किसका है। गेहूं, गेहूं दोस्तों प्रथम स्थान चीन का है और प्रथम उत्पादक देश चीन है और दूसरा स्थान दोस्तों भारत का है और यूएसए दोस्तों तीसरे स्थान पर है उत्पादक के मामले में। चावल के उत्पादक के मामले में चीन प्रथम स्थान पर है, भारत दूसरे स्थान पर और इंडोनेशिया तीसरे स्थान पर है। मक्का दोस्तों उत्पादक के मामले में यूएसए प्रथम स्थान पर है और चीन दूसरे स्थान पर, ब्राजील, ब्राजील तीसरे स्थान पर। कपास का दोस्तों उत्पादक के मामले में यूएसए प्रथम स्थान पर है, दूसरे स्थान पर चीन है और पाकिस्तान तीसरे स्थान पर है। चाय, चाय दोस्तों चाय उत्पादक के मामले में भारत प्रथम स्थान पर है, चीन दूसरे स्थान पर है और श्रीलंका तीसरे स्थान पर है। गन्ना के उत्पादन में दोस्तों भारत प्रथम स्थान पर है और ब्राज़ील दूसरे स्थान पर, चीन तीसरे स्थान पर है। रबड़, रबड़ के उत्पादन में थाईलैंड प्रथम स्थान पर, मलेशिया दूसरे स्थान पर, इंडोनेशिया तीसरे स्थान पर है। तंबाकू के उत्पादन में चीन पहले स्थान पर, यूएसए दूसरे स्थान पर, भारत तीसरे स्थान पर। कहवा, कहवा के दोस्तों उत्पादन में ब्राज़ील पहले स्थान पर और कोलंबिया दूसरे स्थान पर, इंडोनेशिया तीसरे स्थान पर। तिलहन के दोस्तों उत्पादन में ब्राज़ील पहले स्थान पर, चीन दूसरे स्थान पर, तीसरे स्थान पर भारत है। ये, ये दोस्तों जो है जानकारी उत्पादन वर्ष 2020 के अनुसार है। विश्व में कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण डी हिटलसी ने किया था। विश्व में प्रमुख खनिज एवं उत्पादक देश देखते हैं। लोहा का उत्पादक देश दोस्तों प्रथम स्थान चीन है, दूसरा स्थान ऑस्ट्रेलिया का और तीसरा स्थान ब्राज़ील का है। तांबा का उत्पादन दोस्तों पहले स्थान पर चीन करता है, दूसरे स्थान पर सॉरी पहले स्थान पर चिली और दूसरे स्थान पर चीन और तीसरे स्थान पर पेरू करता है। मैंगनीज का उत्पादन दक्षिण अफ्रीका प्रथम स्थान है और दूसरे स्थान पर चीन है और तीसरे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया है। बॉक्साइट के उत्पादन में ऑस्ट्रेलिया पहले नंबर पर है, दूसरे नंबर पर चीन है, तीसरे नंबर पर ब्राज़ील है। जस्ता के उत्पादन में चीन प्रथम स्थान, चीन का प्रथम स्थान है, पेरू का द्वितीय स्थान है और ऑस्ट्रेलिया का दोस्तों तीसरा स्थान है। सोना के उत्पादन में चीन पहले नंबर पर है और ऑस्ट्रेलिया दूसरे नंबर पर और रूस तीसरे नंबर पर। चांदी के उत्पादन में मैक्सिको का स्थान पहला है और चीन का स्थान दूसरा है, पेरू का स्थान तीसरा है। कोयला के उत्पादन में चीन पहले स्थान पर है, यूएसए दूसरे स्थान पर और भारत तीसरे स्थान पर। यूरेनियम के उत्पादन में कजाकिस्तान पहले नंबर पर, कनाडा दूसरे नंबर पर और ऑस्ट्रेलिया तीसरे नंबर पर। खनिज तेल के उत्पादन में सऊदी अरब पहले नंबर पर, यूएसए दूसरे नंबर पर, रूस तीसरे नंबर पर। प्राकृतिक गैस के उत्पादन में यूएसए पहले नंबर पर, रूस दूसरे नंबर पर और ईरान तीसरे नंबर पर। अभ्रक के उत्पादन में चीन पहले नंबर पर, यूएसए दूसरे नंबर पर और मेडागास्कर तीसरे नंबर पर। हीरा के उत्पादन में रूस पहले नंबर पर, बोत्सवाना दूसरे नंबर पर, कनाडा तीसरे नंबर पर है। क्रोमियम के उत्पादन में दक्षिण अफ्रीका पहले नंबर पर, कजाकिस्तान दूसरे नंबर पर और भारत तीसरे नंबर पर। कैडमियम के उत्पादन में दोस्तों चीन पहले नंबर पर, दक्षिण कोरिया दूसरे नंबर पर और जापान तीसरे नंबर पर है।
निकेल के उत्पादन में इंडोनेशिया का स्थान पहला है, फिलीपींस का दूसरा स्थान है और रूस का तीसरा स्थान है। प्लैटिनम के उत्पादन में दक्षिण अफ्रीका का स्थान पहला है, रूस का स्थान दूसरा है और जिम्बाब्वे का स्थान तीसरा है। एल्यूमिनियम के उत्पादन में चीन का स्थान पहला है, रूस का स्थान दूसरा और भारत का स्थान तीसरा है। यह दोस्तों उत्पादन वर्ष 2020 के अनुसार है। विश्व के विनिर्माण उद्योग चलिए देखते हैं, उद्योग है और उसके उत्पादक देश हैं। सूती वस्त्र उद्योग ब्रिटेन, भारत और चीन, ब्रिटेन, भारत, चीन और रूस हैं उत्पादक देश। और लौह इस्पात उद्योग उत्पादक देश है संयुक्त राज्य अमेरिका, यूक्रेन, जापान और रूस। ऊनी वस्त्र उद्योग उत्पादन के मामले में जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका और ब्रिटेन है। रेशमी वस्त्र उद्योग में दोस्तों रूस, जापान, चीन, फ्रांस और भारत है। मोटर गाड़ी उद्योग में दोस्तों संयुक्त राज्य America, Japan, Germany, France, Italy, रूस और स्पेन है। पोत निर्माण उद्योग में जापान, स्वीडन, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका है। वायुयान निर्माण उद्योग में संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन और रूस आदि हैं। रसायन उद्योग में सल्फ्यूरिक अम्ल में दोस्तों उत्पादन दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान, जर्मनी और ग्रेटर ब्रिटेन में है। नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के उत्पादन में संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और भारत। फॉस्फेट उर्वरक के संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और पोटास उर्वरक में जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका है। विश्व के प्रमुख औद्योगिक नगर चलिए देखते हैं, नगर और उसके उद्योग हैं। बेलाफास्ट, बेलाफास्ट का उद्योग दोस्तों जहाज निर्माण है। चेलियाबिंस्क दोस्तों का है लोहा और इस्पात का। बर्मिंघम का दोस्तों लोहा और इस्पात। डेट्रॉइट में दोस्तों ऑटोमोबाइल्स। एसेन जर्मनी में दोस्तों लोहा और इस्पात। ग्लासगो में दोस्तों जहाज निर्माण। हवाना नगर में दोस्तों सी, सिगार का सिगार उद्योग होता है। हॉलीवुड में दोस्तों फिल्म उद्योग। लॉस एंजल्स में दोस्तों पेट्रोलियम और फिल्म उद्योग होता है। कंसास में दोस्तों मांस उद्योग होता है। कोबे में दोस्तों लोहा इस्पात और कीव में इंजीनियरिंग उद्योग होता है। लियोन्स फ्रांस में दोस्तों सिल्क उद्योग और मैनचेस्टर में सूती वस्त्र उद्योग होता है। मिलान, मिलान में दोस्तों सिल्क वस्त्र उद्योग। फिलाडेल्फिया में दोस्तों लोकोमोटिव उद्योग। फिलामाउथ, पिलामाउथ में दोस्तों प्लेमाउथ में दोस्तों जहाज निर्माण उद्योग और पिट्सबर्ग में लोहा और इस्पात उद्योग। शेफील्ड ब्रिटेन में कैंची छुरी उद्योग और सिएटल में दोस्तों वायुयान निर्माण उद्योग होता है। वेनिस में कांच उद्योग, व्लादिवोस्टक में जहाज निर्माण उद्योग, वेलिंगटन में दोस्तों डेयरी उद्योग, मुल्तान में मिट्टी के बर्तन, ढाका में कालीन उद्योग, म्यूनिख जर्मनी, म्यूनिख जर्मनी में लेंस निर्माण उद्योग, नागोया में दोस्तों जहाज निर्माण और सूती वस्त्र उद्योग, ओसाका में सूती वस्त्र और लोहा इस्पात उद्योग है। विश्व की प्रमुख जनजातियां चलिए देखते हैं, जनजाति और संबंधित देश देखते हैं। एस्किमो जनजाति दोस्तों संबंधित है ग्रीनलैंड और कनाडा से। रेड इंडियन जनजाति दोस्तों उत्तरी अमेरिका कनाडा से संबंधित है। किर्गिज जनजाति मध्य एशिया से संबंधित है। पिग्मी जनजाति का क्षेत्र दोस्तों कांगो बेसिन है। माओरी जनजातियों का क्षेत्र न्यूजीलैंड है। बोरो जनजाति का क्षेत्र ब्राजील है। मासाई जनजाति का क्षेत्र पूर्वी अमेरिका कीनिया है और इंकाया जनजाति का क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका है। वेदास का जनजाति जनजाति क्षेत्र वेदास जनजाति का क्षेत्र श्रीलंका है।
हैदा जनजाति का क्षेत्र अमेरिका है। नीग्रो जनजाति का क्षेत्र मध्य अफ्रीका है। तारतार जनजाति का क्षेत्र साइबेरिया है। सेमांग जनजाति का क्षेत्र मलेशिया है। बुद्धू जनजाति का क्षेत्र अरब है। यूकाधिर जनजाति का क्षेत्र साइबेरिया है। पपुआंस जनजाति का क्षेत्र न्यू गिनी है। आइनू आइनू दोस्तों जापान की जनजाति है। वाकू दोस्तों टुंड्रा प्रदेश और बुशमैन कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना की जनजाति है और जुलू नेटाल प्रांत दक्षिण अफ्रीका की जनजाति है। विश्व की प्रमुख वनस्पति चलिए देखते हैं। वनस्पति और उसके संबंधित क्षेत्र हैं। ट्रोपोफाइट ट्रोपोफाइट वनस्पति संबंधित क्षेत्र है। उष्णकटिबंधीय जल जलवायु वाली घास एवं वनस्पति क्षेत्र है। हाइग्रोफाइट वनस्पति मिलती हैं दलदली एवं भूमध्य रेखीय उष्ण आर्द्रता वाली वनस्पति। जेरोफाइट दोस्तों संबंधित है उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्रों की वनस्पति से। और हाइड्रोफाइट दोस्तों संबंधित है जल प्लवा जल प्लावित क्षेत्रों की वनस्पति से। मेसोफाइट संबंधित है शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की वनस्पति से। क्रायोफाइट संबंधित है टुंड्रा एवं शीत प्रधान क्षेत्रों की वनस्पति से। हेलोफाइट संबंधित है नमकीन क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति से। लियो लिथोफाइट संबंधित है कड़ी चट्टानों में उगने वाली वनस्पति से। कबीलाई मानवों कबीलाई मानवों के कुछ प्रमुख आवास चलिए देखते हैं। ऑल ऑल दोस्तों यह यूरोप के कौके कॉकेशस पर्वतीय एवं मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली मानव प्रजाति का तंबूनुमा आवास है। यह लकड़ी के ऊपर चमड़ा मदकर वृत्ताकार ढांचे में बना होता है। इग्लू यह टुंड्रा प्रदेश के एस्किमो प्रजातियों द्वारा बर्फ से बनाया गया अर्धगोलाकार आवास है। इजबा यह उत्तरी रूस के ग्रामीण क्षेत्रों में तिकोनी रंगीन दीवारों से बना मानव आवास है। क्राल यह अफ्रीका के वांटू एवं काफिर तथा नेटाल दक्षिण अफ्रीका के जुलू प्रजातियों द्वारा घास से निर्मित मानव अधिवास है। तिपी यह रॉकी पर्वत के पूर्वी भागों में निवास करने वाले रेड इंडियनों द्वारा निर्मित तंबू के आकार का आवास है, जो मुख्यतः बिसन बैल के चमड़े से बनाया जाता है। युर्त यह मध्य एशिया के स्टेपी क्षेत्र के निवासियों गिरखीज, कालमुख और कज्जाक द्वारा पशुओं की खालों से निर्मित अस्थायी मानव आवास है। विश्व के प्रमुख भौगोलिक उपनाम। सात पहाड़ियों का नगर रोम इटली को कहते हैं। पोप का शहर रोम को कहते हैं। रक्तवर्ण महिला रोम को कहते हैं। प्राचीन विश्व की सामग्री रोम को कहते हैं। पश्चिम का बेबीलोन रोम को कहते हैं। Eternal city holy city Rome को कहते हैं। एटली एंटीलीज का मोती क्यूबा को कहते हैं। Sugar bowl of the world कहते हैं क्यूबा को कहते हैं। चीनी का कटोरा क्यूबा को कहते हैं। गगनचुंबी इमारतों का नगर न्यूयॉर्क को कहते हैं। Pearl of the Orient Singapore को कहते हैं। क्वेकर सिटी फिलाडेल्फिया को कहते हैं। हवा वाला शहर गार्डन सिटी शिकागो कहते हैं। चीन का शोक हांगाहो नदी है, पीली नदी, और निरंतर बहने वाली झरनों का शहर क्वीटो इक्वाडोर है। हर्मिट किंगडम दोस्तों कोरिया कहते हैं। लैंड ऑफ मॉर्निंग काम कहते हैं कोरिया को। Land of the golden fleece Australia को कहते हैं। लैंड ऑफ कंगारू ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। Land of golden wool Australia को कहते हैं। Land of thousand lakes, land of thousand lakes कहते हैं फिनलैंड को। Lakes, land of thousand lakes Finland को कहते हैं।
Land of midnight sun Norway को कहते हैं। भूमध्य सागर का द्वार जिब्राल्टर को कहते हैं। होली लैंड दोस्तों जेरूसलम इसराइल को कहते हैं। ग्रेनाइट सिटी एवरडीन स्कॉटलैंड को कहते हैं। एमराल्ड द्वीप आयरलैंड को कहते हैं। नील नदी की देन को कहते हैं मिस्र को। एम्पायर सिटी दोस्तों न्यूयॉर्क को कहते हैं। क्वीन ऑफ एड्रियाटिक वेनिस को कहते हैं इटली को, वेनिस इटली को कहते हैं। अरब सागर की रानी पूर्व का वेनिस कोच्चि भारत को कहते हैं। प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप स्विट्जरलैंड को कहते हैं। सूर्योदय का देश जापान को। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट भूटान को कहते हैं। Land of white elephant Thailand को कहते हैं। Land of the thousand elephant Laos को कहते हैं। लिली का देश कनाडा को कहते हैं। Never never land Paris of Norway को कहते, नॉर्थ को कहते हैं, पेरिस ऑफ नॉर्थ को कहते हैं। हेरिंग पॉन्ड अटलांटिक महासागर को कहते हैं। संसार की छत पामीर को, पामीर के पठार को कहते हैं। Venice of the world Stockholm Sweden को कहते हैं। गोरों का की कब्र गिनी तट को कहते हैं। लैंड ऑफ केक्स कहते हैं स्कॉटलैंड को। कॉकपिट का ऑफ यूरोप बेल्जियम को कहते हैं। City of golden gate San Francisco को कहते हैं। स्वप्निल मीनारों वाला शहर ऑक्सफोर्ड को कहते हैं। दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहते हैं। अंध महाद्वीप अफ्रीका को कहते हैं। स्वर्णिम पैगोडा का देश म्यांमार को कहते हैं। संसार की रोटी का भंडार पेरिस ऑफ नॉर्थ अमेरिका को कहते हैं। संसार का निर्जनतम द्वीप त्रिस्तान की डी कुन्हा को कहते हैं। सात टापुओं का नगर मुंबई भारत को कहते हैं। पूर्व का मैनचेस्टर ओसाका जापान को कहते हैं। फॉरबिडन सिटी कहते हैं ल्हासा तिब्बत, तिब्बत को। और इंग्लैंड का बगीचा केंट इंग्लैंड को कहते हैं। भारत का बगीचा बेंगलुरु भारत को कहते हैं। आंसुओं का प्रवेश द्वार बाब अल बाब अल माउब जल डबरू मध्य को कहते हैं। मोतियों का द्वीप बहरीन को कहा जाता है। यूरोप के बारूद का पी, पीपा कहते हैं बाल्कन को। लैंड ऑफ सेटिंग सन कहते हैं ब्रिटेन को। श्वेत शहर कहते हैं बेलग्रेड यूगोस्लाविया को। भारत का मसालों का बगीचा केरल भारत को कहते हैं। स्मारकों की रानी स्मारकों की नगरी कहते हैं वियना ऑस्ट्रिया को। विश्व की जन्नत कहते हैं पेरिस फ्रांस को। एशिया का पेरिस कहते हैं थाईलैंड को। Island of close island of cloves कहते हैं जंजीबार तंजानिया को। Garden province of South Africa कहते हैं ने, कहते हैं नेटाल दक्षिण अफ्रीका को। पिलर्स ऑफ हरक्यूलिस कहते हैं स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर को। और पवन चक्कियों की भूमि नीदरलैंड को कहा जाता है। हिंद महासागर का मोती पूर्व की मोती श्रीलंका को कहते हैं। सुकुमार फूलों का देश जापान को कहते हैं। पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन जापान को कहते हैं। विश्व के प्रसिद्ध स्थान चलिए देखते हैं। Al Al Aqsa well Wailing Wall Temple Mount Jerusalem Israel को इजराइल में है। बकिंघम पैलेस बिलिंग्स गेट दोस्तों लंदन इंग्लैंड में है। ग्राउंड केन्यन अरी, अरिजोना यूएसए में है। झुकी हुई मीनार पीसा इटली में है। मर्डेका पैलेस जकार्ता इंडोनेशिया में। पोर्सलिन टावर नानकिंग चीन में है। रेड स्क्वायर और क्रेमलिन मास्को में है। स्फिक्स और पिरामिड मिस्र में है। सेंट सोफिया कॉन्स्टेंटिनोपल में है।
Brandenburg Gate, Brown House Berlin Germany में, कोल, कोलोसियम रोम इटली में, काबा मक्का सऊदी अरब में, lower Eiffel tower Paris France में, पोटाला लहासा तिब्बत में, श्वेत डेगन पैगोडा रंगून म्यांमार में, Broadway Street Broadway Street Statue of Liberty Empire State Building New York USA में है, White House Pentagon Washington DC में, ओपेरा हाउस सिडनी में है। विश्व की प्रमुख भौगोलिक खोजें R Amundsen Norway. R Amundsen Norway की खोज दोस्तों दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे, 1911 में पहुंचे थे। रॉबर्ट पियरी अमेरिका के उत्तरी ध्रुव की खोज इन्होंने की थी 1909 में। कोलंबस इटली के पश्चिमी द्वीप समूह की खोज चौदह सौ बानबे में दक्षिण अमेरिका की खोज की थी। पश्चिम द्वीप समूह की खोज चौदह सौ बानबे में और दक्षिण अमेरिका की खोज चौदह सौ अट्ठानबे में। जॉन कैवेट इटली के न्यू न्यू फाउंडलैंड की खोज चौदह सौ संतानवे में की थी इन्होंने। कैप्टन कुक इंग्लैंड के इन्होंने खोज किया था हवाई द्वीप समूह का 1770 में। कोपरनिकस पोलैंड के इन्होंने सौर मंडल को खोजा था 1540 में। फर्दिनंद दी लैप, लैप्से लेपेप्स स्वेज नहर का निर्माण इन्होंने करवाया था अठारह सौ उनहत्तर में। केपलर जर्मन के थे जो ग्रहों की गति के नियम का प्रतिपादन इन्होंने किया था, प्रतिपादित किया था सोलह सौ ईस्वी में। लिंडबर्ग प्रथम सोलो उड़ान पेरिस से न्यूयॉर्क तक इन्होंने किया था उन्नीस सौ सत्ताईस में। वास्को डी गामा पुर्तगाल के थे जो कि केप ऑफ गुड होप होकर भारत आगमन पर आए थे, भारत आए थे चौदह सौ अट्ठानबे में। फ्रिड फ्रिड फ्रिड्ज सॉरी फ्रिडजॉफ नानसेन ग्रीनलैंड व उत्तरी ध्रुव का पहाड़ी भाग इन्होंने खोजा था अठारह सौ अट्ठासी में। फर्नाडो मैग, मैगलन एवं देलकानो इन्होंने दोस्तों विश्व का भ्रमण किया, अटलांटिक के दक्षिण से प्रशांत महासागर की खोज की पंद्रह सौ उन्नीस में। बार्थोलोमियो डियास पुर्तगाल के इन्होंने दोस्तों उत्तम आशा अंतरी अंतरीप केप ऑफ गुड होप की खोज की चौदह सौ अट्ठासी में। ओबेल टस्मान इन्होंने न्यूजीलैंड का खोजा था सोलह सौ बयालीस में और ऑस्ट्रेलिया को सोलह सौ चौवालीस में। जैक कार्तियार फ्रांस के इन्होंने कनाडा को खोजा था। स्पेन का कार्टेज स्पेन के इन्होंने मैक्सिको को पंद्रह सौ उन्नीस में खोजा था। नोट, प्रशांत महासागर नामकरण मैगलन ने किया था। प्रशांत महासागर का नामकरण मैगलन ने किया था। भौगोलिक खोजों का प्रोत्साहन देने में जिन शासकों ने प्रमुख भूमिका निभाई उनमें पुर्तगाल के राजकुमार हेनरी द नेविगेटर तथा स्पेन की महारानी इजाबेल प्रमुख हैं। यूरोप वासियों ने कंपास का ज्ञान अरबों से सीखा है। विश्व के महासागर चलिए देखते हैं। प्रशांत महासागर, इसका क्षेत्रफल है दोस्तों सोलह करोड़ सत्तावन लाख तेईस हजार सात सौ चालीस किलोमीटर स्क्वायर। इसका गहरा स्थान है मेरियाना गर्त जो कि ग्यारह हजार ग्यारह हजार बाईस मीटर का है। अटलांटिक महासागर, इसका क्षेत्रफल है आठ करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हजार छः आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर। इसका गहरा स्थान है प्यूरिटो रिको गर्त जो कि आठ हजार तीन सौ तीन सौ बानबे मीटर गहरा है। हिंद महासागर, इसका क्षेत्रफल है सात करोड़ चौंतीस लाख पच्चीस हजार पाँच सौ किलोमीटर स्क्वायर। सुंडा गर्त इसका सबसे गहरा स्थान है जिसकी गहराई आठ हजार एक सौ बावन मीटर की है।
आर्कटिक महासागर का क्षेत्रफल है दोस्तों एक लाख चालीस हज़ार सॉरी एक करोड़ चालीस लाख छप्पन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर और यूरेशियन बेसिन इसका सबसे गहरा स्थान है जो कि पाँच हज़ार चार सौ पचास मीटर है। आ, अंटार्कटिक महासागर इसका क्षेत्रफल दोस्तों अप्राप्त है और गहरा स्थान इसका अप्राप्त है। विश्व की प्रमुख नहरें देखते हैं। सू नहर, सू नहर दोस्तों स्थान संयुक्त राज्य अमेरिका में है और इसकी स्थिति सुपीरियर झील को ह्यूरिन झील से जोड़ती है। ईरी नहर, ईरी नहर की स्थान संयुक्त राज्य अमेरिका में है और यह ईरी झील और मिशिगन झील को जोड़ती है। गोटा नहर स्वीडन में स्टॉकहोम और गुटेनबर्ग के बीच है। कील नहर दोस्तों जर्मनी में है और उत्तर सा, उत्तर सागर और उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के बीच है। उत्तर सागर नहर नीदरलैंड में है और उत्तरी सागर व एम्स्टर्डम के बीच है। मैनचेस्टर नहर ग्रेट ब्रिटेन में है, मैनचेस्टर और लिवरपूल के बीच में है। या न्यू वाटरवे नीदरलैंड में है, उत्तरी सागर और रॉटरडैम के बीच है। वोल्गा डॉन नहर रूस में है और रोस्टोव और स्टालिनग्राड के बीच है। या वेलन नहर कनाडा की है और ईरी और ओंटो ओंटारियो के बीच है। या केपी नहर, केपी नहर दोस्तों भारत की है, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच की है। स्वेज नहर दोस्तों मिस्र की है, लाल सागर और भूमध्य सागर के बीच है। पनामा नहर पनामा में है और कैरिबियन सागर और प्रशांत महासागर के बीच है। अल्बर्ट नहर पश्चिम यूरोप में है और एंटवर्प लीग और बेनेलक्स को जोड़ती है। स्वेज नहर, इसका निर्माण अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। इसके निर्माण का कार्य अठारह सौ चौवन में एक फ्रांसीसी इंजीनियर फर्दिनंद दा लेप्से लेपेप्स को सौंपा गया था। इस नहर की लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर, औसत गहराई सोलह दशमलव पंद्रह मीटर, अधिकतम चौड़ाई तीन सौ पैंसठ मीटर और न्यूनतम चौड़ाई साठ मीटर की है। इस नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार यहाँ पर यानी भूमध्य सागर की ओर पोर्ट सईद तथा दक्षिण प्रवेश द्वार पर यानी लाल सागर की ओर पोर्ट स्वेज स्थित है। इस नहर के उत्तरी भाग लिटिल झील, मध्य साग मध्य भाग टिमसा झील एवं दक्षिण भाग में ग्रेट बीटर झील है। ये सभी खारे पानी की झीलें हैं। इस नहर के पश्चिमी किनारे पर इस्माइलिया नगर है। उन्नीस सौ छप्पन में मिस्र द्वारा इस नहर का राष्ट्रीयकरण किया गया था। पनामा नहर, इसका निर्माण 14 अगस्त 1914 में हुआ। 15 अगस्त 1914 को यह जलपोतों के आवागमन के लिए खोल दिया गया। इस नहर की कुल लंबाई बयासी किलोमीटर है, औसत चौड़ाई 90 मीटर और न्यूनतम गहराई 12 मीटर की है। यह नहर पनामा जल डमरू मध्य को काट कर बनाया गया। प्रारंभ में इस पर अमेरिका का अधिकार था, परंतु 2000 ईस्वी में इस पर पनामा का अधिकार हो गया। इसमें जलपास प्रणाली है। गाटून झील पनामा में स्थित एक कृत्रिम मीठे पानी की झील है। यह पनामा नहर का हिस्सा है और इस नहर को अलग लगभग तैंतीस प्रतिशत सॉरी इस नहर का लगभग तैंतीस किलोमीटर हिस्सा इस झील से होकर गुजरता है। इसके लगभग इसके जलस्तर की ऊंचाई 26 मीटर की है। इसमें प्रवेश करने के लिए जहाज़ों को लॉक्स के सहारे ऊपर उठाना पड़ता है। विश्व की प्रमुख जलसंधियाँ जलसंधि जलसंधियों दो भिन्न जल राशियों को जोड़ती हैं एवं दो जलखंडों को स्थलखंडों को अलग करती हैं, जैसे मलक्का जलसंधि अंडमान सागर और दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है तथा मलक्का प्रायद्वीप को सुमात्रा द्वीप से अलग करती है।
विश्व के प्रमुख जलप्रपात एंजिल जलप्रपात वेनेजुएला में है और इसकी ऊंचाई नौ सौ उन्यासी मीटर की है। योसेमाइट जलप्रपात कैलिफोर्निया में है और इसकी ऊंचाई सात सौ उनतालीस मीटर की है। द मर्डल फोसेन इस जलप्रपात दोस्तों नॉर्वे में है और इसकी ऊंचाई 655 मीटर की है। तुगेला जलप्रपात दोस्तों दक्षिण अफ्रीका में है, इसकी ऊंचाई 614 मीटर की है। कुकवेनन जलप्रपात वेनेजुएला में है, इसकी ऊंचाई 610 मीटर की है। विक्टोरिया जलप्रपात जिम्बाब्वे और जाम्बिया की सीमा पर है और इसकी ऊंचाई 108 मीटर है। सुदरलैंड जलप्रपात न्यूजीलैंड में है, इसकी ऊंचाई 580 मीटर है। रिबोन रिबोन दोस्तों जलप्रपात कैलिफोर्निया की है, इसकी ऊंचाई चार सौ इक्यानबे मीटर की है। ग्रेट कामाराना की गुयाना में है और इसकी ऊंचाई चार सौ अट्ठासी मीटर है। डेल्ला दोस्तों कनाडा में है और इसकी ऊंचाई 440 है। गावार्नी जलप्रपात फ्रांस का है और इसकी ऊंचाई 422 मीटर का है। जोग गरसोप्पा जलप्रपात भारत का है और इसकी ऊंचाई 255 मीटर की है। नियाग्रा जलप्रपात कनाडा और अमेरिका की सीमा पर है, इसकी ऊंचाई तिरपन दशमलव छः मीटर की है। एंजिल जलप्रपात कैरो नदी कैरो नदी पर, नियाग्रा जलप्रपात सेंट लॉरेंस नदी पर, विक्टोरिया जलप्रपात जम्बेजी नदी पर, बोयोमा जलप्रपात जैरी नदी पर और स्टेनले जलप्रपात कांगो नदी पर। एंजिल विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। जोग जलप्रपात शरावती नदी पर स्थित है, इसे महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। विश्व की प्रमुख झीलें चलिए देखते हैं। कैस्पियन सागर, इसके इससे संबंधित क्षेत्र हैं रूस, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजबर अजरबैजान और ईरान है। इसका क्षेत्रफल है तीन लाख इकहत्तर हजार किलोमीटर स्क्वायर का। सुपीरियर झील, इसके संबंधित क्षेत्र अमेरिका और कनाडा है और इस, इसका क्षेत्रफल है बयासी हज़ार एक सौ किलोमीटर स्क्वायर। विक्टोरिया झील, विक्टोरिया झील दोस्तों संबंधित क्षेत्र केन्या, युगांडा और तंजानिया है। इसका क्षेत्रफल उन उनहत्तर हज़ार चार सौ चौरासी किलोमीटर स्क्वायर है। अरल सागर, अरल सागर झील संबंधित क्षेत्र है कजाकिस्तान एवं उज्बेकिस्तान। इसका क्षेत्रफल अड़सठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। हुरन झील, हुरून झील दोस्तों, हुरन झील है दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा संबंधित क्षेत्र। इसका क्षेत्रफल उनसठ हज़ार छः सौ किलोमीटर स्क्वायर है। मिशिगन झील दोस्तों संबंधित क्षेत्र है संयुक्त राज्य अमेरिका, इसकी इसका क्षेत्रफल सत्तावन हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर है। टांगानिका झील संबंधित क्षेत्र है तंजानिया, जाम्बिया और जैरे। इसका क्षेत्रफल बत्तीस हज़ार नौ सौ किलोमीटर स्क्वायर है। बैकाल झील दोस्तों संबंधित क्षेत्र रूस है। इसका क्षेत्रफल इकतीस हज़ार सात सौ बाईस किलोमीटर स्क्वायर है। मालावी झील दोस्तों मलावी तथा मोजाम्बिक इससे संबंधित क्षेत्र है और उनतीस हज़ार छः सौ चार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। ग्रेट स्लेव झील कनाडा की है, इसका क्षेत्रफल अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर है। इर्रा झील सॉरी इर्री झील दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की है, इसकी इसका क्षेत्रफल पच्चीस हज़ार छः सौ सत्तर किलोमीटर स्क्वायर है। विनीपेग झील कनाडा की है दोस्तों और इसका क्षेत्रफल चौबीस हज़ार तीन सौ।
सत्तासी किलोमीटर स्क्वायर है। ओंटेरियो झील दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका तथा कनाडा की है। इसकी, इसका क्षेत्रफल उन्नीस हज़ार दस किलोमीटर स्क्वायर है। बालखस झील दोस्तों कजाकिस्तान क्षेत्रफल इसका और अट्ठारह हज़ार दो सौ साठ किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। चाड झील का संबंधित क्षेत्र नाइजीरिया, नाइजर व चाड, कैमरून है। इससे इसका क्षेत्रफल सत्रह हज़ार आठ सौ किलोमीटर स्क्वायर। लाडोगा झील दोस्तों, लाडोगा झील दोस्तों संबंधित क्षेत्र रूस है। इसका दोस्तों है क्षेत्रफल सत्रह हज़ार छः सौ किलोमीटर स्क्वायर। ओनेगा झील दोस्तों संबंधित क्षेत्र रूस है। इसका क्षेत्रफल नौ हज़ार सात सौ बीस किलोमीटर स्क्वायर। आयर झील का संबंधित क्षेत्र ऑस्ट्रेलिया है और नौ हज़ार तीन सौ तीन सौ किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। टीका टीटीकाका झील पेरू और बोलीविया है इसका क्षेत्रफल संबंधित क्षेत्र और इसका क्षेत्रफल आठ हज़ार तीन सौ किलोमीटर स्क्वायर है। नी, निकारगुआ झील दोस्तों इसका संबंधित क्षेत्र निकारगुआ है, निकारागुआ है और इसका क्षेत्रफल आठ हज़ार एक सौ सत्तावन किलोमीटर स्क्वायर है। आ, अथाबास्का झील कनाडा इसका संबंधित क्षेत्र है और इसका क्षेत्रफल सात हज़ार नौ सौ छत्तीस किलोमीटर स्क्वायर है। रेंडियर झील का दोस्तों संबंधित क्षेत्र कनाडा है और इसका क्षेत्रफल छः हज़ार छः सौ पचास किलोमीटर स्क्वायर है। रुडोल्फ झील, रुडोल्फ झील केन्या है संबंधित क्षेत्र और इसका क्षेत्रफल छः हज़ार चार सौ पाँच किलोमीटर स्क्वायर है। इसिक झील, इसिक कुल झील इसका संबंधित क्षेत्र किर्गिस्तान है और इसका क्षेत्रफल छः हज़ार दो सौ अस्सी किलोमीटर स्क्वायर है। बैकाल झील के पूर्वी भाग में ब्यूरेट नामक जनजाति पाई जाती है। बैकाल झील विश्व की सबसे गहरी एक हज़ार छः सौ बीस मीटर गहरी झील है। टांगानिका झील विश्व की सबसे लंबी 660 किलोमीटर मीठे जल की झील है। यह विश्व की दूसरी सबसे गहरी 1436 मीटर की झील है। कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है खारे पानी की। मीठे जल की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील है। विक्टोरिया झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। टिटिकाका लेक हनीमून लेक कहलाती है। विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर चलिए देखते हैं। एवरेस्ट, एवरेस्ट पर्वत शिखर दोस्तों नेपाल में है और इसकी ऊंचाई 8850 मीटर की है। ग्रेशर ब्रह्म शिखर दोस्तों पाकिस्तान में है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार अड़सठ मीटर की है। केटू गॉडविन ऑस्टिन का दोस्तों यह भारत में है और इसकी ऊंचाई 8611 मीटर की है। गोसाईनाथ दोस्तों चीन में है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार एक, आठ हज़ार अट्ठारह मीटर की है। कंचनजंगा दोस्तों नेपाल भारत में है और इसकी ऊंचाई आठ हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे मीटर की है। और नंदा देवी दोस्तों भारत की है, इसकी ऊंचाई आठ सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर की है। लहातसे, लहातसे वन दोस्तों नेपाल की है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार पाँच सौ एक मीटर की है। राकापोशी यह दोस्तों पाकिस्तान में है और इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ अट्ठासी मीटर की है। मकालू वन इस यह दोस्तों नेपाल चीन में है और इसका ऊंचाई है आठ हज़ार आठ चार।
सौ इक्यासी मीटर। कामेट भारत चीन में है और इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर की है। धौलागिरी नेपाल में है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार एक सौ बहत्तर मीटर की है। नामचा बारवा दोस्तों चीन में है, इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर की है। नंगा पर्वत भारत में है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार एक सौ छब्बीस मीटर की। गुल मानधानता दोस्तों चीन की है, इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ अट्ठाईस मीटर की। अन्नपूर्णा नेपाल की है, इसकी ऊंचाई आठ हज़ार अठहत्तर मीटर की। तिरी चमीर दोस्तों पाकिस्तान की है, इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ अट्ठाईस मीटर की है। विश्व के प्रमुख द्वीप देखते हैं। ग्रीनलैंड दोस्तों अवस्थित है आर्कटिक महासागर में, इसका क्षेत्रफल इक्कीस लाख पचहत्तर हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। न्यू गिनी, न्यू गिनी दोस्तों अवस्थित है, न्यू गिनी द्वीप अवस्थित है पश्चिमी, पश्चिमी महा सॉरी पश्चिमी प्रशांत महासागर में, इसका क्षेत्रफल आठ लाख इक्कीस हज़ार चार सौ किलोमीटर स्क्वायर है। बोर्नियो झील दोस्तों स्थित है हिंद महासागर में, सॉरी बोर्नियो द्वीप स्थित है हिंद महासागर में, इसका क्षेत्रफल सात लाख इक्यावन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। मेडागास्कर दोस्तों स्थित है हिंद महासागर में, इसका क्षेत्रफल पाँच लाख सत्तासी हज़ार इकतालीस मीटर की है, इकतालीस वर्ग किलोमीटर, इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। बेफिन द्वीप कनाडा की दोस्तों, कनाडा में इसका अवस्थिति है उत्तरी आर्कटिक महासागर में, इसका क्षेत्रफल पाँच लाख सात हज़ार चार सौ इक्यावन किलोमीटर स्क्वायर है। सुमात्रा इंडोनेशिया का यह दोस्तों हिंद महासागर में है और इसका क्षेत्रफल चार लाख बाईस हज़ार दो सौ वर्ग किलोमीटर है। होन्सू जापान, इसकी अवस्थिति दोस्तों उत्तर पश्चिम प्रशांत महासागर में है, इसका क्षेत्रफल दो लाख तीस हज़ार बानबे किलोमीटर स्क्वायर है। ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन दोस्तों द्वीप उत्तर अटलांटिक महासागर में है और इसका क्षेत्रफल दो लाख उनतीस हज़ार आठ सौ उनचास किलोमीटर स्क्वायर है। विक्टोरिया द्वीप कनाडा की उत्तरी ध्रुव महासागर में है और इसका दोस्तों क्षेत्रफल है दो लाख सत्रह हज़ार दो सौ नब्बे किलोमीटर स्क्वायर। इली समेरे द्वीप कनाडा की उत्तरी ध्रुव महासागर में है और यह दोस्तों एक लाख छियानबे हज़ार दो सौ छत्तीस किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। सुलावेसी इंडोनेशिया की, इंडोनेशिया का द्वीप है, हिंद महासागर में है और एक लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। दक्षिणी द्वीप न्यूजीलैंड का, यह दोस्तों इसकी स्थिति है दक्षिण पश्चिमी प्रशांत महासागर, इसका क्षेत्रफल एक लाख पचास हज़ार चार सौ साठ किलोमीटर स्क्वायर है। जावा द्वीप इंडोनेशिया का हिंद महासागर में है, इसका क्षेत्रफल एक लाख छब्बीस हज़ार चार सौ किलोमीटर स्क्वायर है। उत्तरी द्वीप न्यूजीलैंड का इसकी स्थिति दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में है, इसका क्षेत्रफल एक लाख चौदह हज़ार छः सौ सत्तासी मीटर की है। क्यूबा द्वीप दोस्तों कैरिबियन सागर में है, इसका क्षेत्रफल एक लाख दस हज़ार नौ सौ बाईस किलोमीटर स्क्वायर है। लुजोन द्वीप पश्चिमी प्रशांत महासागर में है, इसका क्षेत्रफल एक लाख चार हज़ार छः सौ अट्ठासी किलोमीटर स्क्वायर है। आइसलैंड दोस्तों उत्तरी अटलांटिक महासागर में है, इसका क्षेत्रफल एक लाख तीन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। आयरलैंड दोस्तों उत्तर अटलांटिक महासागर में है, इसका क्षेत्रफल बयासी हज़ार चार सौ साठ किलोमीटर स्क्वायर है।
तस्मानिया दोस्तों दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में है, इसका क्षेत्रफल सड़सठ हज़ार नौ सौ किलोमीटर स्क्वायर है। श्रीलंका हिंद महासागर में है, इसका क्षेत्रफल पैंसठ हज़ार छः सौ किलोमीटर स्क्वायर है। विश्व में सबसे ज़्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना देश इंडोनेशिया है। रियूनियन द्वीप मेडागास्कर के पूर्व में हिंद महासागर में फ्रांस का एक द्वीप है। यह ज्वालामुखीय मूल का द्वीप है। इसकी उच्चतम बिंदु ऊंचाई तीन हज़ार उनहत्तर मीटर की है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता जावा द्वीप पर है। जापान की राजधानी टोक्यो होन्शू द्वीप पर है। कालीमंतान बोर्नियो द्वीप का अंग है। बोर्नियो एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। नागासाकी क्यूशो द्वीप पर है। खाड़ी देश बहरीन एक द्वीप पर स्थित है। सामरिक महत्व का द्वीप डियोगो गार्सिया हिंद महासागर में स्थित है। नॉर्वे तट के निकट स्थित छोटे छोटे द्वीपों की पंक्ति को स्फेरी गार्ड कहा जाता है। हवाई द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। आइसलैंड द्वीप को अग्नि द्वीप के नाम से जाना जाता है। सबसे अधिक द्वीप प्रशांत महासागर में है। विश्व के प्रमुख पठार चलिए देखते हैं। ग्रीनलैंड का पठार अंध महासागर के उत्तरी भाग में लगभग इक्कीस लाख पचहत्तर हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में हिम से ढका विशाल पठार है। इसका इसे ग्रीनलैंड का पठार कहा जाता है। कोलंबिया का पठार या यूएसए के ओरेगन, वाशिंगटन व इडा इडाहो राज्यों के मध्य चार लाख बासठ हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत रूप से फैला हुआ है। मैक्सिको का पठार यह पठार पश्चिम सियारा माद्रे और पूर्वी सियामाद्रा सियारा माद्रे पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है। तिब्बत का पठार यह हिमालय के उत्तर और क्यूल क्यूनलून पर्वत के दक्षिण में चार हज़ार से पाँच हज़ार मीटर तक की ऊंचाई पर स्थित है। मंगोलिया का पठार यह चीन के उत्तरी मध्य भाग में मंगोलिया गणराज्य में स्थित है। ब्राजील का पठार दक्षिणी अमेरिका के पूर्व मध्य पूर्वी भाग में यह पठार त्रिभुजाकार रूप में स्थित है। बोलिविया का पठार यह पठार 800 किलोमीटर लंबा 128 किलोमीटर चौड़ा तथा इसकी औसत ऊंचाई 3110 मीटर है। यह बोलिविया के एंडीज पर्वतमाला क्षेत्र में विस्तृत रूप में फैला हुआ है। अलास्का का पठार इसका निर्माण यूकन और उसकी सहायक नदियों द्वारा हुई है, अतः इसे यूकान का पठार भी कहा जाता है। कनाडा की ओर इसकी ऊंचाई लगभग 900 मीटर है। ग्रेट बेसिन का पठार यह कोलंबिया पठार के दक्षिण में कोलोराडो और कोलंबिया नदियों के मध्य पाँच लाख पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। कोलोरेडो का पठार यह ग्रेट ब्रिटेन ग्रेट बेसिन के दक्षिण में स्थित तथा इसका विस्तार यूटाह और एरिजोना राज्यों में पाया जाता है। दक्कन का पठार यह पठार दक्षिणी भारत में स्थित है। इसे तीन ओर पर्वत श्रेणियों ने घेरा है रखा है। इसके पूर्व में पूर्वी घाट, पश्चिम में पश्चिमी घाट तथा उत्तर में विंध्याचल तथा सतपुड़ा की श्रेणियां हैं। ईरान का पठार इसे एशिया का माइनर पठार या ईरान का मध्यवर्ती पठार भी कहते हैं। इसकी औसत ऊंचाई 900 से 1500 मीटर के मध्य है। अरब का पठार यह दक्षिण पश्चिम एशिया में स्थित है। इसके पूर्व में फारस की खाड़ी, पश्चिम में लाल सागर, उत्तर पश्चिम में भूमध्य सागर और दक्षिण में अरब सागर स्थित है। अनातोलिया का पठार यह टर्की में पेंटिक और टॉरस श्रेणियों के मध्य स्थित है। इसे टर्की का पठार कहते हैं। इसकी औसत ऊंचाई 800 मीटर है।
अबिसीनिया का पठार, यह पठार पूर्वी अफ्रीका के सोमालिया, इथियोपिया एवं जिबूती, जिबूती के क्षेत्र में विस्तृत रूप में फैला है। इन तीनों देशों को संयुक्त रूप से हॉर्न ऑफ अफ्रीका भी कहा जाता है। मेडागास्कर का पठार, मेडागास्कर द्वीप अफ्रीका के दक्षिण पूर्व हिंद महासागर में स्थित है। इस द्वीप के मध्यवर्ती भाग पठारी है जिसे मेडागास्कर या मालागासी का पठार कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया का पठार, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी भाग में ऑस्ट्रेलिया का पठार स्थित है। इसकी सामान्यतः ऊंचाई 180 से 600 मीटर के मध्य है। इस पठार का दक्षिणी भाग मरुस्थलीय है। चियापास का पठार, यह पश्चिम यह दक्षिण मैक्सिको के में प्रशांत महासागर के तट पर स्थित है। इसके उत्तर में ताबास्को, दक्षिणी पश्चिम में तेहुआ, नेटे नेटेपेक की खाड़ी, पूर्व में ग्वाटेमाला और पश्चिम में ओकास्का और वेराक्रूज स्थित है। मेसेटा का पठार, स्पेन स्पेन के आइबेरियन प्रायद्वीप पर मेसेटा का पठार स्थित है। इस पठार की औसत ऊंचाई 610 मीटर है। इंडो चीन का पठार, यह दक्षिण एशिया के पूर्व प्रायद्वीप पर स्थित है। इस भाग पर साल्विन, सीकोंग, मीकोंग, मीनाम आदि नदियां प्रवाहित होती हैं। चलिए दोस्तों, विश्व के प्रमुख रेगिस्तान देखते हैं। विश्व के उष्णकटिबंधीय मरुस्थल प्रायः महाद्वीपों के पश्चिमी भाग के भूमध्य रेखा से 10 डिग्री से उत्तर 30 डिग्री उत्तर एवं दक्षिण दोनों की ही गोलार्धों में व्यापारिक पवनों की पेटियों में पाए जाते हैं। उदाहरणतः आटाकामा मरुस्थल दक्षिण अमेरिका का, कैलिफोर्निया मरुस्थल उत्तर अमेरिका का और नामिब एवं कालाहारी मरुस्थल दक्षिणी अमेरिका अफ्रीका का, पश्चिम ऑस्ट्रेलियाई मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया का, अरेबियाई मरुस्थल एवं भारत का भारत एवं पाकिस्तान का थार पाकिस्तान का थार मरुस्थल आदि है। रेगिस्तान और क्षेत्र क्षेत्र और उसके किलो क्षेत्र देखते हैं किलोमीटर स्क्वायर में और विस्तार क्षेत्र देखते हैं। सहारा दोस्तों 11 देशों की सीमा रेखा को छूती है। इसका क्षेत्रफल दोस्तों चौरासी लाख किलोमीटर स्क्वायर है। इसका विस्तार क्षेत्र अल्जीरिया, चाड, लीबिया, माली, मा, मरीतानिया, नाइजर, सूडान, ट्यूनीसिया, मिस्र और मोरक्को है। ऑस्ट्रेलियन रेगिस्तान पंद्रह लाख पचास हजार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। इसका विस्तार है ग्रे, great Sandry, great Victoria, Simpson, Gibson, Gibson तथा स्टुअर्ट रेगिस्तानी क्षेत्र इन इसमें सम्मिलित हैं। अरेबियन रेगिस्तान तेरह लाख किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। इसका विस्तार क्षेत्र दक्षिण अरब, सऊदी अरब, यमन, सीरिया, खाली क्षेत्र एवं नाफूद क्षेत्र के रेगिस्तान सम्मिलित हैं। गोबी मरुस्थल इसका क्षेत्रफल दस लाख चालीस हजार किलोमीटर स्क्वायर है। मंगोलिया और चीन में इसका चीन में इसका विस्तार है। कालाहारी मरुस्थल पाँच लाख बीस हजार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। बोत्सवाना अफ्री मध्य अफ्रीका में दोस्तों इसका विस्तार है। टाकला माकन टाकला माकन दोस्तों रेगिस्तान तीन लाख बीस हजार किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। सिंक्वांग चीन में दोस्तों इसका विस्तार है। सोनो सोनोरन सोनोरन रेगिस्तान तीन लाख दस हजार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। इसका विस्तार क्षेत्र एरिजोना एवं कैलिफोर्निया, यूएसए तथा मैक्सिको में है।
नामीब रेगिस्तान दोस्तों इसका क्षेत्रफल तीन लाख दस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। दक्षिण अफ्रीका में इसका, दक्षिण अफ्रीका नामीबिया में दोस्तों इसका विस्तार है। काराकुम रेगिस्तान दो लाख सत्तर हज़ार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। तुर्कमेनिस्तान में इसका विस्तार है। थार मरुस्थल दोस्तों दो लाख साठ हज़ार किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है। उत्तर पश्चिमी भारत और पाकिस्तान में इसका विस्तार है। सोमाली मरुस्थल दो लाख साठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। सोमालिया अफ्रीका में इसका विस्तार है। दसीतो डे सेचुरा रेगिस्तान दो लाख साठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। उत्तर पश्चिमी पेरू दक्षिण अमेरिका में इसका विस्तार है। अटाकामा रेगिस्तान एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। उत्तरी चिली दक्षिण दक्षिणी अमेरिका में इसका विस्तार है। काजिल काजिलकुम रेगिस्तान दोस्तों एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। इसका इसका विस्तार क्षेत्र उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान है। दास्ते एलूट दस्ते एलूट रेगिस्तान का क्षेत्रफल बावन हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। इसका विस्तार क्षेत्र पूर्वी ईरान में है। मोजाब रेगिस्तान का क्षेत्रफल पैंतीस हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है। इसका विस्तार दक्षिणी कैलिफोर्निया में है। काराकुम और काजिलकुम दोनों के सम्मिलित रूप को तुर्किस्तान मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। ग्रेट विक्टोरिया मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण एवं दक्षिण पश्चिम में विस्तारित है। यह ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। यह एक उष्ण मरुस्थल का उदाहरण है। दोस्तों यहीं पर समाप्त होते हैं lucent की बुक से विश्व के भूगोल से संपूर्ण जानकारी। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी ने पूरी देखी होगी और यह जानकारी आप सभी को पसंद भी आई होगी और वीडियो भी आप सभी को पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए दोस्तों, ताकि आगे आने वाली ऐसी बेहतरीन वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए और वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।